हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे। Welcome to the amazing platform of PhysicsWallah. My name is Om और आप देखना शुरू कर चुके हैं आप सबकी प्यारी खूबसूरत सी सीरीज मंजिल सीरीज। शायद आपने अब तक चार चैप्टर जो इनऑर्गेनिक chemistry के पढ़ाए गए थे उन पे कमांड बना लिया गया होगा। अगर नहीं पढ़ा है तो निश्चित रूप से आपको जाके देखना चाहिए, क्योंकि वो क्रिस्प है बट कॉन्सेप्चुअल अप्रोच के साथ पूरा चैप्टर पढ़ाया जा चुका है। इसके पहले जो भी हमने कवर किया है, मेटलर्जी पढ़ाया था, coordination chemistry, chemical bonding and periodic table, ये चार चैप्टर आपके हो चुके हैं। और आज मैं आपको d and f block पढ़ाने वाला हूं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, है ना। ज्यादा से ज्यादा हम साढ़े तीन घंटे के आसपास लेंगे और ये चैप्टर खत्म कर रहे होंगे। लेकिन एक बात का ख्याल रखिएगा, अगर, अगर कुछ चीजें समझ ना आए तो भैया थोड़ा टाइम दे करके हमें समझाना पड़ सकता है आपको। आप यहां बताते रहिएगा कि भैया समझ नहीं आ रहा है, मैं उसको कोशिश करूंगा कि ये चैप्टर आपके दिमाग में कॉन्सेप्चुअली जाके फिट हो, रट्टे ना मारने पड़े। हर रिएक्शन को तुम रट रहे हो, भरोसा मानो आज के दिन जितने भी रिएक्शन आपको सिखाए बताए जाएंगे सब में कॉन्सेप्चुअल अप्रोच होगा, सब समझ आएगा और ज्यादा मेहनत की इसमें जरूरत नहीं पड़ेगी मेरे भाई। जहां पड़ेगी वहां पे मैं खुल के बोलूंगा भैया ये रटना पड़ेगा, बट मैक्सिमम टाइम मैं चीजों को समझाने की कोशिश करूंगा और आप भी ना उसी तरीके से समझने की कोशिश करिएगा, नहीं तो रटने की चीजें इतनी ज्यादा हो जाएंगी कि आप परेशान हो जाएंगे। तो फोकस कहां रखना है? लर्निंग पे, सीखने पे। याद करो इसी क्लास के अंदर, इस क्लास के होने का फायदा ही तब मिलेगा आपको जब इसी क्लास के अंदर कम से कम सत्तर परसेंट चीजें आप अपनी खोपड़ी में उतार सकें। तीस परसेंट चीजों को तो निश्चित रूप से मल्टीपल टाइम रिवीजन के बाद ही आप उतार पाएंगे। ठीक है जी, चलिए जी, सबको गुड मॉर्निंग। इतने टाइम पर उठ जाने के लिए सबको मुबारकबाद भाई। आ जाओ, शुरुआत करें, अब चैप्टर की शुरुआत कर लेते हैं। देखो भाई, पहले ही बता देता हूं, ब्लॉक chemistry का हिस्सा है, बट मैं इसको कॉन्सेप्चुअल अप्रोच देने की कोशिश करूंगा। और मैं एक चीज दावे के साथ कहता हूं कि इस तरीके से आज से पहले आपने नहीं पढ़ा होगा। कैसा लगा वो आप बताइएगा, बट इस तरीके से जैसा मैं आगे पढ़ाने वाला हूं उस तरीके से आज तक आपने नहीं सुना और पढ़ा देखा हुआ है इस चैप्टर को। ठीक है, तो आज हम चलिए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। हमने देखिए क्या लिखा हुआ, कंप्लीट एनसीईआरटी। इस चैप्टर से मेरे भाई जो भी पेपर बनेगा सिर्फ एनसीईआरटी के लाइंस होंगे, सिर्फ एनसीईआरटी के लाइंस होंगे। Metallurgy, D and F block, यहां सिर्फ एनसीईआरटी के लाइंस ही आती हैं। तो तुम्हें लेकिन एनसीईआरटी के लाइंस समझ आई, ये बहुत बड़ी बात है। ठीक है जी, ओके।
और शायद अब तो कोई दिक्कत नहीं है ना, कॉन्सेप्ट धीरे धीरे हम बिल्ड करते जा रहे हैं इनऑर्गेनिक chemistry के अंदर। आगे आपकी ऑर्गेनिक chemistry शुरू हो जाएगी, फिजिकल भी अब शुरू हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि मेन जो चैप्टर्स थे इनऑर्गेनिक chemistry के करीब करीब हमने वो सब कवर कर लिए हैं। चलिए जी, बातचीत कर लेते हैं प्यारे पीरियोडिक टेबल के बारे में। पीरियोडिक टेबल तो सबने देख रखा है भैया, कुछ ऐसा दिखता है आपका पीरियोडिक टेबल। आज हमारे डिस्कशन का जो पॉइंट बनने वाला है, जो एरिया बनने वाला है, वो ये बीच के लोग हैं, डी ब्लॉक एलिमेंट्स, और ये नीचे धक्के मार के जो भगाए गए थे एफ ब्लॉक एलिमेंट्स। तो ये नीचे के जो दो लोग दिख रहे हैं, इन्हें को, इनको और इनको हमें पढ़ना है। और आप ये जानते होंगे बखूबी कि d and f block के अंदर सिर्फ और सिर्फ मेटल्स होते हैं। क्या बोला मैंने, मेरे साथ ये लिखते रहिए, क्या बोला मैंने कि पूरे डी ब्लॉक में और पूरे एफ ब्लॉक में मेटल्स होते हैं, एस ब्लॉक में भी मेटल्स होते हैं, लेकिन हमारा ये परिवार है जहां पे मेटलॉइड, नॉन मेटल एंड क्या होते हैं मेरे भाई, metal, non metal and non metalloid होते हैं। तीनों चीजें यहां देखने को मिलती हैं। जो ग्रीन कलर की दिख रही हैं यही मेटलॉइड हैं, जो ब्लैक कलर पे दिख रही हैं वो मेटल्स हैं, और नॉन मेटल्स इधर छाप दी गई हैं। इतनी बात ठीक है, बेसिक बातें हैं, जानते होंगे आप। अब मैं आपसे एक चीज पूछता हूं, पहले बताइए क्या आपको helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, इनके आपको एटॉमिक नंबर पता है क्या? चलिए बताइए, क्या आप इनके एटॉमिक नंबर जानते हैं? सर जानते हैं, बचपन से सीख रखा है, सीख रखा क्या भाई? ओके, यहां पर आ जाइए। हीलियम के लिए आप क्या बोलते हो? टू, इसमें एट जोड़ते हो, है ना भाई, दो एलिमेंट वहां है, छह यहां पे है, तो ये हो जाता है दस। फिर कितना जोड़ते हो भैया? आठ जोड़ते हो जाता है अट्ठारह। फिर क्या जोड़ते हैं? अट्ठारह और अट्ठारह जोड़ते हैं इसके बाद, तो एटीन हुआ तो हो जाएगा थर्टी सिक्स। फिर कितना हो जाएगा? फिफ्टी फोर। अगला कितना हो जाएगा? एट्टी सिक्स। फिर अगला क्या हो जाएगा? वन वन एट। बोलो भाई, यहां पे क्या हो जाएगा? वन वन एट। ये आपको चीज पता है, याद है? यस सर। अब देखिएगा मेरे भाई, ध्यान से सुनिएगा, आपसे मैं पूछता हूं कि बताइए स्कैंडियम का एटॉमिक नंबर कितना होगा, तो आप क्या देखेंगे, इसके पहले कौन सा आया हुआ है? इनर्ट गैस, तो आप कहेंगे आर्गन आया हुआ था। एटीन के बाद ये क्या हो जाएगा? नाइनटीन, ये हो जाएगा ट्वेंटी और ये हो जाएगा ट्वेंटी वन, तो ये हो जाएगा मेरे भैया ट्वेंटी वन। और यहां पे आप क्या बोलोगे? थर्टी। तो ध्यान से सुनना, मैं क्या बोलने वाला हूं, एटॉमिक नंबर ट्वेंटी वन से लेकर के ट्वेंटी वन से लेकर के थर्टी के बीच में कौन पाया जाएगा? थ्री डी सीरीज। कौन पाया जाएगा भैया? थ्री डी सीरीज। तो इस सीरीज को बोला जाता है थ्री डी सीरीज। यहां पे क्या लिखोगे? स्कैंडियम, और यहां पर क्या हो जाएगा? जिंक। स्कैंडियम से लेकर के जिंक तक थ्री डी सीरीज। अब यहां पे देखना, वाई से लेकर कैडमियम तक, वाई से लेकर के कैडमियम तक बीच में कौन से लोग आएंगे? थ्री डी के बाद कौन से आते हैं? फोर डी सीरीज। ये मैं पुरानी बातें पढ़ा रहा हूं अभी, ठीक है जी, फोर डी सीरीज। इसके बाद देखिए एल ए, लैंथेनम से लेकर के, लैंथेनम से लेकर के देखिए एच जी तक, लैंथेनम से लेकर के एच जी तक के सारे लोग फाइव डी सीरीज के नाम से जाने जाते हैं और नीचे जो पड़े हैं वो सिक्स डी सीरीज के नाम से जाने जाते हैं। बोलो भाई, इतनी बात आपको बेसिक जानकारी पहले से थी क्या? अगर थी तो बहुत अच्छी बात है और ये होना भी चाहिए। अब बताइएगा कि एल ए का, मैं आपसे पूछता हूं कि जो एल ए है इसका एटॉमिक नंबर कितना होगा, कमेंट करके बताइए। चलिए एल ए का कितना होगा भैया? देखो एल ए से दो पहले कौन आया हुआ है, यहां पर जेनॉन आया हुआ है। क्यों मैं इस तरीके से पढ़ा रहा हूं? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आसानी से तब निकल जाता है। क्या बोलेंगे? देखो यहां पे 54 है तो ये क्या हो जाएगा 56, 57, ये वो कितना हो गया 54, तो ये कितना होगा 55, 56, 57। इसका मतलब यहां पे होगा 57। कितना है मेरे भाई? ये कितना हो जाएगा 57। इतनी बात समझ में आ गई। अच्छा अब देखो यहां पे जिस तरीके से पढ़ा रहा हूं उस तरीके से कल सुनते जाओ। ये होगा 57, ये 57, इसके बाद बताइए 58 कहां पे आता है? 58 कहां पे आता है? आप कहेंगे ये रहा 58, ये रहा 58, क्योंकि आपको बताया जाता है कि एल ए और एच एफ के बीच में, एल ए और एच एफ के बीच में कौन प्रेजेंट रहता है? सीरियम से लेकर के ल्यूटेशियम तक, सीरियम से लेकर के ल्यूटेशियम तक के लोग कहां प्रेजेंट होते हैं? एल ए और एच एफ के बीच में प्रेजेंट होते हैं। एल ए का आपको पता होता है कितना है भैया? 57, ठीक है जी, 57, ये 58, तो लास्ट में जो फोर्टींथ एलिमेंट होगा इसका कितना आएगा एटॉमिक नंबर? आप कहेंगे 71। ल्यूटेशियम का कितना आएगा बोलो? सबके सब लोग बोलेंगे ल्यूटेशियम का कितना आएगा? 71। अगर 71 है तो देखिएगा इस बीच में 58 से 71 तक हो गया तो यहां पर एचएफ का 72 आएगा। कितना आएगा? 72। बताइए सीरियम का कितना बताया गया अभी आपको? सर ये 58 था, 58 59 करते करते आप कहां तक जाएंगे? आप जाएंगे 71 तक। इतनी बात दिख रही है कि नहीं? अभी पहले आपको three D series, four D series, five D series बता दी गई, इसके बाद आपको पढ़ाने चल रहा हूं मैं फोर एफ सीरीज। ये जो सीरियम से ल्यूटेशियम तक के लोग हैं इनको बोला जाता है फोर एफ सीरीज। क्या बोलते हैं? Four F series. Four F series या इसी को लैंथेनाइड सीरीज भी कहते हैं। क्या कहते हैं? लैंथेनाइड सीरीज भी कहते हैं। मामला क्लियर है? इसको क्या बोलते हैं? 59 तक, सॉरी 71 तक क्या बोलेंगे? 58 से लेकर के 71 तक के सारे के सारे लोग फोर एफ सीरीज के मेंबर होंगे। ये 14 लोग हैं जिनको लैंथेनाइड के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इनका लीडर कौन है? एल ए। इनके देखो, इनके लीडर का नाम क्या है? लैंथेनम, तो उनका नाम बन गया लैंथेनाइड। क्लियर है जी? Yes sir. अब देखो ये आपको याद हो गया फोर एफ सीरीज। नीचे वाला जो है उसके देखो यहां पे एल ए के नीचे कौन है? एसी।
एल ए के नीचे कौन है? एसी। बोलो ये 72 था, यस सर। अब ये एसी का कितना होगा बताइए एटॉमिक नंबर? आप सर इसमें 32 जोड़ दीजिए, जवाब मिल जाएगा। यस जनाब, तो 89, 89 हो जाएगा, 89 एक्टिनियम का 89 है ना जी, और इसका कितना होगा 104, कितना होगा 104। तो ये क्या खोपड़ी में गई, ये बात खोपड़ी में गई क्या? अगर एक्टिनियम 89 है तो उसके बाद आता है थोरियम, तो ये हो जाएगा 19, कितना होगा 90। फिर थोरियम से लेकर के आप कहां तक जाओगे? लॉरेंसियम तक। कहां तक जाएंगे? लॉरेंसियम तक, ठीक। तो लॉरेंसियम का कितना होगा, यहां से देखिए 19 को कंसीडर करते हुए 14 एलिमेंट तक लेकर के आएंगे तो ये 103 तक होंगे। क्या होंगे? 103 तक होंगे। 104 नहीं, 104 वाला तो आरएफ है मेरे भाई, 104 वाला तो आरएफ है। पहले ये चीजें याद करो यहीं पे ही। अब देखो जो आपको 90 से लेकर के 103 तक के एलिमेंट दिख रहे हैं, इनको आप 5F सीरीज या एक्टिनाइड सीरीज कहते हैं। एक्टिनाइड सीरीज क्यों कहते हैं? क्योंकि इनके लीडर का नाम एक्टिनियम है, ठीक है जी, इनके लीडर का नाम एक्टिनियम है। अब सुनना, ये जो स्कैंडियम, यट्रियम और यहां पे आपको लैंथेनम और एक्टिनियम दिख रहा है, ये कौन से ग्रुप के मेंबर हैं बताइए, ये किस ग्रुप के मेंबर हैं? तो आप यहां पर कहेंगे, क्या कहेंगे? आप कहेंगे मेरे भैया ये थर्ड ग्रुप के मेंबर हैं। कौन से ग्रुप के मेंबर हैं? थर्ड ग्रुप के। सर थर्ड ग्रुप वाली बात थोड़ी पची नहीं मुझे। अरे ग्रुप वन, ग्रुप टू, तो ये क्या हो जाएगा? ग्रुप थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो ग्रुप थ्री के लोग ये हैं, तो ध्यान रखना। तो जो लैंथेनाइड सीरीज है वो भी ग्रुप थ्री के अंदर आती है, जो एक्टिनाइड सीरीज है ये पूरी की पूरी कहां पे आती है? यहां इसके पीछे, तो इसका मतलब कि थर्ड ग्रुप में। क्लियर है? तो आपसे अगर कोई पूछे कि एक्टिनाइड के लिए बताइए कि ग्रुप नंबर क्या होगा पीरियोडिक टेबल में, आप कहेंगे थर्ड होगा। क्यों? क्योंकि इसका लीडर यहां बैठा हुआ है थर्ड में, इसलिए होगा। दैट्स इट, दिमाग में ऐसे ही सेट करना है। अगला लैंथेनाइड सीरीज के बारे में बात की जाए, इसमें से कोई भी एलिमेंट दे दे, जीडी लिख दे, गैडोलिनियम लिख दे, बोले गैडोलिनियम किस ग्रुप का है, तो आप कहेंगे गैडोलिनियम एक लैंथेनाइड है और इसका लीडर लैंथेनम यहां रहता है थर्ड ग्रुप में, इस वजह से यह भी वहीं थर्ड ग्रुप का ही माना जाएगा। बोलो भाई, यही माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा? इतनी बात ठीक ठाक है, इतनी बात आसान लगी क्या? यस सर। अब इस तरीके से इसको भी एक बार लिख के देख लेते हैं क्योंकि दिमाग में छपता जल्दी है। हम क्या लिखेंगे? एसी जिसका होता है 89, कितना होता है? 89। इसके बाद देखिए आरएफ, आरएफ का कितना है भैया? 104। कितना है? 104। बीच में कौन आएगा? थोरियम से लेकर के लॉरेंसियम तक, थोरियम से लेकर के लॉरेंसियम तक आएगा। और यहां पर जो थोरियम है, याद करा रहा हूं, जरूरत है इसकी मुझे आगे, इसलिए थोरियम के लिए मैंने क्या बोला? 90 होगा सर, 90। और इसके लिए लॉरेंसियम के लिए कितना है? 103। ये बीच की जो बिरादरी है, इस बिरादरी को नाम दिया गया फोर एफ सीरीज या एक्टिनाइड सीरीज, और यहां पर बोला गया लैंथेनाइड सीरीज। क्या आपको यह बात याद है? यस। मैं ये भरोसा रख पाऊं आपके साथ कि भैया ये आपको याद है? क्या आपको याद है? शकीला एसी में रहती है, टीना जोर जोर से हाँफ रही है, वो नवाब था दबंग, वो नवाब था दबंग, क्राइंग मोटी वाइफ, क्या क्राइंग मोटी वाइफ, यहां से तीन तीन याद करने, क्राइंग मोटी वाइफ, मन तक रेखा भीग चुकी है। अगला क्या है? फिर रोया ओसामा कौन रहेगा ईरान में, नहीं पढ़ोगे तो पिटोगे, क्यों आगे आऊं, जिंदगी कैडबरी हो गई है। ठीक है जी, ये चीजें आपको आनी चाहिए और यहां से आपको ये पता होगा कौन सा थ्री डी सीरीज है, कौन सा फोर डी सीरीज है, कौन सा फाइव डी सीरीज है। बोलो भाई, इतनी बात ठीक है? मैं ये मान के चल लूं कि आपको आता होगा, नहीं आता तो भैया प्रैक्टिस कर लेना, ये चीज आपको आनी चाहिए थी। ठीक है जी, अगला सुनना, ये मजेदार है, ये मजेदार चीज है भाई। फोर एफ सीरीज कितने लोगों को याद है? कोई अपना ट्रिक लिखे भाई फोर एफ सीरीज का, मैं आपको बताता हूं क्या लिखना है। सीने पर नदियां प्रेम की समाई, देख रहे हो अलग मोहब्बत चल रही है। क्या है? सीने पर नदियां प्रेम की समाई, यूं गदगद तब दिल हो गया, यूं गदगद तब दिल हो गया। इंजीनियर, यही तो बनने वाले हो तुम, इंजीनियर तुम ये भी लो, लो की जगह पे बस एल यू आएगा। देखिए कुछ ऐसी कहानी है, दो इंजीनियर बैठे हुए हैं, एक का थोड़ा ब्रेकअप हो चुका है, वो कह रहा है कि सीने पर, मैं जब पहले प्यार किया करता था तो मेरे सीने पर नदियां समाई हुई थी, मतलब कि ये था कि हमेशा ही प्यार किया करता था, मैं एकदम बिजी था, अपनी लाइफ के बारे में बता रहा है वो कि सीने पर नदियां प्रेम की समाई, यूं गदगद तब दिल हो गया था, समझ रहे हो। फिर कह रहा है अब बैठा हुआ है, है ना, पैग लगा रहा है भाई, तो यहां पे कहानी बता रहा है कि इंजीनियर साहब तुम ये भी लो, अपना गम मिटा लो। ठीक है जी, कुछ इस तरीके से इंजीनियर तुम ये भी लो। क्या आपको याद है? बोलो भाई, क्या आपको याद है? दोबारा बोल दूं, सीने पर नदियां प्रेम की समाई, यूं गदगद तब दिल हो गया, इंजीनियर तुम ये भी लो, ये भी लो। ठीक है जी, अब अगला सुनो, अगला बहुत खतरनाक है भाई। जो हमारा फोर एफ सीरीज था वो तो आपका निपटा दिया मैंने, अब बचता है फाइव एफ सीरीज, जिसको बोलते हैं एक्टिनाइड सीरीज। ठीक है जी, जो एक्टिनाइड्स हैं उनको देखो याद करने का तरीका क्या है। सुनो सुनो सुनो, क्या बोलेंगे? अरे चैट में लिखो, देखता हूं कितने लोग लिख पा रहे हैं, कुछ ही लोग लिख पा रहे हैं। यहां पर लिखना भाई, ये देखो ये क्या लिखा है, थॉर। थॉर के पापा ने यूं बोला, कौन? थॉर। थॉर मतलब समझ रहे हो कौन सा? हाँ पहचान गए। थॉर के पापा ने यूं बोला, नेपाल में पुराने आम कम बिकेंगे। कुछ हुआ ऐसा कि उनके यूनिवर्स में ना वो बेरोजगार हो गए, उनको सबने भगा दिया, तो वो धरती पर आए घूमने। अब वो क्या कर रहे हैं, आम का बिजनेस कर रहे हैं। कौन कौन से लोग? थॉर और उनके पापा। ठीक है, उनके पापा का नाम जरूर बताइए चैट में। दोबारा देखते हैं, थॉर के पापा ने यूं बोला, नेपाल में पुराने आम कम बिकेंगे, पुराने आम यहां तक है कम बिकेंगे। फिर ये कह रहे हैं लेकिन बेटा रुतबा कम नहीं होना चाहिए, तुम्हारा रुतबा वहां बरकरार था तो यहां भी बरकरार रखना। तो उन्होंने क्या बोला, कैफे में जाना ऐसे फरमाना, कैफे में जाना ऐसे फरमाना, मैडम नूडल्स लाउरे, मैडम नूडल्स लाउरे, जहां पे एल आर का मतलब लॉरेंसियम है। वेरी गुड, ओडी आ गया है, ठीक है जी, याद हुआ। बट नालायकों ये लिखो, इससे याद होगा तुम्हें। क्या थॉर के पापा ने यूं बोला, नेपाल में पुराने आम कम बिकेंगे, लेकिन बेटा शर्माना नहीं है, क्या करना, कैफे में ऐसे जाना, कैफे में ऐसे फरमाना, मैडम नूडल्स लाउरे, मैडम नूडल्स लाउरे। क्या? मैडम नूडल्स लाउरे। देख लो क्या क्या तरीके भिड़ाने पड़ते हैं तुम्हें चीजें याद कराने के लिए। विश्वास मानिए याद करते ही बहुत सारे सवाल हो जाते हैं सिर्फ ये चीज याद करने से, क्योंकि उनको लगता है तुम्हें याद नहीं होगा भाई, ये कहानियां तुम्हें पता नहीं होंगी कि ये सब लोग थर्ड ग्रुप के हैं। इतनी बात ठीक है? यस सर। अब मैं आपसे एक चीज पूछता हूं, एक बात बताइए, सीरियम से लेकर के ल्यूटेशियम तक के लोग किस पीरियड नंबर में आते हैं? किस पीरियड नंबर में आते हैं? सारे लोग जवाब दीजिए। तो अगर आप देखें तो देखो एल ए कहां पर आ रहा है, सिक्स्थ नंबर पे आ रहा है, तो ये सबके सब सिक्स्थ में है। और ये देखो ये भाई साहब कहां पे हैं, हमेशा नेता ढूंढा करो, जहां नेता खड़ा होगा वही पीछे खड़ा होना भैया बाकी लोगों को। तो आपका एसी एक्टिनियम सेवेंथ पीरियड में है, तो ये सब के सब सेवेंथ पीरियड के एलिमेंट बोले जाएंगे। मामला क्लियर है क्या? यस सर, मैंने अच्छा खासा टाइम लेकर के इसको सिखाया है, अब कोई भूलेगा नहीं आगे, ठीक है जी। यस। अगली शानदार और खूबसूरत सी चीज जो शायद अब तक आपकी खोपड़ी खराब करके रखती होगी, लेकिन अगले पांच मिनट में उसका जवाब मिल जाएगा, and that is electronic configuration of D and F block. Sir यहां पे तो इतना कंफ्यूजन रहता है, इतना एक्सेप्शन रहता है, याद ही नहीं होता मुझे। अरे दावा मानिए, पांच मिनट दीजिए सर। आगे देखिए, आगे देखिए भैया क्या पढ़ना है, इनको थोड़ी देर के लिए छोड़ेंगे, अभी समझाऊंगा ये क्या है, ठीक है जी। उस टॉपिक को छोड़िए, नीचे आइए, ये देखिए, क्या आप ये थ्री डी सीरीज पहचानते हो? हाँ सर पता है, साइंस टीचर वेरी क्रूएल, मांगे फीस कॉपी। फिर आगे क्या लिखा है, नीकूजन, ठीक है जी, नेहा कक्कड़ जिंदाबाद, कुछ ऐसी कहानी है, ठीक है जी। एक तो थ्री डी सीरीज ये देख लीजिए, फोर डी सीरीज, या आपको दिख रहा होगा फाइव डी सीरीज दिख रहा है, और इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको एकदम क्लियर होने चाहिए, नहीं हुए ना तो दिक्कत होगी, तो तकलीफ होगी मेरे भाई, पहले बता देता हूं। इसलिए पहले तो आपको नाम याद हो, नाम होने याद होने के बाद आपको एक ट्रिक सिखाई जाएगी। क्या सिखाई जाएगी? एक ट्रिक सिखाई जाएगी, ठीक है। इनको जो ग्रीन कलर से लिखे जा रहे हैं उनको थोड़ी देर के लिए अभी छोड़ेंगे, अब इसके बाद लौटते हैं, ठीक है जी। आइए देखते हैं, आइए देखते हैं क्या है ये। देखिएगा, ये आपकी ट्रिक है मेरे भाई, ये ज्वाला ओपी है भाई, ये ज्वाला ओपी है, ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा। यहां से आपका ये ब्रह्मास्त्र मान लीजिए, आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन खत्म। क्या बात करो भैया, अभी शुरू भी नहीं हुआ, अभी तो शुरू भी नहीं किया, तब तक खत्म कैसे हो गया? ये रहा भैया आपका ज्वाला ओपी, ज्वाला ओपी नीचे आ चुका है। क्या कह रहा है वो, याद करो मेरे साथ, इनको थोड़ी देर के लिए भूल जाएंगे सारे के सारे लोग। ज्वाला ओपी याद करें, क्या लिखा है, क्यों आगे आऊं, कुछ ऐसी कहानी हुई कि आपने कुछ गलती कर बैठा, पापा जी ने बुलाया कि बेटा आ जाओ इधर, है ना, दो चार थप्पड़ हम आपको रसीद देते हैं। तो आपने कहा क्यों आगे आऊं पिटाई करोगे। क्या बोला आपने? क्यों आगे आऊं पिटाई करोगे। याद हुआ क्या? यस सर, इसमें क्या याद करने की बात है, तो सिंपल सा लग रहा है, क्यों आगे आऊं पिटाई करोगे, फिर तुम आगे नहीं जा रहे हो। तो पापा कह रहे हैं कि ठीक है, अच्छा प्यार से समझा देता हूं। तो उन्होंने क्या बोला, नवाब जादे, नवाब जादे, वो समझा रहे हैं, नवाब जादे मौत तक रुकावट राह पड़ेगी, मौत तक रुकावट राह पड़ेगी। मतलब वो कुछ समझाना या इस तरीके से चाहते हैं कि भैया देख, जिंदगी ऐसा है कि आगे भी रुकावटें पड़ेंगी, ऐसा नहीं है कि एक प्रॉब्लम आ गई जिंदगी खत्म हो गई, आगे और भी दिक्कतें तुम्हें आती रहेंगी। तो ये पिताजी की कहानी है और इससे तुम्हें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन याद हो चुका है। पहले याद करो इस चीज को, क्या लिखा, क्यों आगे आऊं पिटाई करोगे। फिर आगे उन्होंने क्या बोला, नवाबजादे, बोलते भी पिताजी लोग ऐसे ही हैं, नवाबजादे मौत तक रुकावट राह पड़ेगी। क्या नवाबजादे, याद करो, याद करो, याद करो भाई, क्या लिखा है, सब लोग लिखो इसको पहले, अब समझाता हूं इसका थोड़ा क्या मतलब है कहने का, सब कहानियां क्यों सुनाया जा रहा है हमें। देखो भैया, जो लोग तुम्हें व्हाइट कलर से दिख रहे हैं ना, देखो ऑरेंज वाले मैंने याद करा दिए, जितने लोग ऑरेंज कलर से दिख रहे हैं वो सब मैंने याद करा दिए। और लास्ट में क्या है ये, ये क्या है, राह पड़ेगी, पीडी, पैलेडियम। बस पैलेडियम का थोड़ा सा कलर अलग है, तो पैलेडियम थोड़ा अलग ही दुनिया का है, तो इसलिए हमने इसको अलग घेर दिया। बाकी जितने ऑरेंज कलर से थे क्या आपको वो याद हुए? जानबूझ करके मैं टाइम ले रहा हूं इस पॉइंट में ताकि आपकी खोपड़ी में पहले ये लाइन घुस जाए, फिर मैं आगे बातचीत करूं। देखिएगा, जहां कहीं भी व्हाइट कलर वाला एलिमेंट होगा उसके लिए लिखा जाएगा एन एस टू। क्या लिखा जाएगा? N S two N minus one, N minus one D. क्या लिखा जाएगा? N minus one D. इसके बाद आप इलेक्ट्रॉन कितना भरते हो डी में? एक से लेकर के दस तक। अरे ये कोई रटने वाली बात नहीं है, नालायकों जो रटने, तुम भाई मुझे लगता है इसको भी कहोगे भैया ये रटवा दिया आपने। चलो इधर देखो, इसके लिए क्या लिखते हो आप? आप लिखते हो फोर एस टू, फिर क्या लिखते हो मेरे भाई? थ्री डी वन, है ना। पहला एलिमेंट तो हमने लिख दिया थ्री डी वन, ऐसा लिखते थे, यस सर। तो इसका क्या होगा? Four S two three D two, four S two three D three. लेकिन क्रोमियम जो कि ऑरेंज कलर से जितने भी लोग दिख रहे हैं उनके लिए क्या लिखा जाएगा? उनके लिए लिखा जाएगा, ध्यान दें, कृपया ध्यान दें, जैसे मैंने ये लिखा है वैसे मैं लिख दूंगा एन एस, क्या लिखूंगा मेरे भाई? क्रोमियम के लिए लिखना था, किसके लिए लिखना था भैया? क्रोमियम के लिए। स्पेशल आदमी तो ये, स्पेशल आदमी तो ये, क्या लिखा जाएगा यहां पे? लिखा जाएगा एन एस वन। ध्यान देना, यहां पर अब तक टू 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 चल रहा था, लेकिन अब की बार एन एस वन हो जाएगा और अगला लिखा जाएगा यहां पर थ्री डी। अब देखिए कौन से नंबर पे है, वन टू थ्री फोर, तो चार इलेक्ट्रॉन वैसे तो डी में होने चाहिए थे, लेकिन फोर एस के बाद तो टोटल छह इलेक्ट्रॉन इनके पास। अगर छह थे तो एक हमने एस में रखा, एन एस में, तो यहां पे क्या हो जाएगा, थ्री डी के अंदर कितने हो जाएंगे, फाइव हो जाएंगे। जिस तरीके से आपने पढ़ा है वो अच्छी बात है, लेकिन आप इस तरीके से पढ़ेंगे तो भूलने के चांस भैया घट जाएंगे, इसलिए मैं आप चाह रहा हूं कि आप इस तरीके से पढ़ें। क्या बोला मैंने कि जितने भी व्हाइट कलर से लोग दिख रहे हैं वहां पर आएगा फोर एस टू, एस के अंदर दो, एस के अंदर दो, लेकिन ऑरेंज वाले में हमेशा आपको क्या लिखना है कि फोर एस में कितना आएगा। अरे बोलो फोर एस में कितना आएगा, आप कहेंगे फोर एस वन लिखा जाएगा। जहां कहीं भी ऑरेंज कलर दिख रहा है इन सब में फोर एस वन लिखा जाएगा, और यहां पर ऊपर की तरफ आए तो थ्री डी लिखा जाएगा, और थ्री डी यहां पे टेन लिखा जाएगा। टेन कैसे पता चला? अरे भैया टोटल होता है ट्वेंटी नाइन, टोटल कितना है ट्वेंटी नाइन, और ट्वेंटी के बाद के जो नौ इलेक्ट्रॉन्स हैं या तो वो फोर एस और थ्री डी मिला करके भरे जाएंगे। बोलो बोलो क्या बोला मैंने, थ्री डी और फोर एस मिलाकर के भरे जाएंगे, तो नौ इलेक्ट्रॉन भरना था। और एक बात मैंने क्या बताया, जहां कहीं पे ऑरेंज वाला दिखेगा तो इन सब ऑरेंज वाले में एक जनरल चीज लिखनी है, एन एस वन, फिर एन में से एक घटा दो, N minus one D, N minus one D. आप देख सकते हैं आप कितने इलेक्ट्रॉन यहां पर भरे जाएंगे, तो zero to ten, zero to ten इस तरीके से लिख दिया जाएगा। तो जितने भी लोग, अभी मैंने आपको फॉर्मूले बना करके याद कराया, ट्रिक बना करके याद कराया कि क्यों आगे आऊं, पिटाई करोगे, नवाबजादे मौत तक रुकावट राह पड़ेगी, इन सब में कुछ ऐसा नजर आएगा, इन सब में कुछ ऐसा नजर आएगा, N S one, N minus one, D zero to ten. ठीक है जी, कोई एक्सेप्शन वगैरह नहीं। अरे अगर इस तरीके से पढ़ोगे तो एक्सेप्शन महसूस भी नहीं होगा। जिस तरीके से सिखा रहा हूं सिर्फ उतना सीखना है और उसी तरीके से उसी लय में सीखना है, बदलना नहीं है अपने तरीके से। ठीक है जी, इन सब के लिए आप क्या बोलोगे कि हमेशा एस में एक इलेक्ट्रॉन रहेंगे और बाकी जितने व्हाइट वाले दिख रहे हैं कलर में वो सब के सब में एस में दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे। पहले एस में दो इलेक्ट्रॉन रख के फिर डी के अंदर इलेक्ट्रॉन शिफ्ट करो, कोशिश ऐसे करनी है। क्लियर है? यस। तो ये भी समझा दिया मैंने। देखो जिस तरह के क्रोमियम एंड कॉपर का समझाया, आइए उसी तरीके से लिखते हैं किसी और का, किसी और का। चलिए प्रैक्टिस कर लेते हैं। मान लीजिए मैं आपसे बोलूं कि एजी का लिख करके बताइए, मैं आपसे बोलता एजी का लिख करके बताइए, तो बताइए एजी के लिए आप क्या लिखते? पहले तो लिख देते इनर्ट गैस का कॉन्फ़िगरेशन, इसके आगे जेनॉन क्या नीचे क्या आता है रेडॉन, तो इसके आगे आ जाएगा रेडॉन, इसके बाद आगे का लिखा जाएगा। फिर क्या लिखोगे, देखो ये वाला डायरेक्ट लिखो, क्या लिखोगे, देखो ये फिफ्थ सीरीज है मेरे भाई, है ना, आप ऐसे समझो ये थ्री डी सीरीज थी, ये फोर डी सीरीज है। तो फोर डी सीरीज के लिए आप क्या लिखते हो, यहां लिखोगे फोर डी और उसके पहले क्या लिखोगे फाइव एस। तो जितना डी होता है उससे एक बढ़ा के एस, दोबारा सुनना, जितना डी होता है उससे एक बढ़ा के एस लिखा। और यहां पर ऑरेंज कलर से हमने याद कराया था किसमें, यहां पे देखो क्यों आगे, तो आगे वाली चीज यहां पे आ रही है, इसका मतलब यहां पर एस में कितने इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन है। एस में कितने इलेक्ट्रॉन होगा, एक इलेक्ट्रॉन होगा, और डी में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दस इलेक्ट्रॉन होंगे।
बोलो भाई, आप लिख ले जा रहे हो कि नहीं लिख ले जा रहे हो? लिख ले जा रहे हो या नहीं लिख ले जा रहे हो? बस इसी तरीके से करना है कि मतलब ये है कि जितने लोग आप ऑरेंज कलर से देख रहे हो, इस ज्वाला ओपी कॉन्सेप्ट में देख रहे हो, उन सब में S1 लिखा जाएगा और वन के बाद जितने भी इलेक्ट्रॉन हैं वो डी के अंदर डाल देने हैं। दैट्स इट. इतनी छोटी सी बात है भाई, इतनी छोटी सी बात है जो आपकी खोपड़ी में सीधा उतर जानी चाहिए थी। मेरे को नहीं लगता किसी को कोई दिक्कत है इसमें, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए अगला मैं आपसे पूछता हूं, बताइए आप, बताइए यहां पर इसका, चलिए टीसी का बताइए, मैं देखना चाहता हूं, चैट देखूंगा मैं, टीसी का बताइए, टीसी का बताइए, सबके सब लोगों को यह चैलेंज दिया गया है, बताइए टीसी क्या होगा, इनके लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के बताइए सबके सब लोग। यहां पर एक बात बस देख लें, पीडी में जो होगा वो पीडी थोड़ा स्पेशल है, एस के अंदर जीरो इलेक्ट्रॉन होंगे, यहां पर एस के अंदर जीरो इलेक्ट्रॉन होंगे, एक ही जगह है जहां पे एस में जीरो इलेक्ट्रॉन होते हैं, सिर्फ एक ही जगह है जहां पर एस में जीरो इलेक्ट्रॉन होते हैं। ठीक है जी, पीडी को थोड़ा अलग रखना है इस वाले ग्रुप से, पीडी में एस के अंदर जीरो इलेक्ट्रॉन होंगे, बाकी सारे इलेक्ट्रॉन किधर जाएंगे? अरे भैया अगर पीडी की बात आप कर रहे हो तो एस के अंदर जीरो जाएगा, तो बाकी इलेक्ट्रॉन जो एस के अंदर दोनों थे वो कहां गए? अरे डी के अंदर गए। तो सोचो ये पैलेडियम कहां पड़ता है भैया, ये पैलेडियम देखो निकल के नीचे पड़ेगा, और निकल में हमें पता है कि थ्री डी एट होता है, four S two three D eight होता है निकल का, उसी हिसाब से नीचे वाला लिखना है। तो एस के अंदर लेकिन इलेक्ट्रॉन ही नहीं रखने, तो दोनों इलेक्ट्रॉन डी के अंदर शिफ्ट हो जाएंगे, इसका मतलब ये हो जाएगा फाइव एस वन और ये अगला बन जाएगा फोर डी एन। तो इस तरीके से देखिए पैलेडियम, पैलेडियम थोड़ा स्पेशल है मेरे भाई, ये अलग से याद रखना पड़ेगा, बाकी को याद रखने का बहुत सिंपल तरीका बताया जा चुका है, वेरी वेरी सिंपल, ये याद होना बहुत ज्यादा जरूरी है। ये जान लीजिए, जिसको ये नहीं आता ना वो सरदर्द करता है भैया, उसको लगता है कि ये कंफ्यूजन है, ये कॉन्सेप्ट नहीं आ रहा है, ये एक्सेप्शन है, इसीलिए मैंने इस तरीके से निपटा दिया, एक्सेप्शन की फीलिंग ही नहीं आएगी आपको। ठीक है जी, आइए टीसी की बात करते हैं। पहली बात तो ये फोर डी सीरीज का है, तो फोर डी में इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। फोर डी अगर आप लिख रहे हैं तो निश्चित रूप से इसके पहले एस आया होगा, तो इसका, इसके पहले कौन सा एस होगा, फाइव एस रहा होगा। अब हमें समझना है कि भैया ये जो टीसी है, तो हमने पढ़ा कि मौत तक, मौत तक, तो आपको याद रहा है, अच्छा तक इसका मतलब क्या है, हमारे ज्वाला ओपी कॉन्सेप्ट ट्रिक में था, इसका मतलब वहां पे एस में एक इलेक्ट्रॉन आएगा, एस में क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन, तो भैया फोर एस वन क्या लिख दिया, सॉरी फाइव एस वन लिख दिया। अब एक बात सोचो, तुरंत सोचना ये लाइन कि भैया चलो भर दिया कोई बात नहीं, अब डी में कितने इलेक्ट्रॉन डालूं, तो ऐसे सोचा करो कि इसके जस्ट ऊपर कौन सा एलिमेंट है, तो अच्छा आपको लगा कि मन तक, मन तक रेखा, मन तक रेखा भीग चुकी है, तो कुछ ऐसा था, तो मन तक, तक में आपको समझ आएगा कि एम एन के नीचे है, और एम एन में मैंने पढ़ा हुआ कि four S two three D five होता है, लेकिन यहां पर एस में वन है, इसका मतलब एक इलेक्ट्रॉन एस वाला डी के अंदर शिफ्ट हो जाएगा, तो यहां पे सिक्स हो जाएगा।
बताइए अभी तक कितने लोगों को समझ नहीं आया है भाई? मुझे नहीं लगता किसी को कोई दिक्कत होनी चाहिए। अब यार देखो, जो व्हाइट वाले उनका निकालना तो बड़ा आसान है, उसमें क्या ही सरदर्द है, परेशानी सिर्फ इन्हीं में थी, बाकी लोगों को नॉर्मल टेंडेंसी से जब आप पा जाएंगे। ठीक, पैलेडियम का स्पेशल याद रखना, बाकी आपको शायद ये ज्वाला ओपी कॉन्सर्ट में मजा आया होगा। ठीक है जी, ठीक है जी, यहां से कहानी याद हुई क्या? यहां से अरे रैंडम इसलिए याद करा रहा हूं क्योंकि इसका कॉन्सेप्ट क्या है, ये कह रहा है कि भाई क्रोमियम से शुरुआत कर देते इसकी। मेरे भैया इसलिए नहीं किया क्योंकि जो दोहा बना रहे हैं, जो फॉर्मूले बना रहे हैं हम ना, याद कराने का तरीका बना रहे हैं, ट्रिक बना रहे हैं, वो सेट नहीं हो रहा था। तो आगे क्या था, क्यों आगे आऊं पिटाई करोगे न, यहां पे फिर क्या बोला, नवाबजादे मौत तक रुकावट राह, राह तक क्या बोला आपने, एस वन पड़ेगा, लेकिन जैसे ही पीडी आएगा आप एस जीरो लिख दोगे। बस एक जगह ऐसा है जो रट्टा मारना पड़ रहा है, बाकी तो एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर है। मुझे लगता है कि इसके बाद किसी की हिम्मत नहीं है, किसी पेपर बनाने वाले की हिम्मत नहीं है कि तुम्हें परेशान कर सके। सिर्फ इसी कॉन्सेप्ट पे कहानी निपटा दी मैंने। मजा आया होगा, आनंद आया होगा। आइए देखते हैं एल ए का। चलिए बताइए एल ए का कितने लोग बता सकते हैं? सर देखिए ये फाइव डी सीरीज का एलिमेंट है, तो पहली बात तो मैं फाइव डी लिख दूंगा। अगर फाइव डी है तो निश्चित रूप से एक एस, एक बढ़ा करके आप एस लिख दीजिए, सिक्स एस होगा। अब एक बात तो कंफर्म है ना सर कि जो एल ए है वो इस हमारे ज्वाला ओपी ट्रिक में नहीं था। इसका मतलब ये हुआ कि यहां पर एस के अंदर दो इलेक्ट्रॉन होंगे और ये पहला एलिमेंट है फाइव डी का, तो इसलिए यहां पे फाइव डी वन होगा। कितना आसान था यार ये, कितना आसान था भाई ये। अगला देखो भाई, इनको निपटाते हैं। इनके लिए क्या लिखा जाएगा बताएंगे कोई? एच एफ। सर यहां सावधान रहिएगा, बीच में फोर एफ सीरीज है, बीच में सर फोर एफ सीरीज है। अगर बीच में फोर एफ सीरीज है तो उसको भी यहां पर भरते हुए दिखाना है। आप लिखेंगे सिक्स एस, फिर लिखेंगे फाइव डी और लिखेंगे फोर एफ। देख लें भैया, कृपया ये चीज देखें, तुरंत दिमाग में आना चाहिए कि एल ए के बाद एच एफ से लेकर के आगे जितने भी लोग होंगे उनमें फोर एफ जरूर आएगा। क्यों? क्योंकि एल ए और एच एफ के बीच में कौन एग्जिस्ट करता है? फोर एफ एग्जिस्ट करता है। ये बहुत बहुत ज्यादा टाइम देकर के मैं सिखाना चाह रहा हूं, ठीक है जी। ये हो जाएगा सिक्स एस टू। इसके बाद देखिए क्या हो जाएगा बताइए, ये हो जाएगा फोर, फोर एफ पूरा भरा होता है। इसके पहले फोर्टीन एलिमेंट्स रहते हैं ना, तो फोर्टीन एलिमेंट्स के इलेक्ट्रॉन तो अपने आप भरे होंगे। फोर एस टू तो लिखा जाएगा और डी का दूसरा है तो डी टू लिखा जाएगा। दैट्स इट. कितना आसान है, बोलो भाई कितना आसान है। ये बात ठीक है क्या? क्या हुआ, ये चीज में कुछ गड़बड़ आ रहा है क्या? एक बार मिला लेते हैं। अगर एम एन में रहेगा तो क्या लेते हैं, डी डी फाइव रहता है। नहीं सही तो है ये, क्योंकि टीसी वाला कहाँ आ रहा है, इसमें आ रहा है, सही तो है।
ठीक, ओके। अरे थ्री एफ नहीं लिखते भाई, फोर एफ सीरीज होता है, फोर एफ सीरीज होता है तो ये लिखा जाएगा। तो लिखने का ये तरीका है, आपको शायद ये आता होगा, नहीं आता तो चलिए एक बार यहाँ पे और टाइम दे के बता देता हूं, है ना। यहाँ पे देखो हमने क्या पढ़ा था, क्या पढ़ा था बड़ी पिटाई करोगे, करोगे में क्रोमियम, करोगे में क्रोमियम, तो देखो भैया फोर एस के अंदर एक इलेक्ट्रॉन दिखाई देगा, बचे हुए जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो थ्री डी के अंदर जाएंगे, बचे हुए इलेक्ट्रॉन थ्री डी के अंदर जाएंगे। इसी तरीके से आप अगला क्या बोलेंगे, इसीलिए अगला क्या, अगला क्या बोलेंगे आप कि भैया शुरुआत क्यों आगे आऊं, तो देखिए फोर एस में एक इलेक्ट्रॉन, फोर एस में एक इलेक्ट्रॉन और थ्री डी पूरा भर जाएगा इसके बाद, है ना, क्योंकि ट्वेंटी नाइन था, नाइन इलेक्ट्रॉन्स मेरे को भरने थे। अरे बोलो भाई ये कहानी ठीक है क्या, ये कहानी समझ में आती है क्या? नाइन इलेक्ट्रॉन जो डी के अंदर रहते लेकिन उसके साथ फोर एस भी लगा हुआ है, तो टोटल हो गए ग्यारह इलेक्ट्रॉन, एक चला गया अगर फोर एस में तो बाकी चले जाएंगे यहां पे। अगला देख लेते हैं, अगला देख लेते हैं मेरे भाई, बोलो भाई यहां पे देखें भाई, यहां पे अगला है टीसी। देखो जिसको टीसी पे शक हो रहा था उसको मैं बता देता हूं, ये देखो टीसी जिसको शक हो रहा था क्या बोलेंगे, फोर एस, यहाँ पे देखो वन हो जाएगा और यहाँ पे सिक्स हो जाएगा। तो आपको जिस तरीके से याद कराया गया वही फॉलो करेंगे। देखो नवाब, ये क्या बताया, नवाबजादे मौत तक रुकावट राह पड़ेगी, रुकावट राह पड़ेगी, और पड़ेगी में मैंने बोला था कि आपको ध्यान रखना है, ख्याल रखना है कि फोर एस में कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, सारे के सारे इलेक्ट्रॉन डी के अंदर शिफ्ट हो जाएंगे। देख लीजिए यहां पर, देख लीजिए भाई, यहां से लेकर के यहां तक की कहानी, मेरी समझ से किसी को दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है जी, समझ में आ चुका है। अगला देख लेते हैं, इसी तरीके से अगला भी है, ठीक। यहां पे कहां देखने को मिल रहा है आपको, सिर्फ आपको देखने को मिलेगा यहां दो लास्ट में जो है प्लैटिनम पिटाई, है ना, आऊं का ये हो जाएगा यू, तो देख लीजिए यहां पर और यहां पर दिख रहा है, तो एकदम क्लियर हो चुका है। मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्कत था, बहुत आसान था, एक बार लिख करके प्रैक्टिस करना। अब भैया मैं टॉपिक पे आता हूं, बहुत ज्यादा टाइम देना ठीक नहीं था वहां पे। अच्छा एक पीछे की एक चीज बाकी है, वो क्या है कि भैया ये क्या था, भैया ये क्या था, स्यूडो ट्रांजिशन एलिमेंट्स क्या हैं। तो देखो भैया जो Z N C D H G है, दोबारा सुनेंगे, Z N C D H G जो है उनको हम स्यूडो ट्रांजिशन एलिमेंट्स कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि, क्योंकि जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स है ना उनका डेफिनेशन कुछ इस तरीके से है कि उनके जो आउटर सेल हैं, जो उनके क्या है भैया, वो क्या होने चाहिए, फील्ड होने चाहिए। अगर थ्री डी आपका पूरा भरा हुआ है तभी जाकर के जो भी डी ब्लॉक का एलिमेंट्स होगा, थ्री डी सीरीज का एलिमेंट होगा, उसको हम क्या बोलेंगे, ट्रांजिशन एलिमेंट्स बोलेंगे। ठीक है जी, क्या ये सही है? क्या आपने यही पढ़ा है? नहीं सर, पूरा नहीं भरा होगा तभी उसको ट्रांजिशन बोलते हैं, अदरवाइज भर गया तो उसको स्यूडो ट्रांजिशन बोलते हैं। और आपको यहां का पता है, यहां पे क्या लिखा जाता है, यहां पर लिखा जाता है एस टू, फिर क्या लिखा जाता है एन एस टू, फिर लिखा जाता है N minus one D ten. इन सब में डी टेन पाया जाएगा, लास्ट वाला है ना, इसका मतलब ये भरा पड़ा है। अगर ये भरा पड़ा है तो ये ट्रांजिशन नहीं है।
उन्होंने क्या बोला हुआ है डेफिनेशन में, ट्रांजिशन एलिमेंट के डेफिनेशन ये है कि डी जो है वो पूरा भरा हुआ होना नहीं चाहिए आपके एटम या उसके रिस्पेक्टिव आयन के अंदर। लेकिन यहां पर क्या है, एस भी पूरा भरा है, डी भी पूरा भरा हुआ दिख रहा है, इस वजह से इन तीनों को Z N C D H G को एक कंप्लीट ट्रांजिशन एलिमेंट्स ना मान करके इसको स्यूडो ट्रांजिशन एलिमेंट्स कहा जाता है। तो अगर कोई पूछे कि इन पूरे, अ, डी ब्लॉक के अंदर कौन से ऐसे लोग हैं जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स नहीं हैं, तो आप कहना कि Z N C D H G हैं, पहली चीज। दूसरा समझें, यहां पर क्या है, सी यू ए जी ए यू, इनको आपने सुना होगा कहीं ना कहीं कि क्या होता है, गोल्ड के पहले क्या आते थे, कॉइन आते थे, एजी के कॉइन आते थे, सिल्वर के कॉइन आते थे, हिस्ट्री में पढ़ाया जाता था। तो ये जो लोग हैं ये इनको जो है कॉइन्स मेटल्स कहते हैं। इनको क्या कहते हैं, कॉइन्स मेटल्स कहते हैं। तो ये जो लोग दिख रहे हैं ये कॉइन्स मेटल्स हैं। लियन लाइन क्लियर है भाई? यस सर। अब एक चीज देखो, आपने ये देखा होगा N I with H two, ऐसा लिखा था कहीं पढ़ा हुआ है, N I with H two, फिर आपने पढ़ा होगा P D with H two, फिर आपने पढ़ा होगा प्लैटिनम विद एच टू। तो इस तरीके से हमने ऑर्गेनिक chemistry में देखा था। तो ये है क्या, ये क्या करते हैं, हाइड्रो, क्या बोलते हैं भैया, हाइड्रोजनेशन करते हैं। तो कैटलिस्ट का काम करती है ये वाली निकल, पैलेडियम एंड प्लैटिनम। ठीक है जी, इतनी बेसिक बातें आनी चाहिए। देखो ये डी ब्लॉक में रखा गया है, नो डाउट। अरे भाई सुनना ध्यान से, Z N C D H G D block elements हैं क्योंकि डी ब्लॉक में प्रेजेंट हैं, लेकिन ये ट्रांजिशन एलिमेंट्स नहीं है। तो दोनों एक ही बात नहीं है। ट्रांजिशन एलिमेंट्स के अंदर ये भाई साहब लोग नहीं आएंगे, है ना, बाकी के सारे लोग आएंगे ट्रांजिशन एलिमेंट्स के अंदर, लेकिन डी ब्लॉक एलिमेंट्स के अंदर ये पूरे के पूरे लोग आएंगे जिसमें जिंक भी कंसीडर किया जाता है। तो ये बेसिक अंतर हो गया। अच्छा सर याद हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, ये पढ़ लीजिए, the elements whose atom और simple ions contain partially filled d orbitals, उनको बोला जाता है डी ब्लॉक एलिमेंट्स। ठीक है जी, उसको मैं समझा चुका हूं। जैसे स्कैंडियम के केस की बात करें तो स्कैंडियम में आपको पता है कि इसका electronic configuration four S two three D one होता है। बोलो भाई सहमत हो क्या? तो अगर मैं स्कैंडियम टू प्लस की बात करूं तो यहां से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे फोर एस से, है ना, आउटर सेल से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो फोर एस में जीरो इलेक्ट्रॉन होंगे और थ्री डी में एक इलेक्ट्रॉन होगा। देखिए भैया ध्यान से सुनिए, यहां पर एक चीज लिखी हुई है एटम या सिंपल आयन। तो जिन जो स्कैंडियम का सिंपल आयन है वो है टू प्लस। ठीक है, तो आप क्या बोलोगे, ध्यान से सुनना, आप बोलोगे देखो भैया यहां पे भी आपको इलेक्ट्रॉन नजर आ रहे हैं, वो ऐसे हैं जो क्या है फुली फिल्ड नहीं है, ये पार्शियली फिल्ड है। दस इलेक्ट्रॉन रखे जा सकते थे लेकिन एक ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है उनके एटम में और उनके आयन में भी। इस वजह से ये दोनों क्या, ये मतलब क्या बोले जाएंगे, स्कैंडियम ट्रांजिशन एलिमेंट्स बोले जाएंगे। लेकिन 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 कहानी सुनना, सबके सब लोग ये कहानी सुनेंगे जिंक और जिंक टू प्लस की। जिंक और जिंक टू प्लस की कहानी में क्या बोलोगे, आप बोलोगे भैया यहां पर लिख दो फोर एस टू, फिर क्या लिखा जाएगा थ्री डी टेन।
पूरा भरा हुआ है भाई। अगर मैं टू प्लस भी कर दूं तो भैया देख लो फोर एस से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो फोर एस में तो जीरो हो जाएगा, लेकिन थ्री डी में अभी भी टेन रहेगा। आप क्या बोलेंगे, अरे जिंक एक ऐसा एटम है जहां पे आपको ये फुली फिल्ड नजर आ रहा है, और जिंक टू प्लस एक ऐसा आयन है जहां पर ये फुली फिल्ड नजर आ रहा है। इसका मतलब जिंक एक ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। इसी वजह से ये क्या होगा, ये एक ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं होगा, इसीलिए ये एक ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं होगा। तो ये लाइन थी, ठीक है जी, समझ में बात आ गई है सबको, आ गई है? यस सर, आगे बढ़ जाते हैं। वेरिएशन ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट, देखो भाई आपने पढ़ा था एस ब्लॉक, एस ब्लॉक में ग्रुप नंबर वन था। ग्रुप नंबर वन की बात करें तो हम कहते थे कि यार देखो सोडियम की जो फैमिली है, मतलब पूरा फैमिली ही क्या बनाती है, प्लस वन, तो एन ए प्लस वन बनाते थे। और हमने देखा था कि हमारा जो कैल्शियम होता है, कैल्शियम की फैमिली या मैग्नीशियम, तो वो हमेशा टू प्लस बनाते हैं। ये वैरी नहीं करता, इनका ऑक्सीडेशन स्टेट वैरी नहीं करता। ग्रुप वन वालों का, ग्रुप टू वालों का वैरी नहीं करता, यहां पर कोई वेरिएशन नहीं है। मतलब कि कैल्शियम दो फॉर्म में नहीं पाया जाएगा नेचर में, कि प्लस वन में भी पाया जाए प्लस टू में, ऐसा नहीं होगा, तो वो वेरिएशन वहां पे नहीं है। लेकिन जो हमारे ये होते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट्स होते हैं, वहां पे वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट देखने को मिलता है। एग्जांपल के तौर पे आप ले सकते हो, जैसे आपने सुना होगा iron two plus, iron three plus. Iron है कहां का, ट्रांजिशन एलिमेंट है, और यहां पर वेरिएशन मतलब ये वेरी कर सकता है, बदल सकता है अपने ऑक्सीडेशन स्टेट को। ठीक है जी, ओके। ऐसा क्यों हो पा रहा है ये बाद में देखेंगे, पहले यहां देखें। बताइए अगर मैं पूछूं कि आपके आयरन के लिए क्या लिखा जाएगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, आप लिखेंगे four S two three D six लिखेंगे क्या। इसके बाद आयरन टू प्लस के लिए मैं बोलूं तो फोर एस में कितने इलेक्ट्रॉन है, जीरो, तो उसको मैं नहीं लिखता हूं, ठीक है, उसको मैं यहाँ पे नहीं लिखता हूं, चलेगा। अच्छा जी, यहाँ पे हो जाएगा थ्री डी सिक्स हो जाएगा। अगला सुन लीजिए, iron two plus, iron two plus, अगर आयरन थ्री प्लस की अगर मैं बात करूं तो ये हो जाएगा थ्री डी फाइव। ये क्या हो जाएगा, थ्री डी फाइव। ये मैंने सही लिखा है क्या, बोलो भैया मैंने सही लिखा है? यस सर। अब एक चीज देखना मेरे भाई, ये जो आप आसानी से देख रहे हो कि पहले आपने एस से इलेक्ट्रॉन हटा दिया, बाद में आपने डी से इलेक्ट्रॉन हटा दिया, ये बहुत ज्यादा तकलीफ नहीं है, आसानी से हट जाता है। क्यों? क्योंकि फोर एस और थ्री डी, फोर एस और थ्री डी की जो एनर्जी होती है करीब करीब सेम होती है, बहुत कम अंतर होता है इनमें, इस वजह से इलेक्ट्रॉन का निकलना आसान पड़ता है। ठीक है जी। तो कोई पूछे कि ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट क्यों शो कर पा रहे हैं, तो कहना देखो यार यहां से फोर एस इलेक्ट्रॉन निकला तो ये बन गया, फोर एस के दोनों इलेक्ट्रॉन निकले तो ये बन गया, लेकिन अगले में जब थ्री डी से भी एक इलेक्ट्रॉन निकल जाता है तब ये बन पाता है। और ऐसा पॉसिबल इसलिए हो पाया क्योंकि फोर एस और थ्री डी की एनर्जी करीब करीब सेम है। तो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट का रीजन क्या है कि फोर एस एंड फोर डी की जो एनर्जी है, फोर एस एंड थ्री डी की जो एनर्जी है वो करीब करीब सेम है, तो निकालना आसान है। इसलिए चाहे आप दो निकाल सकते हैं, आसानी से आप तीन भी निकाल पाते हैं। क्लियर है जी। तो यही लाइन यहां पर लिखी गई है, due to similar energies of NS, जैसे यहां पे four S and N minus one D, तो फोर माइनस वन मतलब थ्री डी, ऑर्बिटल्स, इलेक्ट्रॉन लिखा है both can participate to show variable oxidation state, दोनों क्या कर सकते हैं। ओके, इतनी बात ठीक है क्या? बोलो भैया, इसमें कोई दिक्कत किसी को तो नहीं है मेरे भाई? किसी ने पूछा है कि सर एक बात बताइए, जो पैलेडियम था वो क्यों नहीं था स्यूडो इनर्ट ट्रांजिशन? तो भैया देखो यहां पर, यहां पे आएगा, ध्यान से सुनना इसमें, नहीं तो गलती कर बैठोगे। फोर एस के अंदर जीरो इलेक्ट्रॉन है, लेकिन इसके साथ आपने बोला कि फोर डी के अंदर दस इलेक्ट्रॉन है। बोलो भैया ये था? यस सर, लेकिन एक डेफिनेशन में एक चीज भूल रहे हो तुम, यहां पर लिखा है एटम एंड सिंपल आयन, लिखा है atom and simple ion. Atom में नो डाउट मामला एकदम सही है, नो डाउट। इतनी बात ठीक लग रही है? ओके, देखो जो पैलेडियम है, अगर मैं उसकी बात करूं तो मैं कहूंगा कि यार फोर डी पूरा भरा हुआ था, लेकिन, लेकिन जैसे ही तुम पैलेडियम टू प्लस करोगे, जैसे ही तुम पैलेडियम टू प्लस करोगे, फोर डी के अंदर अब आठ इलेक्ट्रॉन होंगे, फोर डी के अंदर अब आठ इलेक्ट्रॉन होंगे। भैया तो सिंपल आयन क्या ये भरा पड़ा है इसका पेट? नहीं, इसका डी पूरा भरा नहीं है, इसलिए पैलेडियम को हम ट्रांजिशन एलिमेंट के अंदर कंसीडर करते हैं, क्योंकि जो इसका आयन है उसमें मेरे भाई क्या हो रहा है, उसमें क्या हो रहा है मेरे भाई, आप बोलेंगे कि भरा नहीं हुआ है। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई? बोलो भाई कोई दिक्कत किसी को अब तो नहीं है? नहीं है सर। अब एक बात पूछता हूं, बताइए इस टू प्लस, इस टू प्लस और थ्री प्लस, इन दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन है? इन दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन है? आप कहेंगे भैया ये देखिए हाफ फील्ड है, ये कैसा है? Half filled. अगर कोई चीज हाफ फील्ड है, अगर कोई चीज हाफ फील्ड है तो वो ज्यादा स्टेबल होती है ना with respect to this one. Yes sir, जो हाफ फील्ड नहीं है इसका मतलब है कि अगर हम बात करें तो एफ ई प्लस थ्री ज्यादा स्टेबल होगा एफ ई प्लस टू के अंदर, एफ ई प्लस टू से रिस्पेक्ट में, अंदर नहीं। ठीक है जी, ओके, मजा आ गया, आनंद आ गया। अगले में आ जाते हैं। अगली चीज है भैया वही ऑक्सीडेशन स्टेट वाली बात पढ़नी है। सब लोग यहां देखना भैया, ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट कहां पे नजर आ रहा है? तो सबसे ज्यादा आपको प्लस सेवन, ये बहुत ज्यादा पूछा जा रहा है कि पूरे आपके थ्री डी सीरीज में सबसे ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट कौन शो कर सकता है, तो आप बोलेंगे एम एन कर सकता है। आगे मैं पढ़ाऊंगा अभी, आपको प्रैक्टिस हो जाएगी, लेकिन अभी फिलहाल शुरुआत में प्लस सेवन। अब देखिए क्रोमियम, क्रोमियम का कितना है प्लस सिक्स, और आयरन का भी होता है प्लस सिक्स। क्रोमियम का क्या है प्लस सिक्स, और आयरन का भी है प्लस सिक्स। ठीक है, अब एक चीज देखना, स्कैंडियम में सिर्फ और सिर्फ लिखा है प्लस थ्री, ये पेपर में पूछा गया है और आगे भी पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखेंगे। स्कैंडियम जो है ज्यादातर मतलब कह दो कि किसमें ही रहता है, प्लस थ्री में ही रहना वो पसंद करता है। ऐसा क्यों? क्योंकि स्कैंडियम प्लस थ्री होने के बाद वो सीधा इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन में चला जाता है, इसलिए आपको स्कैंडियम अक्सर प्लस थ्री के अंदर ही दिखाई देगा। एमएन की मैक्सिमम की बात करें, देखो टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन सब रहते हैं, लेकिन आपको मैक्सिमम क्या मिल रहा है, प्लस सेवन मिल रहा है। यहां पर हायर नंबर क्या मिल रहा है, प्लस सिक्स मिल रहा है। बोलो भाई, इतनी बात समझ में आई? यस। अब मैं एक चीज पूछता हूं, बताओ कि सब में सबसे ज्यादा कॉमन चीज क्या नजर आ रही है, सबसे कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट क्या नजर आ रही है? तो आप कहेंगे देखिए two plus two plus two, ठीक। तो अक्सर आपको टू प्लस, देखिए यहां तक केवल स्कैंडियम को छोड़ दिया जाए तो बाकी सारे लोग आराम से टू प्लस बना रहे हैं, बाकी सारे लोग आराम से प्लस टू बना रहे हैं मेरे भाई। देखो केवल स्कैंडियम को छोड़ दो, स्कैंडियम को छोड़ने के बाद आपको समझ में आया होगा ये लाइन, ठीक है। चलिए बताइए मोस्ट कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट क्या नजर आया? Sir most common oxidation state यहां पे प्लस टू है। क्या है? प्लस टू है। अगर मैं बोलूं हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट तो आप कहेंगे प्लस सेवन है, और वो प्लस सेवन किसका है? एम एन का है। कंपाउंड्स आपको आगे पढ़ाई जाएंगे, ठीक है। अब आते हैं कि भैया पूरे थ्री डी सीरीज में सबसे ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट कहां नजर आता है, तो आप कहेंगे कि आर यू एंड ओ एस में नजर आता है, जो कि है प्लस एट, ठीक है जी। क्या बोलेंगे कि पूरे थ्री डी सीरीज में are you and O S ऐसे हैं जो भैया ऐसे कॉम्प्लेक्सेस बनाते हैं जहां पे प्लस एट ऑक्सीडेशन स्टेट देखने को मिलता है। तो सबसे ज्यादा पूरे डी ब्लॉक का किसके पास है? आर यू एंड ओ एस के पास, दैट इज प्लस एट। बोलो भाई यहां तक की बात क्लियर है? यस सर क्लियर है। अगला देखते हैं, सुनना ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इस पर सवाल आया हुआ है। The heavy elements in D block stable at higher oxidation state. Heavier elements का मतलब क्या होता है? हैवी एलिमेंट्स का मतलब होता है जो नीचे की तरफ हो। जैसे मान लीजिए ऐसा लिखा है एन आई, फिर लिखा है पी डी, पी टी। तो कोई पूछे इसमें हैवियर एलिमेंट्स कौन है, तो अक्सर क्या है कि सबसे हल्का कौन होगा, ये है ना। उसके बाद जैसे जैसे नीचे आएंगे इसका क्या होगा, हैवीनेस बढ़ती जाएगी। क्यों बढ़ती जाएगी? क्योंकि एटॉमिक नंबर भी, एटॉमिक मास भी इनका बढ़ता जाएगा। तो अगर एटॉमिक मास बढ़ रहा है तो इसके लिए शब्द यूज होता है हैवी एलिमेंट्स, मतलब नीचे जो फोर डी या फाइव डी के जो एलिमेंट्स हैं, ठीक। तो the heavy elements in D block stable at higher oxidation state. नीचे वाले लोग हायर ऑक्सीडेशन स्टेट पे ज्यादा स्टेबल होते हैं विद रिस्पेक्ट टू ऊपर वालों के। एग्जाम्पल के तौर पे यहां पे आप देख लीजिए, ये लाइन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। क्या लिखा गया है? क्रोमियम लिखा गया है प्लस सिक्स। क्रोमियम देखिए प्लस सिक्स में एग्जिस्ट करता है, क्रोमियम का हाईएस्ट प्लस सिक्स होता है, ठीक है। तो क्रोमियम प्लस सिक्स जो होता है वो लेस स्टेबल है विद रिस्पेक्ट टू, अगर लिखा जाए क्रोमियम के नीचे कौन आता है, क्राइंग मोटी वाइफ, तो आप बोलेंगे एम ओ प्लस सिक्स।
ठीक, इसी तरीके से आप लिख सकते हो कि क्रोमियम प्लस सिक्स में है अगर, तो वो लेस स्टेबल है विद रिस्पेक्ट टू, यहाँ पे हो जाएगा tungsten plus six, tungstern plus six. इसके कहने का ये मतलब, और पेपर में ये पूछा गया था, तो जो कोई भी हैवियर एलिमेंट है वो ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट बियर कर पाएगा विद रिस्पेक्ट टू लोअर, मतलब विद रिस्पेक्ट टू क्या बोला जाएगा, लाइटर एलिमेंट्स के, मतलब कि जो ऊपर रहेंगे। इतनी बात ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई है? यस सर, आगे बढ़ जाते हैं। बोलो मेरे भाई, बोलो मेरे भाई, कहानी ठीक है? यस सर। अगला क्या है? The element that usually does not show variable oxidation state. चलिए जवाब दीजिए, लिखा है डज नॉट, डज नॉट कौन सा ऐसा है जो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो नहीं करता? तो आप कहेंगे कॉपर तो भैया देखिए करता है, क्योंकि हमने पढ़ा है बहुत सारे कंपाउंड कॉपर प्लस वन के अंदर। अगला पढ़ते हैं हम कॉपर प्लस टू के अंदर, तो ये देखिए वेरिएबल हो गया। टाइटेनियम भी प्लस टू प्लस थ्री में एग्जिस्ट करता है, लेकिन स्कैंडियम हमेशा आपको प्लस थ्री के अंदर दिखाई देता है। किसमें? प्लस थ्री के अंदर दिखाई देता है। इसका मतलब यही ऐसा है जो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो नहीं करता, तो सी इज द आंसर. सी क्या हो जाएगा? जवाब हो जाएगा। मामला क्लियर है? सबके सब लोग बताएंगे मामला क्लियर है? यस सर। अगला देख लेते हैं, ये आया हुआ था, देख लीजिए आपके JEE Main का सवाल था ये, कितना आसान था ये। मैग्नेटिक प्रॉपर्टी, इस पे ज्यादा वक्त नहीं देना है, इसको मैंने आपको कोऑर्डिनेशन कंपाउंड चैप्टर पढ़ाते वक्त समझा दिया था। मैग्नेटिक प्रॉपर्टी क्या पढ़ाया गया था आपको? ऐसे कंपाउंड जहां पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको हम पैरामैग्नेटिक कहते हैं। अगर वहां पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं तो वो भैया पैरामैग्नेटिक हैं, लेकिन जहां पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होते उनको हम डायामैग्नेटिक कहते हैं। बचपन से सीख रहे हैं, बहुत ज़्यादा वक्त देने की जरूरत नहीं है। अगर मैग्नेटिक मोमेंट हमें कैलकुलेट करना है और हम ये कहें कि N is the number of unpaired electrons, क्या नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, तो क्या बोला जाएगा? ध्यान से बोलना, क्या बोला जाएगा? Magnetic moment is equal to N N plus two, क्या लिखा जाएगा? बोर मैग्नेटॉन। बोर मैग्नेटॉन की यूनिट में निकाला जाता है, where N is the number of unpaired electron. मामला क्लियर है कि नहीं है? ठीक है, एमओटी में भी पढ़ लिया था, वेरी वेरी गुड। आगे आ जाते हैं, यहां पर देख लेते हैं, ये देखिए क्या लिखा है, कुछ रट्टा नहीं मारना, अरे एनसीईआरटी के टेबल को खाली एक बार समझना होता है हल्का फुल्का, बहुत ज्यादा सरदर्द अपने को नहीं लेना है। क्या बोला जा रहा है अगले यहां पे लिखा है, मैं बोलता हूं अगर आपको दिख नहीं रहा है तो, यहां पे लिखा गया स्कैंडियम थ्री प्लस, तो बताइए अगर थ्री प्लस हुआ तो थ्री डी के अंदर जीरो इलेक्ट्रॉन होंगे, तो कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो मैग्नेटिक मोमेंट जीरो आएगा। इतनी बात ठीक है। इसी तरीके से देखिए टाइटेनियम की अगर मैं बात करूं, है ना, टाइटेनियम की अगर थ्री प्लस की बात करूं तो थ्री डी वन आएगा, वन इलेक्ट्रॉन आएगा। अब आप एक चीज देखिएगा कि यहां पे कैलकुलेटेड वर्सेस ऑब्जर्व्ड है। कैलकुलेटेड का मतलब इस फॉर्मूले में आपने वन पुट कर दिया तो आपको वैल्यू मिल गई सेवन थ्री, लेकिन एक्चुअली क्या आता है, इसी के आसपास आता है। तो आपको इससे कोई मतलब नहीं है कि ये क्या आता है, ये क्या आता है, ये पेपर में नहीं पूछ रहा है। लेकिन डायरेक्ट निकालने का तरीका क्या है कि अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक है तो निश्चित रूप से बोर मैग्नेटॉन में शुरू में आप वन लिखेंगे। तो आप ऐसे, ऐसे बोलिए कि अगर दिया गया है, मान लीजिए दिया गया कि हमारे पास टाइटेनियम थ्री प्लस है और वो कह रहा है कि देखो यार वहां पे जो मैग्नेटिक मोमेंट आता है वो वन पॉइंट सेवन थ्री है, तो आप कहना अच्छा वन पॉइंट मतलब वन से शुरुआत हो रही है, इसका मतलब है कि वन वहां पे अनपेयर्ड नंबर होगा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का नंबर होगा। इसी तरीके से अगर दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो शुरुआत आपकी टू से होगी, अगर थ्री अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है शुरुआत भैया थ्री से होगी, अगर फोर है तो फोर से होगी। ठीक है जी, मामला समझ आया? इतनी बात समझ में आ गई? सर अगर फाइव हुआ तो, तो फाइव से होगी। समझ में आया बात? यस सर, यहां से देख करके इसको बता सकते हैं नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, ज्यादा वक्त देने की इसमें जरूरत नहीं है। ठीक है जी, आगे आ जाते हैं। अगला क्या है, कलर। कलर के बारे में भी आपको कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स पढ़ाते वक्त मैंने बताया था कि भैया कोई भी सब्सटेंस जिस कलर का दिख रहा है उसके कॉम्प्लीमेंट्री कलर को उसने एब्जॉर्ब कर लिया, उससे रिलेटेड जो वेवलेंथ थी, जो एनर्जी थी, उसको उसने खा लिया, तब जाकर के वो आपको वो कलर शो कर पा रहा है जिस कलर का वो दिख रहा है। इतनी बात समझ में आ गई है? इतनी बात समझ में आ गई है। और ये अक्सर हम पहले पढ़ते हैं डीडी ट्रांजिशन के बारे में। डीडी ट्रांजिशन में आपने सुना होगा, आपने देखा भी होगा, क्या देखा होगा कि भैया क्या होता है, टी टू जी से इलेक्ट्रॉन उठते हैं और ईजी के अंदर जाते हैं। टी टू जी से इलेक्ट्रॉन उठते हैं, ईजी के अंदर जाते हैं। भैया समझ नहीं आया ये चीज ना, एक बार दोबारा बताओ। चलो भैया यहां देखो, यहां देखो, यहां पे आपको पहले एक कलर व्हील पढ़ना होगा। कलर व्हील में क्या है देखो ध्यान से सुनना, विबग्योर लिखना है, वी आई बी होता है, आई को छोड़ दीजिए तो V B G Y O R. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर कोई चीज आपको वायलेट कलर की दिख रही है तो उसने येलो कलर के वेवलेंथ को एब्जॉर्ब किया होगा, तभी उसका कॉम्प्लीमेंट्री कलर वायलेट आपको दिखाई दे रहा है। तो ये कहने का मतलब होता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं समझा देता हूं, ज्यादा अच्छा पड़ेगा, है ना। यहां पे मान लीजिए हमारे पास डी वन सिस्टम है, क्या है, डी वन सिस्टम है, तो एक इलेक्ट्रॉन कहां मौजूद होगा मेरे भाई, टी टू जी में मौजूद होगा। ये बात आपने पहले से पढ़ी हुई है तो इसमें थोड़ा सा आगे बढ़ सकते हैं। तो ये टी टू जी में मौजूद होगा। होगा क्या, बाहर से भैया क्या हुआ, एनर्जी मिली, एनर्जी मिली तो ये जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या करेगा, अपने आप का ट्रांजिशन करवा लेगा। क्या करवा लेगा मेरे भाई, खुद का ट्रांजिशन करवा लेगा। लेकिन ये ट्रांजिशन कहां से कहां हो रहा है भैया, ये ट्रांजिशन देखो टी टू जी से ईजी में हो रहा है। किसमें हो रहा है ये ट्रांजिशन, टी टू जी से ईजी में हो रहा है। टी टू जी भी डी ऑर्बिटल है और ईजी भी डी ऑर्बिटल होता है। इसका मतलब मैं कह सकता हूं डी से डी का ट्रांजिशन है, इसका मतलब डी डी ट्रांजिशन है।
डी से डी का ट्रांजिशन है, इसका मतलब डी डी ट्रांजिशन है। तो इसको बोला जाता है कि यहाँ पर डी डी ट्रांजिशन हो रहा है। अगर वो कलर एब्जॉर्ब कर रहा है तो निश्चित रूप से उसके कॉम्प्लीमेंट्री कलर को वो शो करने वाला है। ट्रांजिशन होगा तो क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन उठ करके इजी में चले जाएंगे। ठीक है जी, इतनी बात समझ में आ गई। एग्जांपल के तौर पे आपके सामने लिख दिया मैंने titanium H two O six three plus, मतलब यहाँ पे हो जाएगा टाइटेनियम थ्री प्लस, और टाइटेनियम थ्री प्लस का मतलब होता है थ्री डी वन। तो डी वन के लिए मैंने समझाया हुआ है। और ये आपको जो है ना वॉयलेट कलर का दिखता है। ये कैसा दिखता है, वॉयलेट कलर का दिखता है। अगर ये वॉयलेट कलर का दिखता है तो बताइए किस कलर को इसने एब्जॉर्ब किया होगा। भैया इन्होंने ना येलो कलर को एब्जॉर्ब किया होगा, इन्होंने येलो कलर की वेवलेंथ खाई होगी तभी वो वॉयलेट कलर के दिख पा रहे हैं, नजर आ पा रहे हैं। तो ये है कलर का कॉम्बिनेशन, ये है कलर का कॉम्बिनेशन। बोलो भाई मामला ठीक है। कोई नालायक कह रहा है ईजी नीचे होगा, इसका मतलब ठीक से उसने कोऑर्डिनेशन भी नहीं पढ़ी। ठीक है जी, ये लाइन पढ़ लीजिएगा, मैं आगे बढ़ता हूं। ये सुनिएगा, कुछ रट्टा नहीं मारेगा, कोई कलर नहीं मारना रट्टा भाई, सुनना समझना और देखना है। लिखा हुआ है, एग्जाम्पल है scandium three plus three D zero. अगर डी के अंदर इलेक्ट्रॉन ही नहीं मौजूद है तो टी टू जी में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं, अगर टी टू जी में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं तो ट्रांजिशन कौन करेगा? अरे जब है ही नहीं तो नहीं हो पाएगा। जब ट्रांजिशन नहीं होगा तो क्या बोला जाएगा कि भैया वो कलरलेस होंगे। देख लो क्या बोला जाएगा, भैया वो क्या होंगे, कलरलेस होंगे। तो अगर डी के अंदर कोई इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं है, इसका मतलब भैया ट्रांजिशन पॉसिबल नहीं है, ट्रांजिशन पॉसिबल नहीं है तो वो कलरलेस ही होने वाला है। तो स्कैंडियम थ्री प्लस में थ्री डी जीरो आएगा, टाइटेनियम फोर प्लस करने पे थ्री डी जीरो आएगा। तो ये क्या होते हैं, दोनों के दोनों कलरलेस कॉम्प्लेक्सेस होते हैं। क्या होते हैं मेरे भाई, कलरलेस कॉम्प्लेक्सेस होते हैं। कितनी बात ठीक है जी, यस। अगला देख लीजिएगा, अगला जहां कहीं भी देखो D one, D two, D three, D four, D five, D, जहां तक आपको फाइव दिख रहा है सब कुछ कलर्ड है। इसका मतलब डी के अंदर इलेक्ट्रॉन अगर प्रेजेंट होगा तो आप कहेंगे कि निश्चित रूप से उनके कलर्ड होने के चांस हैं। अगर इलेक्ट्रॉन नहीं है तो उनके कलरलेस होने का चांस एकदम परफेक्ट है। इसमें कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी तो नहीं है। ठीक है, तो सिर्फ एक ही लाइन जानना है ये कि जहां डी में इलेक्ट्रॉन ही नहीं है वहां टी टू जी से ई जी में ट्रांजिशन कैसे होगा। अरे टी टू जी से ई जी जा ही नहीं मिलेगा अगर, तो भैया ट्रांजिशन नहीं तो कोई कलर नहीं, सिंपल। ठीक, अगला देख लेते हैं। यहां पे देखो बस सबके सब लोग क्या बोला जा रहा है कि देखो यार यहां पे देखो सबके कलर आ रहे हैं, सिक्स सिक्स एट नाइन सबके कलर आ रहे हैं, लेकिन थ्री डी टेन में कोई कलर नहीं आता। क्यों? कोई बता सकता है? कोई बता सकता है कि थ्री डी टेन में कलर क्यों नहीं आता? थ्री डी टेन में कलर क्यों नहीं आता? ये कलरलेस क्यों होता है? अरे भैया एक बात बताओ, आप ही तो कह रहे थे ट्रांजिशन होना जरूरी है, और ट्रांजिशन होने के लिए मान लिया ये इजी है। क्या है ये? ये मान लिया हमने कि ये इजी है। ठीक है जी, तो ये हो जाएगा इजी, इजी नहीं ई एंड जी, ये है टी टू।
ये क्या है? टी टू जी। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, थ्री डी टेन होने का मतलब क्या है? सबके सब भरे पड़े। अरे जब सबके सब भरे पड़े हैं तो नीचे वाला इलेक्ट्रॉन ऊपर कैसे जा सकता है, कहां जाएगा? अरे नीचे भी सारे भरे, ऊपर भी सारे भरे, ट्रांजिशन नीचे से ऊपर होता है, अरे जाएगा किधर? एक ऑर्बिटल में दो ही इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, इसका मतलब डी डी ट्रांजिशन पॉसिबल नहीं है। तो सावधान रहना, या तो डी जीरो होगा तो या तो डी टेन होगा, तो यहां पर कोई डी डी ट्रांजिशन नहीं है, इस वजह से ये कलरलेस होगा। मामला एकदम क्लियर है, कोई वैकेंसी नहीं है। वेरी वेरी गुड, बहुत शानदार जवाब दिया आप सभी ने। अगली चीज देखिएगा, कलर किस बातों पर डिपेंड करता है, यह भी आपको पढ़ाया गया था नेचर ऑफ लिगेंड पर। और आप ये जानते हैं कि जितना देखो टी टू जी और ई जी के बीच में ये गैप जितना ज्यादा होगा उतने हायर एनर्जी को वो एब्जॉर्ब करेगा और लोअर एनर्जी के रिस्पेक्टिव वेवलेंथ को आपको शो करेगा। तो ये गैप टी टू जी और ई जी के बीच में जो गैप है, जो स्प्लिटिंग है, अगर वो ज्यादा हो गई तो कलर दूसरा होगा, अगर ये गैप कम रहा तो कलर दूसरा होगा। और ये गैप कैसे क्रिएट होता है? ये क्रिएट होता है strong field ligand and weak field ligand से। वीक फील्ड लिगेंड क्या करते हैं? वो कम डेल्टा नॉट क्रिएट करते हैं, बट स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड बहुत ज्यादा क्रिएट करते हैं, तो कलर दूसरा आता है। अगली चीज ज्योमेट्री ऑफ द कॉम्प्लेक्स। आपको एक बात पता होगी कि जो टेट्राहेड्रल है उनके जो कलर होते हैं अक्सर ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस से खराब आते हैं। क्यों? ये रीजन है। डेल नॉट जो होता है वो ज्यादा होता है with respect to del T, इसी वजह से ये कॉम्बिनेशन की वजह से हमें कलर में भी चेंज दिखाई देता है, ट्रांजिशन में भी चेंज दिखाई देता है, एनर्जी में भी चेंज दिखाई देता है। तो निश्चित रूप से ये चीज देखने को मिल जाएगी। मामला ठीक है क्या? बोलो भाई मामला ठीक है क्या? हो जाएगा? अरे कॉपर प्लस वन में तो नहीं होगा, लेकिन टू प्लस में तो हो सकता है ना। अच्छा अगले में आ जाते हैं, प्रेजेंस ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। यही तो मैं बता रहा था कि अगर यहां पर देखो थ्री डी जीरो और टेन को छोड़ दो तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो उनके कलरलेस कलर्ड होने के चांस होंगे, तो ये चीज कलर्ड हो जाएगी। क्लियर? लेकिन कुछ चीजों को पढ़ाना है, देख रहा हूं भैया चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा, इसको भी मैंने कोऑर्डिनेशन chemistry में अच्छे से समझा दिया गया था, मतलब समझाया था मैंने। क्या बताया था भैया? ये कॉन्सेप्ट कब लगाना है? जब हमारे डी के पास कोई इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं है लेकिन वो कलर्ड है। दोबारा सुनना, दोबारा सुनना, क्या बोला मैंने? अभी तक मैं ये कह रहा था कि अगर थ्री डी में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है तो वहां पर कोई भी डी डी ट्रांजिशन नहीं होगा, अभी भी मैं यही कह रहा हूं। लेकिन मैं कह रहा हूं कि कुछ कॉम्प्लेक्सेस ऐसे हैं जहां पे थ्री डी जीरो होने के बावजूद वो कलर्ड हैं। अगर वो कलर्ड हैं, एक बात तो कंफर्म है कि डी डी ट्रांजिशन पॉसिबल नहीं, तो फिर कलर्ड कैसे हैं? तब वहां पे आता है चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा। तो वहां पर क्या होता है, चार्ज के ट्रांसफर के थ्रू आप क्या बोलते हो कि कलर आता है डी डी ट्रांजिशन के थ्रू, क्योंकि यहां पर पॉसिबल नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पे आपके सामने अभी प्रस्तुत किया जाएगा।
लिखा है सी आर, क्या लिखा है भैया, C R O four two negative, तो आप यहां पर निकालेंगे तो क्रोमियम पे आएगा प्लस सिक्स, और क्रोमियम प्लस सिक्स का मतलब है थ्री डी के अंदर जीरो, थ्री डी के अंदर जीरो। अरे भैया थ्री डी जीरो होने के बावजूद ये बहुत ही शानदार येलो कलर का होता है C R O four two negative. चाहे आप यहां पे लिख लीजिए K two C R O four या आप लिख लीजिए N A two C R O four, colour हमेशा डीप येलो ही आता है। अच्छा ये क्यों आता है भैया? जब आप कह रहे हो कि थ्री डी जीरो होने के बाद डी डी ट्रांजिशन नहीं होता, तब कैसे कलर आ गया? अरे भाई तब दूसरे तरीके से कलर आता है और उसको बोला जाता है चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा। उसको मैं समझा देता हूं। यहां पर देखिए मैंने स्ट्रक्चर बना दिया, सी आर डबल बॉन्ड ओ, यहां पर होगा ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज, यहां पर भी होगा ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज। ध्यान से सुनिएगा, यहां पे कुछ ऐसा होता है कि देखो भैया हमारे क्रोमियम पे प्लस सिक्स है, क्रोमियम पे प्लस सिक्स है, तो यहां पर प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट है, यहां पर क्या नेगेटिव चार्ज है, तो पॉजिटिव चार्ज की तरफ इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, इस तरीके से ट्रांसफर होते हैं, इस तरीके से ट्रांसफर होते हैं और यहां से भी होते हैं। तो इसको बोलते हैं कि चार्ज के ट्रांसफर होने की वजह से, इस चार्ज के ट्रांसफर होने की वजह से कलर आते हैं और इसको बोला जाता है चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा। ध्यान रखेंगे C R O four two negative का कलर क्यों आ रहा है डीप येलो, क्योंकि वहां पर चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा है। ये सवाल आएगा तो आप जवाब इस तरीके से देंगे। क्लियर है मामला? यस सर। अगला क्या है, M N O four negative. यहां पर भी आप आए तो आपको मिलेगा कि अरे भैया एम एन पे तो प्लस सेवन है, इसका मतलब थ्री डी टेन है, और अगर थ्री डी टेन है, है ना, थ्री डी टेन, अरे नहीं भाई थ्री डी जीरो क्या होगा, थ्री डी जीरो होगा। अगर थ्री डी जीरो होगा तो आप कहेंगे कि भैया यहां पे ना डी डी ट्रांजिशन नहीं होगा। मैं भी यही कह रहा हूं कि डी डी नहीं होगा। अगर ये कलर सुना होगा K M N O four potassium permanganate purple colour का होता है, ये पर्पल कलर का जो दिख रहा है इसका रीजन क्या है, तो आप कहेंगे देखो डी के अंदर जीरो है, डी डी ट्रांजिशन तो नहीं है, इसका मतलब यहाँ पे चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा हुआ होगा। यस सर। अगले पर आ जाते हैं C R two O seven, C R two O seven two negative, ध्यान से सुनेंगे। यहां पर भी आप निकालिए तो क्रोमियम पे प्लस सिक्स आएगा, एक क्रोमियम पे प्लस सिक्स आएगा, निकाल के चेक करो ऑक्सीडेशन स्टेट, तो आप यहां पे भी थ्री डी जीरो लिखोगे। इसके बाद कलर देखो, बहुत ही शानदार ऑरेंज कलर होता है, K two C R two O seven potassium permanganate, sorry K two C R two O seven dichromate, ठीक है जी, क्या लिखेंगे, पोटेशियम डाइक्रोमेट। तो ये ऑरेंज कलर का रीजन क्या, चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा। अगला एलॉय, तो भैया शुद्ध रूप से याद करना पड़ता है। एलॉय क्या होता है, मेटल्स को मिलाते हैं, मिला करके हम क्या बना देते हैं, जो चीज़ बनती है उसी को एलॉय कहते हैं। तो क्या है, मिक्सचर ऑफ एलिमेंट्स को हम एलॉय के नाम से जानते हैं। इनके एलॉय कभी कभी पूछे जाते हैं। ब्रास के अंदर आपको कॉपर एंड जिंक मिलेगा, ब्रॉन्ज के अंदर भैया ये क्या है, कॉपर और टिन मिलेगा, एस एन मिलेगा, ठीक। अगला क्या है, गन मेटल या बेल मेटल बोलते हैं ना, ये जो मंदिरों में घंटे लगे हुए हैं, गन मेटल का मतलब समझ जाओ।
ये क्या हो जाएगा, C U Z N S N हो जाएगा। तो आपको ये तीनों में नजर क्या आ रहा है कि एस एन मतलब टिन, जिंक और कॉपर, यही मिलके अक्सर बनाते हैं, लेकिन किन के साथ कॉम्बिनेशन है भैया ये याद करना पड़ेगा आपको, ठीक है जी। स्टेनलेस स्टील, स्टेनलेस स्टील में अब देखो यार सिंपल सी बात, अगर स्टील है, स्टील हमने कहाँ पे पढ़ा था, वो जब रॉट आयरन के आगे हम पढ़ते हैं तो हम पढ़ते हैं कि भैया वहाँ पे स्टेनलेस स्टील आता है, तो वहाँ पर निश्चित रूप से एक चीज़ तो है कि आयरन होगा, है ना, क्योंकि आयरन के एक्सट्रैक्शन को पढ़ा था हमने। तो स्टील में क्या होगा, आयरन मेनली प्रेजेंट होगा, लेकिन कार्बन होगा, उसके साथ क्रोमियम और निकल होगा। इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं, फिकर को निकाल, फिकर को निकाल, है ना। तेरी बॉडी कैसी है, स्टील की है, तुम्हारी बॉडी स्टील की है, जो है तुम लड़ सकते हो, फिकर को निकाल दो, ठीक है जी। तो यहां से कुछ याद होगा, स्टेनलेस स्टील, स्टेनलेस स्टील भैया ये याद करना पड़ेगा। क्या याद करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। तो इसका यही तरीका है, है ना, फिकर को निकाल। अब यहाँ पे क्या है कि ब्रॉन्ज क्या होता है, एक मेटल है, अरे वो मेडल होता है, ब्रॉन्ज मेडल मिलता है ना। तो पापा क्या करें कि बेटा मतलब सन, सन क्या कहा जा रहा है आपको, कहा जा रहा है कि सन क्या करना है भैया, ब्रॉन्ज लाना है, ठीक है जी, समझ गए बात को, है ना। क्या करना है उनको, ब्रॉन्ज लेकर के आना है। क्लियर है मामला, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पे तो नहीं है, नहीं होनी चाहिए। अगले पर आ जाते हैं। अगला क्या है भैया जी, याद कर लेना उसको। अब आते हैं एफ ब्लॉक एलिमेंट पे। खत्म नहीं कर रहा हूं भैया, बीच में इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन पे थोड़ा सा आपका निगाह खींचना है। आगे देखते हैं इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स। मन में सवाल होगा कि इनको इनर ट्रांजिशन क्यों बोलते हैं, कि देखो भैया समझ लो यहीं पे एक लाइन में, हम जब तक ट्रांजिशन एलिमेंट्स की बात करते थे तब तक हम एन माइनस वन डी की बात करते थे। पहले लिखते थे एन एस, है ना, पहले लिखते थे एन एस, इसके बाद लिखते थे एन माइनस वन डी, यहां तक तो ट्रांजिशन एलिमेंट्स था। लेकिन उसके भी अंदर अगर चले जाएं, उसके भी इनर चले जाएं, उसके भी अंदर जाएं, इनर जाएं, तो बोला जाएगा inner transition element and that is N minus two F, है ना। पहले जो वैलेंस, पहले वाले को तो वैलेंस सेल बोल दोगे, या बोलते हैं इसको ultimate shell. This is ultimate shell, N is ultimate, तो N minus one is, N minus one क्या हो जाएगा, पेनल्टीमेट। अगर ये अल्टीमेट सेल मतलब वैलेंस सेल, लास्ट सेल, और ये क्या हो जाएगा पेनल्टीमेट, तो ये क्या हो जाएगा anti penultimate shell, anti penultimate shell. अरे भैया ये न्यूक्लियस है मान लो, इस तरीके से है, तो जो बाहर की तरफ वो N, N minus one, N minus two, तो सेल का नाम कैसे लिखते हैं, अल्टीमेट सेल मतलब वैलेंस सेल, एंटी यहां पे क्या हो जाएगा पेनल्टीमेट सेल, और ये anti penultimate shell, anti penultimate shell, anti penultimate shell, इस तरीके से शब्द यूज किया जाता है। तो आप बोलते हो इनर ट्रांजिशन इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि जो आपका इलेक्ट्रॉन है ना वो कहां पे आता है, एफ के अंदर आता है, और जो एफ होता है वो आप देखोगे ना एनएस से तो हमेशा दो कम करके आएगा, ठीक है जी। तो आप बोलोगे ट्रांजिशन, यहां तक तो ट्रांजिशन था, लेकिन आप ट्रांजिशन के अंदर भी जा रहे हो भैया, तो इसलिए इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स बोला जाता है। ये एक्चुअली ना कॉन्फ़िगरेशन को देख करके बोला गया है। आइए देखते हैं, फर्स्ट है लैंथेनाइड्स। क्या होता है भैया, ये आपको याद है, सीने पर नदियां, प्रेम की समाई, यूं गदगद तब दिल हो गया, इंजीनियर तुम यादव लालू। एक बात का ध्यान रखना, मैंने क्या बोला था, सीने पर नदियां किसकी समाई, प्रेम की समाई। किसकी समाई, प्रेम की। मेरे भाई प्रेम बहुत खतरनाक है, प्रेम बहुत खतरनाक चीज है। क्या है, प्रेम बहुत खतरनाक है। और प्रेम के चक्कर में तुम क्या कर रहे हो आजकल, रेडियो से बात करते हुए एक्टिव रहते हो, रेडियो से बात करते हुए एक्टिव रहते हो। आजकल का प्यार क्या है, रेडियो एक्टिव है। आजकल का प्यार क्या है, रेडियो एक्टिव है। तो जो हमारा प्रोमीथियम है वो प्रोमीथियम प्रेम क्या है, रेडियो एक्टिव है। दोबारा सुनना भैया, मैंने क्या बोला, प्रेम हमारा कैसा है, रेडियो एक्टिव है। बाकी के लोग जो लैंथेनाइड में छापे गए इनमें से कोई भी रेडियो एक्टिव नहीं है, सिर्फ प्रेम रेडियो एक्टिव है। कितना आसान है, प्रेम रेडियो एक्टिव है। आज के बाद से जब तुम्हें लगे वो दगा दे गई तो सोचना प्रेम भैया क्या है, रेडियो एक्टिव है। वैसे ही खत्म हो जाता है। रेडियो एक्टिव का मतलब क्या होता है कि आज तुम्हारे पास है ना सौ रुपए के बराबर का मान लो प्यार है, तो उसके हाफ लाइफ के बाद पचास रुपए का बचेगा, उसके हाफ लाइफ के बाद पच्चीस रुपए का बचेगा, उसके बाद साढ़े बारह रुपए का बचेगा। समझ रहे हो ना? तो मतलब इस तरीके का डीके देखने को मिलता है। समझ गए ना भाई, कहानी ठीक है, याद रहेगा। प्रेम क्या है, रेडियो एक्टिव है। वैसे भी तुम रेडियो एक्टिव ही रहते हो आजकल। ओके, ये तो लैंथेनाइड की कहानी थी। अब मैं एक्टिनाइड की कहानियां सुनाता हूं। एक्टिनाइड में मेरे भाई देखना क्या लिखा है, थॉर के पापा ने यूं बोला, नेपाल में पुराने आम कम बिकेंगे, कैफे में ऐसे, कैफे में जाना ऐसे फरमाना, मैडम नूडल्स लाओ रे। मामला क्लियर है जी? यस सर। ये सबके सब क्या है, रेडियो एक्टिव हैं। अब देखो भैया ये क्या है, ये थॉर, थॉर ओडिन, ये सब की दुनिया में क्या है, सब कुछ रेडियो एक्टिव मटेरियल्स है, सब कुछ रेडियो एक्टिव मटेरियल्स है मेरे भाई। ये सब के सब क्या हैं, रेडियो एक्टिव मटेरियल्स हैं। देखो यार याद होना जरूरी है ना। यस, तो एक्टिनाइड्स कंप्लीटली क्या है, रेडियो एक्टिव हैं। अच्छा यस, मामला क्लियर है? इतनी बात दिख रही है क्या, समझ में बात आ रही है क्या, है ना? अब देखो ये दोनों क्या है, मेटल्स हैं। तो ये ऐसे मेटल्स हैं भैया जो क्या है, सिल्वरी वाइट दिखते हैं, ठीक है जी। मेटल्स का अक्सर क्या है, सिल्वरी वाइट दिखते हैं, तो वो इसलिए दोनों के मेटल होने की वजह से ये कहानियां हैं। दोनों क्या है, मेटल्स हैं। आपको बताया था ना कि एफ ब्लॉक वाले सारे लोग मेटल्स हैं।
ठीक है जी, तो ये चीज याद रहेगी। यस सर याद रहेगी, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। आप देख लीजिए भैया ये क्या है, मैंने बोला ये पूरा का पूरा रेडियो एक्टिव, पूरा का पूरा फैमिली ही रेडियो एक्टिव है मेरे भाई, पूरी की पूरी फैमिली। एक्टिनाइड क्या है, रेडियो एक्टिव है, ठीक। अच्छा लाइन में लिख दिया भैया, only promethium is radioactive in lanthanides, elements of F block are soft in nature and on exposed to air gets oxidized. Obvious सी बात है, ये अच्छे मेटल्स हैं यार, और मेटल्स क्या होते हैं, सॉफ्ट नेचर में होते हैं। आप क्या करते हो, चाकू से उसको कट कर सकते हो। सोडियम की कहानी पढ़ते वक्त आप समझते हो। अच्छा अब क्या बोला गया, अगर इनको ऑक्सीजन में रख दिया तो ये अपने रिस्पेक्टिव ऑक्साइड्स बना देंगे, इस वजह से ये बोला गया है कि ये क्या है, ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। और एक बात मैं यहीं क्लियर कर देता हूं, क्योंकि ये सब के सब मेटल्स हैं तो मेटल का जो जो करेक्टर है ना वो सब ये शो करते हैं। अब क्या करते हैं, शो करते हैं, ठीक है जी। तो मेटल के करेक्टर ये सारे लोग शो करेंगे, तो जो भी फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ते हो, डक्टाइल, सोनरस, ये सब के सब करेक्टर इनके अंदर देखने को मिलते हैं। मामला क्लियर है? यस। अगली चीज है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ये देखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर में आएगा मेरे भाई, पेपर में आएगा। ये क्या बोला जा रहा है ध्यान से सुन लें। एक तो आपको लैंथनम का आना चाहिए, ये सर हमने पढ़ा हुआ था। लैंथनम में क्या पढ़ा था बताओ, हमने पढ़ा था जेनॉन। इसके बाद क्या पढ़ा था बोलो, याद आ रहा किसी को? Five D one six S two, six S two five D one. Yes sir मामला ठीक है। लैंथनम के बाद कौन आता है भैया? सीरियम। अरे ये भूल गए क्या, लैंथनम का 57, इसका मेरे भैया 58 होता है। और सीरियम कहां पे प्रेजेंट है? सीरियम कहां पे प्रेजेंट है भैया? आपके फोर एफ सीरीज में प्रेजेंट है। कहां पे प्रेजेंट है? फोर एफ सीरीज में प्रेजेंट है। तो ये सीरियम आपका पहला एलिमेंट हो गया आपके फोर एफ सीरीज का। इतनी बात ठीक है? यस सर, ओके। यहां पे मैं लिख रहा हूं, लिख रहा हूं इसलिए क्योंकि वहां पे दिख नहीं रहा था, ठीक है जी। यहां पे लिखेंगे क्या? लिखेंगे जेनॉन। अगला क्या लिखेंगे बोलो? अरे अब क्या लिखा जाए सर, ये आपका सीरियम फोर एफ का है। अगर फोर एफ का है तो पहले ऊपर वाली चीज पूरा छाप लीजिए, पूरी की पूरी चीज छाप लीजिए सर, छाप दिया भैया। इसके बाद क्या लिखना है? फोर एफ, कितने इलेक्ट्रॉन? सिर्फ एक। इन दोनों में अंतर देख लो, इन दोनों में अंतर देखो, यहां तक की बात पुरानी छाप दी गई। अगला क्या है? ये हमारा सीरियम फोर एफ का पहला एलिमेंट है, इसलिए हमने लिख दिया फोर एफ वन। कितना आसान है। क्या आपको सीरियम समझ आया क्या इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन? मेरी समझ से कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। अब देखिए प्रोमीथियम पे आ जाते हैं, यहां पर आइए प्रोमीथियम पे आ जाते हैं। सीरियम के बाद आता है प्रोमीथियम। तो देखिएगा प्रोमीथियम की लाइन थोड़ी सी अलग है। प्रोमीथियम में आपको डी दिखाई नहीं देगा, देख लीजिए प्रोमीथियम में आपको कहीं भी डी दिखाई नहीं देगा। डी कहां कहां दिखाई देगा, चलो ऐसा करता हूं पहले वो पढ़ा देता हूं ताकि आपके दिमाग में वो लाइन टिक जाए। अगली लाइन क्या है कि देखो भैया अगला है गैडोलिनियम। क्या? गैडोलिनियम, जी डी। अगला आपको पढ़ना होता है गैडोलिनियम। गैडोलिनियम सातवें नंबर पर आता है। कहां पे आता है? सातवें नंबर पे। तो आप ये कहना कि देखो भाई जो पहले नंबर पर है, सातवें नंबर पर है और फोर्टीन्थ नंबर पर है, सिर्फ वहां पर फाइव डी वन होगा और फाइव डी वन होगा, बस इतनी सी बात। क्या पहला एलिमेंट मतलब सीरियम, दोबारा सुन लो, पहला एलिमेंट सीरियम, इसके अंदर फोर एफ दिखाई दे, सॉरी फाइव डी दिखाई देगा। सातवां एलिमेंट गैडोलिनियम, सातवां कौन है? गैडोलिनियम, तो गैडोलिनियम में भी फाइव डी वन दिखाई देगा और फोर्टीन एलिमेंट फाइव डी वन। याद करना भी आसान होता है कि देखो टोटल चौदह एलिमेंट है, पहला, सातवां और चौदह, मतलब शुरुआत और लास्ट और बीच वाला, वहां पे फाइव डी वन प्रेजेंट होता है। बोलो भाई ये लाइन समझ आई? पहला, सातवां और चौदहवां जो एलिमेंट होगा वहां पे आपको फोर डी वन दिखाई देगा फोर एफ सीरीज के अंदर। तो सीरियम में देखो four D sorry five D one दिखेगा, five D one, five D one दिखेगा, फाइव डी वन है सर। इसी तरीके से गैडोलिनियम सातवें नंबर पर आता है और अगर सातवें नंबर को आप देखो तो 58 से लेकर के सातवें नंबर पे कौन हो जाएगा? 64 आ जाएगा। कौन आ जाएगा? 64। तो क्या लिखोगे? यही लिख दोगे जेनॉन। फिर क्या लिखोगे? अरे सर सिक्स एस टू तो लिखा जाएगा, ठीक है। मैंने क्या बताया, गैडोलिनियम सातवें नंबर पर अगर है तो निश्चित रूप से वहां पर फाइव डी वन आएगा। क्या आएगा? फाइव डी वन। यहां तक की बात ठीक है, लेकिन सातवें नंबर पर होने की वजह से फोर एफ सेवन, देख लो फोर एफ सेवन लिखा जाएगा। क्या आपको गैडोलिनियम वाली बात समझ आई है? बोलो भाई, क्या आपको गैडोलिनियम वाली बात समझ आई है? यस। गैडोलिनियम के बाद लास्ट में देखो है, देखो लो ल्यूटेशियम, अगला है ल्यूटेशियम। 71 पर कौन प्रेजेंट है? ल्यूटेशियम। ये पेपर में आता है इसलिए मैं बार बार ध्यान दे कह रहा हूं कि याद करो, समझो मेरे साथ। ल्यूटेशियम, ल्यूटेशियम का कितना बताया गया? 71, 71 बताया गया। अब देखो जो फोर्टीन्थ एलिमेंट है उसमें क्या होगा? फाइव डी वन होगा, इसका मतलब सिक्स, सिक्स एस टू हो जाएगा, इसके बाद हो जाएगा फाइव डी वन, और फोर्टीन एलिमेंट होने, फोर्टीन्थ एलिमेंट होने की वजह से एफ के अंदर 14 लिखा जाएगा। देख लो एक बार, सबके सब लोग एक बार देख लो, सबके सब लोग देख लो मेरे भाई, इतनी बात समझ में आई। लैंथेनम में आपने देखा कि फोर एफ के इलेक्ट्रॉन नहीं, क्योंकि वो फोर एफ की बिरादरी का ही नहीं होता। सीरियम से शुरू होता, सीरियम पहला, ये सातवां, ये कौन सा है? चौदहवां। तो पहले वाले में फोर एफ वन, सातवें में फोर एस सेवन और फोर्टीन्थ में फोर एफ फोर्टीन लिखा जाएगा। इतनी बात क्लियर है? इतनी बात समझने में किसी को दिक्कत तो नहीं है? नहीं होनी चाहिए। अब एक चीज और है, इतनी बात आनी चाहिए। आप देख लो, एक चीज अगर समझना चाहते हो तो यहां से देखो, सीरियम के बाद अगर आप प्रोमीथियम पे आएंगे ना तो भैया एक बात ध्यान रखना, यहां पे आप कहीं पे फाइव डी वन नहीं लिख सकते तुम। फाइव डी वन केवल तीन जगह रहता है, सीरियम, गैडोलिनियम एंड ल्यूटेशियम। तो आप कहोगे देखो भाई यहां पे अगर आपके डी के अंदर इलेक्ट्रॉन वाले नहीं लिखने हैं तो यहां पे फोर एफ वन था तो अगला फोर एफ टू होता, फोर एफ टू होता, लेकिन क्योंकि यहाँ फाइव डी वन नहीं लिखना तो डी वन वाला भी फोर एफ के अंदर हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे फोर एफ थ्री है, फिर सिक्स एस टू है। क्या है? Four F three six S two. एक काम करना, ये तुम्हें मिलेगा वहां पे बैठ के इत्मीनान से एक बार देख लेना, ठीक है जी। आपको दिक्कत तो नहीं है। ये जेनॉन क्यों लिखा गया? अरे भैया लैंथेनम के जस्ट पहले कौन सा इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन आता है, वही तो यहां लिखा जाएगा, वही तो लिखा जाएगा ना भाई, वो तो जेनॉन है इसलिए लिख दिया। क्लियर है? ओके, इतनी बात समझ में आ गई। इसको एक बार कृपया घर पे जरूर देखें, मैं आपको अभी भी कह रहा हूं कृपया घर पे जरूर देखें। आपको जो पढ़ाया जा चुका है वो आपको पहले याद हो, क्या क्या, गैडोलिनियम, गैडोलिनियम याद हो और आपको ल्यूटेशियम याद हो, फिर आप घर पे बैठ के एक बार देखेंगे, विश्वास मानिए पूरा इनर्ट, पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है जी, ओके, आगे बढ़ जाते हैं। अब देखिए कौन से ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अक्सर यहाँ पे आपको पूरे लैंथेनाइड के प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट ही देखने को मिलते हैं। तो lanthanide generally show plus three oxidation state, याद रखेंगे। लैंथेनाइड पे क्या रहता है, हमेशा आपको प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट रहता है। ऐसा दिमाग में याद रखने का एक तरीका बता देता हूं। आप देखो कि ये किस फैमिली का है, ये ग्रुप नंबर थ्री का है। तो ग्रुप नंबर थ्री में स्कैंडियम आता है शुरुआत में, याद आ रहा है, स्कैंडियम, स्कैंडियम की फैमिली का है। तो पूरे के पूरे जो आपके लैंथेनम है, सीरियम है, गैडोलिनियम, ल्यूटेशियम, ये सबके सब लोग क्या कर चाहते हैं, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट बनाना चाहते हैं। इतनी बात ठीक है, इतनी बात ठीक है, यस। आगे बढ़ जाता हूं। ये क्वेश्चन करो सबके सब लोग, ये क्वेश्चन करो करो। क्या लिखा गया कि भैया डज नॉट फॉर्म MO2, कौन सा ऐसा है जो MO2 नहीं बना सकता, बताइए कौन सा ऐसा है जो MO2 बनाना पसंद नहीं करता। अब समझो MO2 बनाने का मतलब क्या होता है कि यहां पर मेटल पे प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट होगा। MO2 ऑक्सीजन का कितना होता है, माइनस टू, तो यहाँ पे प्लस फोर, कौन सा ऐसा है जो अपना प्लस फोर आसानी से बनाना नहीं चाहता, तो ये भैया जाकर के आप एक बार देख लेंगे। इससे रिलेटेड एक स्टेटमेंट आगे मैं करवाने वाला हूं, है ना, ये थोड़ा सा पहले आ चुका है, आप आएंगे तो आपको पता चलेगा अच्छा वाई बी इसका जवाब होने वाला है। आप क्या देखेंगे, इसका जवाब क्या होने वाला है, वाई बी होने वाला है। देखो जो यटरबियम है ना, वो या तो प्लस थ्री बनाता है या तो प्लस टू बनाता है। क्यों, क्यों बनाता है मेरे भाई? जो यटरबियम है, या आप जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ढंग से देखेंगे तब आपको समझ आएगा। ठीक है जी, मैंने क्या बोला कि आपको लिखना है जेनॉन, जेनॉन लिखने के बाद आप क्या लिखोगे, फोर एफ फोर्टीन, यहाँ पे फोर एफ फोर्टीन और सिक्स एस टू, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पे। वाई बी का क्या है मेरे भाई, देख लो सबके सब लोग देखो पहले वाई बी का, बाकी की बातें थोड़ी आगे की आएंगी, बहुत अच्छे तरीके से क्लियर किया जाएगा, लेकिन अभी इतना समझो। वाई बी का ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, तो वाई बी क्या होता है, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट आराम से बना लेता है। पता है क्यों? क्योंकि वो एस के दोनों इलेक्ट्रॉन आराम से निकाल ले जाएगा। जैसे ये निकालेगा तुरंत ये अपने आप को क्या बना देगा, देखो फुली फिल्ड बना देगा। सब लोग देखो, सब लोग लिखो क्या हो जाएगा, वाई बी टू प्लस बनते ही ये फुली फिल्ड हो जाएगा। फिर आगे फोर प्लस बनाना बहुत कठिन काम होगा, क्योंकि आपको क्या करना होगा, ये फुली फिल्ड को ब्रेक करना पड़ेगा वाई बी के फोर प्लस बनाने के लिए। टू प्लस तक तो आपने दो इलेक्ट्रॉन यहां से हटाए, लेकिन तीसरा इलेक्ट्रॉन हटाना थोड़ा कठिन पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये फोर एफ फोर्टीन है, इसका पेट भरा हुआ है, इसलिए वाई बी जो होगा वो बनाना नहीं चाहेगा। क्या नहीं बनाना चाहेगा, एम ओ टू बनाना नहीं चाहेगा।
इतनी बात समझ आई कि नहीं आई? पीछे से देख के भी बताया है, धीरे धीरे प्रैक्टिस से आएगा, है ना, एक बार में सीख नहीं जाओगे आप। अगला क्या है कि lanthanide that does not does not show plus four oxidation state. Plus four oxidation state कौन सा ऐसा जो नहीं शो करता ना, वो स्टेटमेंट मुझे शायद थोड़े पहले पढ़ानी चाहिए थी। यहाँ पे आपको ईयू मिल जाएगा, देखिए अभी याद नहीं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर आइए, यहाँ पर देखिए जो आपका यूरोपियम है, यूरोपियम में आप आएंगे तो आपको दिखेगा कि ये कौन से नंबर पे है मेरे भाई, सिक्स्थ नंबर पे, गैडोलिनियम के जस्ट पहले आता है, गैडोलिनियम के जस्ट पहले आता है, ठीक है जी, गैडोलिनियम के जस्ट पहले आता है। तो आप लिखेंगे यहाँ पर यूरोपियम, यहाँ पर लिख देंगे ये, तो अगला हो जाएगा four F seven six S two. अब बताइए कौन सा ऑक्सीडेशन स्टेट ये बनाना पसंद करेंगे? चलिए सबके सब लोग बताइए, सबके सब लोग बताइए कौन सा ऑक्सीडेशन स्टेट बनाना ये पसंद करेंगे। सर ये यहां से दोनों इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो निश्चित रूप से ये यहाँ पे जो आपका यूरोपियम है वो टू प्लस बनाना पसंद करेगा। क्यों? क्योंकि वहां पर टू प्लस बनाने के पास फोर एफ क्या हो गया, सेवन, सेवन का मतलब ये हाफ फिल्ड है। अरे बहुत आसान सी बात है ये, कहीं दिक्कत तो नहीं हो रही किसी को? अरे भैया देखो यार, सिंपल बताऊं, चलो बता ही देता हूं, इसी तरीके सीखो तुम लोग। सीरियम है, इसके बाद मैंने बोला गैडोलिनियम, गैडोलिनियम के बाद लास्ट में आता है ल्यूटेशियम। चलो सब लोग यहां ध्यान दो, इस पे थोड़ी देर बाद लौट जाएंगे। यहां देखो, चलो गैडोलिनियम के जस्ट पहले ईयू आता है, है ना, और एल यू के जस्ट पहले वाई बी आता है। ये बात याद है कि नहीं याद है? तो हम इसी तरीके से समझेंगे, याद करेंगे, ठीक है जी, है ना। तो हमने क्या बोला कि ये है आपका पहला, और इसको पेयर में याद रखो, गैडोलिनियम एंड यूरोपियम, ठीक है, यटरबियम एंड ल्यूटेशियम, इसके जस्ट पहले आता है। तो देखो भाई यहां वाले का तो आपको पता है, तो उसी से ऊपर वाले की अगर मैं बात करूं तो लास्ट में है ना, तो वो हो जाएगा फोर एफ फोर्टीन और ये लिखा जाता है six S two, four F fourteen and six S two. लेकिन ल्यूटेशियम का आप क्या लिखते थे, सब लोग बताइए क्या लिखते थे? लिखते थे फोर एस टू और अगले में लिख देते थे फाइव डी वन। तो एक इलेक्ट्रॉन नीचे है ना तो बढ़ाना पड़ता है। देखो कितनी सिमिलरिटी है, आराम से याद हो सकती है, आराम से याद हो सकती है कि ल्यूटेशियम में क्या था, फाइव डी वन आता है, लेकिन यहां पे तो फाइव डी वन नहीं आएगा ना, तो एक कम कर दो तो यही वाई बी का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। तो आप क्या कर रहे हो, ये याद करके ऊपर वाला अपने आप समझ जा रहे हो, ठीक। उसी तरीके से सीरियम आपको पता होता है, सीरियम अभी आपको बताया जा चुका है, ठीक है। अगला क्या है, गैडोलिनियम का आपको बताया गया कि यहाँ पे फोर एफ सेवन होगा, सिक्स एस टू होगा, फाइव डी वन होगा। इसके क्रम के चक्कर में मत पड़ना, ठीक। अब देखो क्या करना है, जो गैडोलिनियम के जस्ट ऊपर है क्या करना है, सिर्फ फाइव डी वन हटा दो, सिर्फ फाइव डी वन हटा दो। कितना आसान है ये, कितना आसान है ये मेरे भाई, दोनों को पेयर में याद रखना तो बहुत ही आसान होता है, है ना। तो आप बोलोगे कि वन, सेवन एंड फोर्टीन में क्या आएगा, फाइव डी वन आएगा। लेकिन अगर मैं सेवन के पहले की बात करूं तो वहां पे फाइव डी वन हटा दो तो लास्ट में क्या आ जाएगा, डी वन हटते ही आ जाएगा, इसी तरीके से आ जाएगा। तो क्या करना है, इस तरीके से रिलेट करते हुए याद करते जाना है, रिलेट करते हुए याद करते जाना है। तो ये आपका हो जाएगा ल्यूटेशियम। आपको आगे और पढ़ाया जाएगा, ऐसा मत सोचो कि यहीं तक कहानी खत्म हो गई। ठीक, ये आप देख लेंगे क्या लिखा है, गैडोलिनियम थ्री प्लस। चलिए बताइए, gadolinium plus three, gadolinium plus three, gadolinium का पहले बनाइए, अभी बताया गया गैडोलिनियम का क्या होता है सर, जेनॉन लिखेंगे, इसके बाद सिक्स एस टू लिखेंगे, इसके बाद फाइव डी वन लिखेंगे। आप बताओ क्या लिखे, अरे गैडोलिनियम कितने नंबर पे था, अरे सेवेंथ नंबर पे था। सारे लोग बताओ ना यार, सेवेंथ नंबर पे है। अगर सेवेंथ नंबर पर है तो फोर एफ सेवन लिख करके कहानी बंद की जा सकती है। तुरंत बोलना भैया गैडोलिनियम का ये सही है कि नहीं है? यस सर, मजा आ गया सर, एकदम सही है। अब गैडोलिनियम थ्री प्लस का मतलब फोर एस के सारे इलेक्ट्रॉन हटाओ, फाइव डी वन के ये भी इलेक्ट्रॉन हटाओ, तो लास्ट में केवल फोर एफ सेवन बचेगा, फोर एफ सेवन बचेगा। तो गैडोलिनियम थ्री प्लस में सिर्फ फोर एफ सेवन है। अगर फोर एफ सेवन है तो आपको एक बात पता है कि हमारे एफ सबसेल में कितने होते हैं भैया, सात। तो एक दो तीन चार पांच छह सात। तो आप, आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन थे, सात थे, सात अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे। तो गैडोलिनियम के पास सात अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद होते हैं। क्लियर है कि नहीं है? अरे बोल दो यार, अब तो बुद्धि खुल गई होगी। अगर सात अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं तो निश्चित रूप से कितने बोर मैग्नेटॉन आएगा? बोलो भाई, मैग्नेटिक मोमेंट कितना लिखा जाए सर? सेवन पॉइंट समथिंग होगा, वो मेरे को पता नहीं कितना होगा, बट सेवन पॉइंट समथिंग होगा, सेवन पॉइंट समथिंग बोर मैग्नेटॉन आएगा, सेवन पॉइंट समथिंग बोर मैग्नेटॉन आएगा। कितने लोगों को आ गया? वेरी वेरी गुड, बहुत सही, बहुत सही, मजा आ गया ना। तो क्वेश्चन ऐसे सॉल्व करना है, सिर्फ आपको वन सेवन एंड फोर्टीन याद होगा, उसके सहारे आपको पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन याद हो जाता है। इसके बाद तो आप माहिर हो जाते हो यार, अब फिर कुछ बचता ही नहीं है। आइए अगला सवाल देखते हैं। ये वैसे आपके लिए लेके आया हूं, आप खुद करेंगे, मैं आपको बस हल्का सा हिंट दूंगा। लिखा है बाईवैलेंट यूरोपियम, बाईवैलेंट यूरोपियम। वैसे मैं यार ये भी बता चुका हूं, हमने बताया था ना E U two plus, E U two plus, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कौन लिख पाएगा? अब इसके बाद है ट्राईवैलेंट सीरियम, ट्राईवैलेंट सीरियम का मतलब सीरियम पे थ्री प्लस, सीरियम पे थ्री प्लस। चलिए बताइए, सीरियम थ्री प्लस लिख ले जाएंगे, मेरी समझ से लिख ले जाना यार, क्या बताऊं अभी सब। फोर एफ क्या हो जाएगा? वन। ई यू किससे पहले आता है? गैडोलिनियम से जस्ट पहले आता है। तो दो इलेक्ट्रॉन अगर आपने हटा दिए तो वो कहां से हटेंगे? सिक्स एस से हटेंगे। क्या बचेगा? फोर एफ सेवन बचेगा। अभी बताया था, सवाल हमेशा एक्चुअली यहीं से पूछे जाते हैं।
वेरी वेरी गुड, बहुत सही जवाब। तो मैंने ये भी समझा दिया कैसे क्यों कै, याद करना है, क्या उसका तरीका है, है ना, दिमाग में कैसे सेट करना है, पेपर में कैसा पूछा जाता है। अब क्या चाहिए आपको ब्लॉक chemistry में मेरे भाई। आइए अगला देख लेते हैं। अगला सवाल है एटॉमिक रेडियस से रिलेटेड। बताइए, ये आपको पढ़ाया गया था कहां पे, जब मैंने पीरियोडिक टेबल पढ़ाया था कि जब हम सीरियम से लेकर के ल्यूटेशियम तक जाते हैं, ये कहां पे प्रेजेंट है। देखो लेफ्ट से आप राइट जा रहे हो, आप कर क्या रहे हो, आप यहां पे अगर लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो वहां पर क्या होगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा। और यहां तो बहुत ज्यादा बढ़ता है इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। क्यों? क्योंकि आप इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जब लिखते हो तो वहां पर फोर एफ प्रेजेंट होता है और फोर एफ का पुअर शील्डिंग होती है। ठीक है जी, तो होता क्या है, मान लो ये न्यूक्लियस है और आपका वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहां पे बैठा हुआ है, लेकिन बीच में कौन आ गया, फोर एफ आ गया। तो फोर एफ क्या करता है, वो बोलता है भैया ठीक है मैं आपको रोक नहीं रहा हूं, आप ऐसा करो जाओ इस इलेक्ट्रॉन को खींच के अपनी तरफ लेके आओ, अपनी तरफ खींच के लाओ। तो आप जब जब लेफ्ट से राइट जाएंगे तो number of proton in nucleus बढ़ता जाएगा और आपका इलेक्ट्रॉन फोर एफ में जाएगा। और फोर एफ में जाने का मतलब एक ऐसी जगह पर जाना जो कि शील्डिंग ही नहीं करता। जब इलेक्ट्रॉन तो बढ़ रहे हैं, प्रोटॉन भी बढ़ रहे हैं, लेकिन प्रोटॉन न्यूक्लियस में जाकर के न्यूक्लियस को मजबूत कर रहे हैं और इलेक्ट्रॉन क्या कर रहे हैं, रोक नहीं रहे हैं उस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को, क्योंकि वो फोर एफ के अंदर प्रेजेंट है, पुअर शील्डिंग है वहां पे। तो ये इलेक्ट्रॉन अंदर बहुत ज्यादा खिंच जाएगा तो रेडियस छोटी हो जाएगी और इसी छोटी हुई रेडियस को लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं? लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। मजा आया? गरीब शील्डिंग है, एकदम सही बात है। ठीक है जी, फटी पुरानी उसके पास क्या है, फटा पुराना पर्दा है फोर एफ, जिसके ऊपर इलेक्ट्रॉन रखोगे कोई दिक्कत नहीं। आप ऐसे समझोगे, देखो उसको ऐसे मैं समझाता हूं कि मान लो ये आपका न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस को एक टॉर्च मान लीजिए, ये टॉर्च है और आपका ये रहा फोर एफ, ये फटा पुराना पर्दा है, इसकी औकात रोकने की नहीं है। आपका इलेक्ट्रॉन यहां बैठा हुआ था किसी वैलेंस सेल में बैठा हुआ था, क्या किया, इस टॉर्च को आपने जलाया तो ये पर्दा उसको रोक नहीं रहा, अरे वो तो फटा हुआ था, रोशनी निकल करके बाहर आएगी इसके ऊपर। यहाँ रोशनी कौन है? अरे वो रोशनी नहीं जो आपकी चैट में है, वो इधर रोशनी क्या है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, जो कि न्यूक्लियस इस इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ लगा रहा है। I hope आपको समझ में आया होगा कि पुअर शील्डिंग की वजह से, फटे पुराने पर्दे की वजह से वो लाइट निकल के गई, मतलब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन निकल के गया और उस इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अंदर खींच करके लेके आ गया। समझ में बात आ गई होगी कि this decrease in radius is called as lanthanide contraction. अरे सिंपल सी बात है, ये क्या देख रहे हो, सीरियम से जैसे जैसे आप ल्यूटेशियम तक जाओगे क्या होगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा, पुअर एफ शील्डिंग की वजह से साइज बहुत तेजी से घटती हुई जाएगी। अगर तेजी से साइज घट रही है तो इसके एक, इसको एक स्पेशल नाम दिया गया, क्या दिया गया, कॉन्ट्रैक्शन। लेकिन कहां पे, लैंथेनाइड के अंदर ही तो हो रहा है, इसलिए नाम है लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन। क्या, लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन। आधा अधूरा एक्सप्लेन कर रहा हूं, अरे भाई इससे ज्यादा क्या एक्सप्लेनेशन लोगे तुम।
बहुत अच्छे से एक्सप्लेन, ये जो पढ़ा रहा हूं इसको मैं पीरियोडिक टेबल में बहुत टाइम दे करके एक्सप्लेन कर चुका हूं, तो सिर्फ रिमाइंड कराना है पहली बात तो, लेकिन एक्सप्लेनेशन टॉर्च वाली दे करके भी समझा दिया मेरे भाई, है ना। आइए देख लेते हैं, देख लो मेरे भाई यहाँ पे क्या देखने को मिलता है। यहाँ पे देखने को क्या मिल रहा है कि आप देख रहे हो एटॉमिक नंबर और आयनिक रेडियाई के बीच में अगर ग्राफ खींचा जाए तो यहाँ पर लैंथनम लिखा है, यहाँ लिखो ल्यूटेशियम लिखा है, सब पे थ्री प्लस, क्या हो रहा है नीचे की तरफ जा रहा है, मतलब एटॉमिक साइज लगातार यहाँ पे आपको घटती हुई नजर आ रही है। ओके, अगला, this decrease is due to poor shielding of f orbital electrons, ठीक है। ओके, ये कहानी छोड़ते हैं, अब समझते हैं कि लैंथेनाइड का जो कॉन्ट्रैक्शन है इसका इफेक्ट क्या होता है। इसके इफेक्ट के बारे में हमें कहां देखने को मिलता है, यहां पे देखना भैया, सब लोग देखना, पीरियड नंबर फोर फाइव सिक्स के अंदर लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन की थोड़ी फीलिंग आएगी, यहां पे समझना। स्कैंडियम, यट्रियम और कहां जा रहे हैं हम, यहां पर जा रहे हैं लैंथेनम में। अगर मैं एटॉमिक साइज की बात करूं तो दिमाग में ये लाइन डालो, एटॉमिक साइज। अगर मैं एटॉमिक साइज की बात करूं तो हम क्या कहते हैं, ऊपर से नीचे जाते हैं तो साइज बढ़ती है, ऊपर से नीचे जाते हैं साइज बढ़ती है, कोई समस्या कोई शक नहीं होना चाहिए। ऊपर से नीचे जाते हैं तो एटॉमिक साइज बढ़ती है, क्यों? क्योंकि नए सेल्स जुड़ते हैं। अब लेकिन यहाँ पर टाइटेनियम जर्कोनियम है तो ठीक है, ऊपर से नीचे जाते हैं बढ़ती है, लेकिन देखने को ये मिलता है कि जर्कोनियम और हाफनियम की साइज करीब करीब बराबर हो जाती है। जर्कोनियम और हाफनियम की जो साइज है वो करीब करीब बराबर हो जाती है। प्रश्न उठता है ये बराबर क्यों हो गई सर, बढ़ना चाहिए था ना एचएफ का। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ये जादू देखो यहाँ पे, जादू देखो यहाँ पे, यहाँ पे गैप देखो थर्टी नाइन एन कितना है देख लो भैया, अट्ठारह का गैप, लेकिन यहां देखो इसके जस्ट पड़ोसी में कितने का गैप, थर्टी टू का गैप। तो थर्टी टू का गैप क्यों आया, क्योंकि इनके बीच में कौन प्रेजेंट है, एल ए और एच एफ के बीच में फोर एफ सीरीज प्रेजेंट है। कौन प्रेजेंट है, फोर एफ सीरीज प्रेजेंट है। और आपको एक बात पता है कि जो हमारा फोर एफ सीरीज होता है वो यार क्या करता है, पुअर एफ सील्डिंग। अगर पुअर एफ सील्डिंग करेगा तो वहां पर होगी अच्छी खासी लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन। क्या होगा, lanthanide contraction, LC, lanthanide contraction. अगर लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन होगा तो देखो भैया हुआ क्या, एलए से तुम सीरियम तक गए थोड़ा सा घटा, सीरियम से तुम ल्यूटेशियम तक जा रहे हो ना तो फोर्टीन टाइम कम होता जा रहा है, कम होता जा रहा है, कम होता जा रहा है, और इतना कम होता गया कि एचएफ की जो साइज है वो सीधे जेडआर के बराबर हो गई, जबकि नीचे वाले का क्या है बोलो, पीरियड नंबर बड़ा है, जबकि सेल नंबर इसका बड़ा है, वैलेंस सेल नंबर बड़ा है। समझ आया क्या? यस सर समझ आया। इसका मतलब सर ये बराबर इसलिए हो रहे हैं क्योंकि वहां पर लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन है, क्योंकि वहां पर पुअर एफ सील्डिंग है। क्या है, पुअर एफ सील्डिंग है। ओके, सिमिलरली आपको यहां भी जवाब मार देना है, ये एकदम सही है, एकदम सही है मेरे भाई। तो कोई भी पेयर पेपर में पूछा जा सकता है, मैं आपको कह रहा हूं आपके पेपर में भी ये दिखाई देगा।
आपके पेपर में भी ये दिखाई देगा मेरे भाई, है ना। इसको आशीर्वाद समझो कि तुम्हें पता है पेपर में क्या आ रहा है, तुम्हें पता है कि पेपर में क्या आ रहा है मेरे भाई, क्या बोला जाएगा कि बताइए। ऐसे कोई सा भी पेयर ले लेगा। चलो मान लो मैंने ले लिया मॉलिब्डेनम एंड टंगस्टन, यहां पे बोल दिया कि भैया देखो इन दोनों की साइज बराबर आ रही है, क्यों? क्योंकि यहां पे लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन है, फोर एफ की पुअर शील्डिंग हो रही है, इस वजह से ऐसा हो रहा है। एक बार पेपर jee advanced पेपर पूछ रहा है भाई एजी और एयू के बारे में, इतना आसान, इतने आसान में उसने चार नंबर दिए थे। एजी और एयू की साइज बराबर क्यों है? रीजन है लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन का होना, पुअर एफ शील्डिंग का होना, सिंपल सी बात है। और ये पेपर में आया था, देख लो मेरे भाई। तो एटॉमिक रेडियस की ये कहानी समझ में आई। अब एक शानदार कॉन्सेप्ट सीखना है, वो क्या है? अक्सर आप इनमें कंफ्यूज रहते हैं, कितना सीखना है क्या सीखना है वो सुनना। जो आपकी एटॉमिक रेडियस है, हमें यह पढ़ना होता है कि जब हम स्कैंडियम से जिंक की तरफ बढ़ते हैं तो क्या होता है। अक्सर हमें यही लगेगा कि जिंक की तरफ जाएंगे तो क्या हो रहा है, लेफ्ट से राइट जा रहे हैं, एटॉमिक रेडियस घटनी चाहिए, लेकिन एक्चुअली ऐसा दिखाई नहीं देता हमेशा, यहाँ पे वेरिएशन दिखाई देता है। अब मैं आपसे एक चीज पूछता हूं, आपसे पूछता हूं, चलो बताओ, एटॉमिक रेडियस, एटॉमिक रेडियस किन बातों पर डिपेंड करती है? किन बातों पर डिपेंड करती है भैया? जितना ज्यादा, जितना ज्यादा न्यूक्लियस आपका पावरफुल होगा, जितना न्यूक्लियस पावरफुल होगा वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन को उतना ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से खींचेगा, और जितने फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से खींचेगा वो साइज उतनी छोटी हो जाएगी। इसका मतलब न्यूक्लियर चार्ज अगर बढ़ेगा तो एटॉमिक रेडियस क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। एटॉमिक रेडियस कम हो जाएगी, इसमें किसी को कोई शक और संदेह नहीं है। अब एक चीज और सुनना, एक चीज और सुनना, केवल यहां पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ही थोड़ी है, यहां पे देखो बीच में कौन है, यहां पे बीच में भैया इनर सेल्स भी मौजूद है, इनर सेल भी मौजूद हैं, और उन इनर सेल पर इलेक्ट्रॉन्स मौजूद है, और उन इनर सेल्स पर इलेक्ट्रॉन्स मौजूद है। अगर मैं ये कहूं, आपसे पूछता हूं कि क्या ये फैक्टर अभी डोमिनेंट भी हो सकता है? अरे सर हो सकता है। कौन सा फैक्टर वो तो बताओ पहले। देखो इनके इनके बीच में रिपल्सन होता है, इनके इनके बीच में रिपल्सन होता है, बहुत ज्यादा करीब नहीं आ सकते, अगर करीब आओगे तो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, उसको रिपेल करके दूर करने की कोशिश करेगा। इसका मतलब है कि भैया यहां पर इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन लग रहा है। अरे बोलो ना यार, अंदर अंदर के इलेक्ट्रॉन आपस में झगड़ा कर रहे हैं। अगर ये इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन अच्छा खासा हो गया तो बताइए एटॉमिक रेडियस बढ़ेगी या घटेगी? अगर इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन अच्छा खासा हो गया तो एटॉमिक रेडियस बढ़ जाएगी। अरे रिपल्सन जितना ज्यादा ये इलेक्ट्रॉन उतना दूर जाएगा, तो भैया जी आपके न्यूक्लियस एंड वैलेंस सेल के बीच की दूरी, अरे बोल दो ना यार, दूरी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। इसका मतलब एटॉमिक रेडियस बढ़ जाएगी। मामला क्लियर है क्या? तो यही दो फैक्टर है जो जिम्मेदार हैं। अच्छा, अब क्या करना है, मजाक करना सिखाऊंगा इसके बाद, सही बता रहा हूं, मजाक करना सिखाऊंगा। जिनसे आप आज तक डरते थे उनको मैं आपकी मोहब्बत बनाने वाला हूं, ठीक है जी।
ये क्या बात बोल रहे हो आप? निश्चित रूप से है ना, d and f block को आप शायद ही पढ़ना पसंद करते थे, लेकिन आज के बाद से आप पढ़ना पसंद करेंगे क्योंकि सारे सवाल आपसे बन रहे हैं और बनते रहेंगे। तो दो ही फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है। यस जनाब, अगला देखना, जब हम स्कैंडियम से क्रोमियम तक जाते हैं, मैं कुछ तुम्हें बताऊंगा, तुम मुझे कुछ बताओगे। अरे भैया वन वे नहीं चलेगा, टू वे चलेगा। क्या बोला मैंने? क्रोमियम तक अगर आप आए, स्कैंडियम, इसके बाद टाइटेनियम, फिर वैनेडियम, फिर क्रोमियम। अगर आप स्कैंडियम, टाइटेनियम, वैनेडियम, क्रोमियम तक आते हैं तो देखा यह जाता है कि एटॉमिक रेडियस घट रही है। ये देखा जाता है एटॉमिक रेडियस घट रही है। मैं आपसे पूछता हूं उसका रीजन क्या है? अरे उसका रीजन क्या है? समझदार बालक बताएगा, इन्हीं दो में से कुछ रीजन है। चलिए बताइए, चलिए तुरंत बताइए, बताओ भैया। रट्टा मारने वालों से जवाब नहीं पूछ रहा हूं मैं, उससे पूछ रहा हूं जो देख के समझ के बता सकता है कि अगर साइज घट रही है, अरे भैया साइज घट रही है तो न्यूक्लियर चार्ज ऑब्वियसली बढ़ रहा होगा, वही डोमिनेट करेगा। अरे दो फैक्टर हैं, दो में से जब कोई डोमिनेट कर जाएगा तो निश्चित रूप से उसी का इफेक्ट वहां पर लग जाएगा। तो आप बोलेंगे कि यहां पर न्यूक्लियर चार्ज डोमिनेट कर रहा है, इस वजह से साइज घटती हुई नजर आ रही है। और आप सभी के सवाल के जवाब देख करके बहुत मजा आया। एक नालायक ने गलत बताया, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन कह रहा है बढ़ेगा। अरे मेरे बुद्धू बालक, मैं खुद कह रहा हूं कि साइज घट रहा है, मैं खुद कह रहा हूं कि एटॉमिक रेडियस, एटॉमिक रेडियस मैं कह रहा हूं घट रहा है। अगर एटॉमिक रेडियस घट रहा है तो निश्चित रूप से क्या होगा, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा होगा। यस, वही डोमिनेट करेगा। अगला चीज सुने, अगर हम बात करें यहां पर एम एन टू निकल की, किसमें? एम एन टू निकल मतलब क्या है, मैग्नीज के बाद क्या आता है, आयरन कोबाल्ट निकल। तो मैग्नीज आयरन कोबाल्ट निकल में हम देखें तो हमें देखने को मिलता है कि इनकी साइज करीब करीब सेम होती है। क्या बोला मैंने? Mn, manganese, iron, cobalt, nickel, इनकी साइज करीब करीब सेम होती है। अब प्रश्न आता है कि यार ये साइज करीब करीब सेम क्यों होती होगी, साइज क्यों होती है सेम, उसका रीजन क्या दोगे? अरे भैया दो ही फैक्टर थे, अगर साइज सेम आ रही है इसका मतलब ये दोनों आपस में क्या होंगे, कंपनसेट कर रहे होंगे। न्यूक्लियर चार्ज और इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन करीब करीब बराबर होंगे, इसी वजह से यहां पर साइज क्या देखने को मिलता है, नियरली कांस्टेंट देखने को मिलता है। ओहो, ये मामला था जबरदस्त। तो क्या बोलोगे कि न्यूक्लियर चार्ज और इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन क्या होते हैं, करीब करीब सेम होते हैं इस केस में जब आप एमएन से निकल की तरफ जाते हो तो। क्लियर मामला? यस सर। अगली चीज पूछता हूं, कॉपर से जब जिंक की तरफ जाते हो तो देखने को मिलता है कि भैया साइज थोड़ी सी बढ़ गई है, स्लाइटली इंक्रीज।
साइज थोड़ी सी क्या हो गई है, बढ़ गई है। अगर साइज थोड़ी सी बढ़ गई है तो इसका रीजन क्या हो सकता है, क्या ये होगा? नहीं, साइज बढ़ने वाला रीजन कौन है भैया, ये है इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन। इसका मतलब यहां पर इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन डोमिनेट कर गया होगा। तो पहले साइज घटती है, फिर बराबर होती है, फिर थोड़ी सी बढ़ती है, तो उनके रीजंस ये होते हैं। और पेपर में सिर्फ ऐसे ही पूछे जाते हैं सवाल। आइए देखते हैं ग्राफ, आइए ग्राफ देखते हैं। इस ग्राफ में देखना, इस ग्राफ में देखना भैया, यहां पे क्या है, यहां पे आपको रेडियस दिखेगी, यहां पे आपको रेडियस पर नैनोमीटर करके है, रेडियस पर नैनोमीटर, ठीक है, नैनोमीटर में यहां पे लिखा गया है, ठीक। ये जो नीचे वाली लाइन है वो थ्री डी सीरीज की है, इसके ऊपर वाली लाइन फोर डी सीरीज की है, इससे ऊपर वाली लाइन फाइव डी सीरीज की। तो three D, four D and five D series, three D series, four D series and five D series. तो ये इनके लिए ग्राफ बना है। पहले क्या हुआ देखना भैया, यहां था स्कैंडियम, यहां था स्कैंडियम, फिर टाइटेनियम, फिर वैनेडियम और इसके बाद क्रोमियम। तो आप क्या देख रहे हो, स्कैंडियम से क्रोमियम तक जाने पर घटता है, क्रोमियम के बाद इसके बाद देखो क्या आ जाता है, एमएन। एमएन से आगे आप देखोगे निकल तक क्या हो जाएगा, एमएन, इसके बाद आयरन, इसके बाद कोबाल्ट और इसके बाद निकल। इस पे देखो करीब करीब साइज सेम है, लेकिन यहाँ पे कौन है भैया, कॉपर, और यहाँ पे कौन है ऊपर की तरफ, जिंक, ठीक। तो यहां पर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। क्लियर है मामला? यस सर। यहां पे देख लीजिए, जो ये इस कलर की लाइन है वो स्कैंडियम, टाइटेनियम, वैनेडियम, क्रोमियम है, ठीक है, थ्री डी सीरीज। अब ये इसके ऊपर four D series, four D series है ना, व्हाइट कलर वाली फोर डी सीरीज, और ये ऊपर जो उस कलर से है ये देखिएगा भैया, ये कौन सी हो जाएगी, यहाँ पे आप बोलोगे फाइव डी सीरीज, ठीक। और एक बात आपको नजर आ रही है क्या कि three D and sorry four D and five D series, क्या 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 four D and five D series की साइज करीब करीब सेम है, four D and five D series की साइज करीब करीब सेम है। देख लीजिए सबके सब लोग देखें कृपया, जो फोर डी सीरीज और फाइव डी सीरीज में देखो हर जगह आपको साइज क्या दिखेगी, सेम दिख रही है करीब करीब। इसका मतलब यह है कि हमने जो पीछे पढ़ा था लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन वो इधर भी नजर आ रहा है, ठीक। लेकिन अगर कोई पूछ ही ले कि भैया आप करीब करीब का क्या मतलब है, बड़ा कौन होगा, तो ऑब्वियसली देखो फाइव डी थोड़ा सा बड़ा होगा, देख लो फाइव डी थोड़ा सा बड़ा होगा विद रिस्पेक्ट टू फोर डी, लेकिन साइज करीब करीब ही होती। बोलो भाई याद क्या करना है, पीछे वाली बातें तो समझा रहा हूं मैं, ये जो समझाया था, ठीक। अगला देख लेते हैं, क्वेश्चन करिए, एटॉमिक रेडियस ऑफ एजी, चलो बताओ, चलो आंसर बताओ सब लोग, कोई जवाब दे पा रहा है भैया? क्या लिखा है, एजी का क्लोजेस्ट कौन होगा एटॉमिक रेडियस में, जवाब चाहिए भाई।
अब बताओ, ऐसे सवाल आते हैं पेपर में, पेपर में ऐसे सवाल आते हैं, क्या कर नहीं पाओगे? जरूर कर ले जाओगे, ठीक है। आपको करना क्या, मैं एक बार बता देता हूँ। जब मैं इसको पढ़ा लूँ तो इसको आप देखोगे एक, एक दो घंटे में ही मैं अपलोड करा दूंगा। इसके बाद आप इसे ही रिवीजन माने, नोट्स बनाने की खास ज़रूरत नहीं है। इतना गंदा नहीं लिखता मैं, पीपीटी पे बहुत खूबसूरत सा बना करके ले आता हूँ, बहुत टाइम लगा के लाता हूँ ताकि आप उसको सही तरीके से पचा सको। अभी आप एनसीईआरटी पढ़ने जाओगे, विश्वास मानो फ्रस्ट्रेशन आ जाएगी। रीज़न बताता हूँ, क्योंकि एनसीईआरटी एक निश्चित रूप से वाहियात बुक है, मैं अपनी तरफ से बोलता हूँ। पेपर में आता वहीं से है, लेकिन नालायकों ने कुछ समझाया ही नहीं है, एक भी चीज़ को समझाने की कोशिश भी नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ स्टेटमेंट दे करके खुश रहते हैं। समझ रहे हो ना बात को तुम? हाँ, तो यही जान लो कि यहाँ पे क्या करना है आपको, एक बार जिस तरीके से मैंने पढ़ाया है उसी तरीके से पढ़ना है, और हर क्वेश्चन जो क्लास में अभी तुमने किया उसको एक बार और देखना है। ये करने में ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटे लगने वाले हैं, बट कर लेना, चैप्टर स्ट्रांग हो जाएगा, प्रॉब्लम नहीं आने वाली, ये मैं कह सकता हूँ दावे के साथ। ठीक, आइए अगला देखते हैं। ये क्वेश्चन मेरी समझ से आप कर ले जाएंगे। लिखा सिमिलर एटॉमिक रेडियस, सर क्या बात कर रहे हो, मॉलिब्डेनम एंड टंगस्टन, जवाब मिल चुका, जवाब मिल चुका है, कोई ब्रेक नहीं है। याद रखें भैया, इनऑर्गेनिक chemistry में कोई ब्रेक की जरूरत नहीं है, इतना बड़ा लेक्चर नहीं है, चार घंटे का लेक्चर है, क्या ब्रेक लेना है, तुम चार घंटे नहीं बैठ सकते जीवन में। आइए बात करते हैं आयनाइजेशन एनर्जी में। आयनाइजेशन एनर्जी क्या है? एक न्यूट्रल एटम में से इलेक्ट्रॉन निकालने में जो मिनिमम एनर्जी लगती है उसी को हम आयनाइजेशन एनर्जी कहते हैं। अक्सर हमने लेफ्ट से जाते हुए पढ़ा हुआ है, क्या मिलती है, बढ़ता हुआ मिलता है, है ना। एक्चुअली ना आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर इतना ज़्यादा घिसा पिटा है, उल्टा सीधा हो जाता है कि फिर उसको पढ़ने का कोई खास फायदा नहीं होता, लेकिन थोड़ा सा पढ़ना होता है, सभी नहीं एकदम ही इग्नोर मार देना है, बताऊंगा कैसे। आइए पहले ये देखिए, सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी के बारे में पूछा गया क्रोमियम एंड मैग्नीज के। तो क्रोमियम को पहले फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी लगा करके क्या बना दीजिए, क्रोमियम प्लस बनाइए। फिर मैग्नीज को भी आप क्या बनाइए, मैग्नीज प्लस बना दीजिए। क्या करिए, मैग्नीज प्लस बनवा दीजिए। क्रोमियम में क्या रहा होगा, आप लिखोगे ये होगा फोर एस वन, इसके बाद होगा क्या भाई, four S one three D five, ये क्या हो जाएगा मेरे भाई, four S two three D five होगा क्या सर, होगा। इनमें ज्यादा किसका होगा तब तक तुम जवाब भी बताया करो साथ साथ में, ठीक है। यहां पे बताओ, एक इलेक्ट्रॉन निकालोगे कहां से जाएगा, एस से, तो बचा क्या थ्री डी फाइव। यहां से कहोगे तो क्या बचेगा, four S one three D five. अब बताइए मेरे को इलेक्ट्रॉन निकलवाना है, ये तो अभी फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी हुई।
फर्स्ट। सेकंड तो अब आएगा, सेकंड तो अब आएगा मेरे भैया, सेकंड आयनाइजेशन एनर्जी, तब जाकर के ये क्रोमियम प्लस टू बनेगा। बताइए आसानी से किसको आयनाइज कर सकते हो? बोलो भैया आसानी से कौन आयनाइज होगा? भैया ये तो आयनाइज नहीं होगा क्योंकि ये हाफ फील्ड है, हाफ फील्ड है तो इसका आयनाइजेशन कठिन है, तो सेकंड टाइम आयनाइज करना कठिन है, इसका मतलब सेकंड आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होगी क्रोमियम के विद रिस्पेक्ट टू एमएन के। अरे जवाब सही है क्या? बहुत सही, बहुत सारे लोगों ने सही जवाब बताया, आनंद आया कुछ। यहां पर देखेंगे सबके सब बताएंगे, लिखा है the third ionization enthalpy is minimum, is minimum for, सबसे कम आयनाइजेशन एंथैल्पी किसकी आएगी? थर्ड वाली। वैसे तुम देख कर ये जवाब मार सकते हो, इतनी इसको प्रैक्टिस कर लो, देखते जवाब आ जाए। सर आप जवाब रट के आए हो क्या? नहीं नालायक, वो देख के कैसे समझते हैं वो मैं बताने जा रहा हूं। देखना यह है four S two three D six होता है क्या? यस सर। अब देखो कैसे समझ में आता है, जो आपका थर्ड वाला है, थर्ड वाले में होगा क्या? देखो एफ ई से एफ ई प्लस बनेंगे, एफ ई प्लस से एफ ई टू प्लस बनाएंगे, एफ ई टू प्लस के बाद जब आप एफ ई थ्री प्लस बनाएंगे तब हमें कहानी देखनी है। तो देखो भैया ध्यान से, आपको समझ आ गया होगा यार, दो यहां से निकालोगे तो क्या हो जाएगा सेकंड। थर्ड में आप क्या करते हो, थर्ड में आप क्या करते हो कि जो थ्री डी, यहां पर मैं लिख दूं, यहां पर मैं लिख दूं four S one three D six, यहां पर क्या लिखोगे, एस हटा दो, केवल बचेगा थ्री डी सिक्स। अब देखो भैया थ्री डी सिक्स से जब तुम आओगे किसमें, एफ ई थ्री प्लस बनाने, मतलब थ्री डी फाइव बनाने, तो भैया थ्री डी फाइव बनना आसानी से पसंद करेगा। अरे थ्री डी फाइव आसानी से बनना पसंद करेगा ना भाई, क्योंकि ये कौन है, अरे ये स्टेबल है, तो ये आसानी से बनेगा, ये आसानी से बनना चाहेगा क्योंकि आप स्टेबल चीज बना रहे हो, इसका मतलब ये काम आसानी से होगा। अगर आसानी से होगा तो निश्चित अब दे पाओ, ये बोलो दे पाओगे क्या? अरे एमएन, एमएन का मिनिमम कैसे होगा? एमएन तो भैया सबसे ज्यादा हो जाएगा नालायकों, मैक्सिमम नहीं मिनिमम लिखा है, एमएन का तो सबसे ज्यादा होगा थर्ड। ओ भाई साहब दिमाग मत बेचा करो, बहुत महंगी चीज होती है नालायक, बहुत महंगी चीज है भाई। एक एक चीज लिख के बताना पड़ेगा अब तुम्हें। बताओ, मुझे लगा था कि हमारे ये समझदार बालक हैं जिनको हम पढ़ाने आए हैं। ये देखो, ये देखो एम एन टू प्लस में अगर ये हो गया तो अब इलेक्ट्रॉन निकाल करके तभी तो तुम एम एन प्लस थ्री जाओगे भैया, तो थर्ड आयोनाइजेशन एनर्जी मैक्सिमम होगी। तो इसी बात कर रहे हो भैया, ये अगर स्टेबल है तो भैया थर्ड आयोनाइजेशन एनर्जी जो तुम अप्लाई करने वाले हो वो बहुत ज्यादा होगी, क्योंकि आप स्टेबल को तोड़ रहे हो। लेकिन यहां तुम स्टेबल बना रहे हो तो वो बनना पसंद करेगा, कम एनर्जी में ही बन जाएगा। मामला ठीक है जी। अबे पूरा धुआं ढा रखा है तुमने, ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही, डी भी सही, किसी को समझ नहीं आ रहा है कि आयरन सही है।
किसी को भी समझ नहीं आ रहा है कि आयरन सही है, क्यों? अरे सेकंड में अगर ये है तो थर्ड वाला हाफ फील्ड ये बनना पसंद करेगा नालायक, और ये तो टूटना ही नहीं चाहेगा। हे भगवान, हे भगवान, इनऑर्गेनिक की आत्मा कांप जाएगी ऐसे पढ़ोगे तो। क्या लिखा है? Effect of lanthanide contraction on ionization energy, ये सीख लो। चलो पेपर में आएगा, ये पेपर में आ रहा है भाई ये। देखो भैया हमने पढ़ा था क्या, साइज फोर डी और फाइव डी सीरीज की क्या होती है, साइज करीब करीब सेम होती है। अगर आयनाइजेशन एनर्जी की बात करें तो देखो भैया फोर डी सीरीज और फाइव डी सीरीज में नंबर ऑफ प्रोटॉन कहां पे ज्यादा है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कहां पर ज्यादा है? अरे सिंपल सी बात है कि फाइव डी में ज्यादा है। फोर डी और फाइव डी की बात करें तो नंबर ऑफ प्रोटॉन तो नीचे की तरफ ज्यादा होगा, लेकिन साइज तुम कह रहे हो सेम है। अच्छा साइज सेम है फोर डी और थ्री, फाइव डी की, लेकिन नंबर ऑफ प्रोटॉन फाइव डी में ज्यादा है। इसका मतलब फाइव डी की जो सीरीज है ना, वहां पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन पर लगने वाला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज्यादा होगा, इस वजह से वहां पर फाइव डी के केस में आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा देखने को मिलती है जनरली। क्या जनरली? ये लिखते ही टीचर बच जाता है, बच्चा फंस जाता है। जनरली लिखते ही बच्चा फंसेगा, टीचर बचेगा। बताऊंगा यार, इतना ज्यादा एब्सर्ड चीजें नहीं आती पेपर में, समझाऊंगा। बस आपको ये पता होना चाहिए कि जनरली फोर डी सीरीज का आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होता है with respect to four D series के, इवन that three D से भी ज्यादा होता है, इवन that three D से भी ज्यादा होता है। तो मैं आपको बता दूं फाइव डी का सबसे ज्यादा, फिर होता है बीच में भैया कौन, बीच में कौन होता है थ्री डी, बीच में कौन होता है थ्री डी। थोड़ा सा पासा उल्टा पड़ जाता है मेरे भाई, थ्री डी इसके बाद हो जाता है फोर डी से। तो ये किसका ऑर्डर है? आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर है। जनरली ये चीज देखने को मिलती है। सवाल आता है क्यों, रीजन वही चिपकाना है, पुरानी बातें हैं ये, पुरानी बातें हैं ये। क्या बोलोगे कि देखो भैया यहां पे अगर मैं आयनाइजेशन एनर्जी की बात करूं, यहां पर मैं अगर आयनाइजेशन एनर्जी की बात करूं तो ऊपर से नीचे जाने पर आयनाइजेशन एनर्जी घटती है, तो इसका मतलब ये होगा, एकदम सही है। यहां पर आयनाइजेशन एनर्जी घटती है, लेकिन लैंथेनम के बाद एक जादू होता है, लैंथेनम के बाद एक जादू है जिसका नाम है लैंथेनाइड। लैंथेनाइड इसके बाद ही प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो जब तक लैंथेनम नहीं आया तब तक देखो मामला ठीक है, ऊपर से नीचे जा रहे हैं। यहां पर भी ऊपर से नीचे जाने पर कम होगा, लेकिन यहां पर पासा उल्टा पड़ जाएगा, नीचे वाले का ज्यादा हो गया। क्यों? क्योंकि इन दोनों की साइज क्या बताई गई थी, सेम सेम बताई गई, लेकिन एचएफ के अंदर 72 प्रोटॉन्स हैं और जेडआर के अंदर सिर्फ 40 प्रोटॉन है। तो ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कहां मिलेगा? अरे साइज तो सेम है ना, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन यहां ज्यादा है। अगर नंबर ऑफ प्रोटॉन यहां ज्यादा है और उसके सामने क्या है, फोर एफ सीरीज पड़ी हुई है, मतलब आपके इलेक्ट्रॉन 14 इलेक्ट्रॉन फोर एफ ऑर्बिटल के अंदर हैं, तो वहां पर क्या होगा, पुअर एफ शील्डिंग की वजह से ये जो न्यूक्लियस होगा बहुत ही पावरफुल होगा, वो वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन पर बहुत अच्छी होल्डिंग रखेगा, तो ज्यादा से ज्यादा एनर्जी दे करके वो इलेक्ट्रॉन हमें निकालना पड़ेगा। क्या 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 निकालना पड़ेगा? इसका मतलब एच एफ के केस में ज्यादा ही आएगा। सत्य है, परम सत्य है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। अगली चीज सुनना, मैं आपसे सवाल पूछता हूं, चलिए बताइए, जेड एन सी डी और H G, Z N C D H G में आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर बताइए। चलिए बताइए, बताओ भैया क्या होगा Z N C D H G में आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर बताइए कृपया। ठीक है जी, ये तो अगल बगल के हिसाब से आप देखो तो यहां दोनों में कोई दिक्कत नहीं है, नीचे जाने पर क्या होती है, घटती है। लेकिन यहां देखो ये फोर डी सीरीज का, ये फाइव डी सीरीज का, तो फाइव डी सीरीज वाले का ज्यादा होगा। और इवन that आपको क्या सिखाया गया, सही से पढ़ो तो ये है फोर डी सीरीज का सबसे ज्यादा एच जी, इसके बाद कौन आएगा थ्री डी, ठीक है जी, इसके बाद आएगा थ्री डी, इसके बाद आएगा सी डी। समझे, समझ गए क्या? रीजन ये है, तरीका ये है। ये क्या बताया सर आपने? अरे इसका मतलब होता है इन दोनों में ज्यादा किसका, इसका, इन दोनों में ज्यादा किसका, इसका, बस इसका मतलब सिर्फ इतना है। लेकिन एक्चुअली देखोगे डेटा वाइज तो ये देखने को मिलता है। इसको याद करने का एक तरीका बताऊं, याद करने का एक तरीका बताऊं, अक्सर मैं इसको सही के निशान से पढ़ाता हूं। सही का निशान कहाँ मिलता है भैया? देखो है ना, एक ब्रांड है जो ऐसा कुछ साइन बनाती है, देख लो भैया समझा दे रहा हूं। यहां पे कौन है? आयनाइजेशन एनर्जी। यहां पे कौन है? आयनाइजेशन एनर्जी। थोड़ा वक्त लग जाए, लगने दो, अगर तुम्हें सीखना है तो निश्चित रूप से वक्त देना पड़ेगा, और कोई तरीका नहीं है। तो ये है थ्री डी, अगला है ये फोर डी, अगला पॉइंट है ये फाइव डी सीरीज। समझ आया क्या? तो थ्री डी वाला देखो यहाँ है, फाइव डी ऊपर, थ्री डी फिर आता है फोर डी। तो इस तरीके से याद रख पाएंगे, ठीक है जी, याद रहेगा। जनरली क्वेश्चन इसी पर आधारित आते हैं, है ना, जो इस ट्रेंड को फॉलो नहीं करते अक्सर वहां पे क्वेश्चन नहीं बनाए जाते, अक्सर वहां पे क्वेश्चन नहीं बनाए जाते। अब तो हां बोल लो यार, अब आगे बढ़ जाता हूं। अगली चीज, अगली चीज, अब एक बात बताओ, ये लाइन सच लिखी है क्या? Zinc, cadmium, Hg have very high ionization energy due to their fully filled electronic configuration. Obviously, यहां पर आपको देखने को क्या मिलता है कि यहां पर आप देखते हो कि थ्री डी टेन, यहां पे क्या रहता है four S two, four S two three D ten, यहां पे five S two four D ten, यहां पर six S two five D ten, सब भरे पड़े हैं। तो निश्चित रूप से वहां से निकालना कठिन कठिन, इसका मतलब आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होगा। मामला सही लिखा गया है, सर्वसत्य है, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट सीखा आपने, मजा आना चाहिए। नालायकों अगर नहीं कर पाए, गलती करके आए, बहुत मार खाओगे, है ना, जब मुलाकात होगी। यहाँ पे क्या लिखा है, फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी किसकी ज्यादा है बताइए? फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी किसके लिए पूछा जा रहा है? अरे बड़ा आसान दे दिया क्वेश्चन, देखो कितना मजाक बना दिया है। अरे जिंक का आपको पता होता है, जिंक आपको पता होता है कि सबसे ज्यादा रखेगा, क्यों? क्योंकि फुली फिल्ड है इस वजह से, और एक ही ऑप्शन बनाया जिसमें जिंक सबसे हाई है। वाह वाह, क्या मजाक किया तुम्हारे साथ।
बोलो भाई, बोलो भाई, मामला ठीक है, मामला ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई है? यस, आगे बढ़ जाते हैं। अगली चीज क्या है? Melting point and boiling point. Paper में आएगा, पेपर में आएगा, क्या होगा, पूछा जाएगा बॉइलिंग पॉइंट। देखिए बात समझो, अगर हमारे पास मेटल्स हैं तो उनके, उनको हमें क्या कराना, मेल्ट कराना है। वो क्या है, सॉलिडिफाइड है। मान लीजिए एच जी को छोड़ देते हैं, है ना, अपने एच जी मतलब क्या होता है, पारा, पारा मतलब जानते हो मरकरी, ठीक है, उसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं क्योंकि वो तो हमारे रूम टेम्परेचर पर भी लिक्विड के फॉर्म में रहता है। मैं बात कर रहा हूँ बाकी और मेटल्स की। जो और मेटल्स हैं वहाँ पे क्या होता है, मेटालिक क्लस्टर है। मेटालिक क्लस्टर में क्या होता है, ऐसे मेटल्स लगे होते हैं और देखिएगा यहाँ पे मेटल्स होंगे, मेटल्स के एक्चुअली सरफेस टच होते हैं एक दूसरे से, मान लीजिए सरफेस टच कर रहे हैं, ठीक, और बीच बीच में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं, है ना। तो इसको बोलते हैं एक इलेक्ट्रॉन सी मॉडल करके है। क्या, electron sea model, electron sea मतलब समुद्र, इलेक्ट्रॉन सी मॉडल जो ये कहता है कि जो आपके मेटल्स हैं वो उनके जो कर्नल्स हैं, मतलब कि उनके आ, आप ऐसे समझो कि बाहरी इलेक्ट्रॉन को छोड़ के जो पार्ट बचता है उसको बोलते हैं। तो उनको वो कह रहे हैं कि ऐसे ही जमे होते हैं और किनारे किनारे जो वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो थोड़ा लूजली बाउंड होते हैं अपने न्यूक्लियस से, तो वो थोड़ा सा फ्री होते हैं। अगर वो फ्री होते हैं तो वो इस तरीके से घूमते रहते हैं, ठीक है, तब जाकर के मेटालिक क्लस्टर क्रिएट होता है। अब कोई मेटल ज्यादा मजबूत तब माना जाएगा जब इनके बीच में खूब सारे इलेक्ट्रॉन घूमेंगे और यहां पर इस तरीके से अरेंजमेंट होगा उनके मेटल्स के एटम का, ठीक। अब बोला क्या जाता है कि यहाँ पर मेटालिक मेटालिक बॉन्डिंग ज्यादा है, यहाँ पे क्या है, मेटालिक बॉन्डिंग ज्यादा, और मेटालिक बॉन्डिंग ज्यादा होने का चांस कब होगा बताओ, मेटालिक बॉन्डिंग के ज्यादा होने का चांस कब होगा, जब एक पड़ोसी के पास क्या हो, अगल बगल के पास नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स क्या हो, ज्यादा हो। जब जितने ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो उनका दूसरे के साथ पेयर करने का चांस बना रहेगा, तो वहां पर क्या होगा, रिश्तेदारी होगी, तो वहां पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बना रहेगा, आप ऐसे समझ, तो वहां पर मेटालिक बॉन्डिंग ज्यादा बोली जाती है। क्या होती है, मेटालिक बॉन्डिंग का ज्यादा बोली जाती है। आइए यहाँ पे देख लेते हैं, आइए यहाँ पे देख लेते हैं मेरे भाई, ठीक है। क्या बताया, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स जितना ज्यादा होगा, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा होगा तो मेटालिक बॉन्डिंग ज्यादा होगी, अगर मेटालिक बॉन्डिंग ज्यादा होगी तो melting point and boiling point भी ज्यादा देखने को मिलता है। दोबारा सुन लो, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स अगर मेटल्स के अंदर ज्यादा प्रेजेंट हैं तो भैया वहां पे मेटालिक बॉन्डिंग ज्यादा होगी, इलेक्ट्रॉन्स एक मतलब एक एटम है उसके पास जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो क्या करेंगे, बगल वाले इलेक्ट्रॉन्स के साथ पेयर करने की कोशिश करेंगे, तो वहां पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा। अगर वहां पर फिर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा तो उसके लिए बोला जाएगा मेटालिक बॉन्डिंग अच्छी है, अगर मेटालिक बॉन्डिंग अच्छी है तो बोला जाएगा melting point and boiling point अच्छा होगा। मामला ठीक है क्या? यस सर, समझ आ गया। अगला देख लेते हैं, देख लो। अच्छा जी, यहाँ पे एक चीज देखना, आपको ये समझाना है कि भैया देखो हमारे पास स्कैंडियम, टाइटेनियम, वेनेडियम, अगला क्या है क्रोमियम, फिर क्या आता है मैग्नीज, फिर है हमारा भैया आयरन, आयरन के बाद कौन है कोबाल्ट, के बाद कौन आता है निकल, इसके बाद आएगा कॉपर, और यहाँ पर आएगा मेरे भैया, ठीक है जी। चलिए सबके अंदर के नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बताइए, number of unpaired electrons, number of unpaired electrons एक तरफ से बताना शुरू करो, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स बताना शुरू करो। आप कहोगे भैया देखो यहाँ पे थ्री डी वन होता है, four S two three D one, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। टाइटेनियम की अगर बात करूं तो बताइए, टाइटेनियम की अगर मैं बात करूं तो बोला जाएगा यहाँ पे दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्योंकि डी टू होगा, यहाँ पर डी थ्री होगा तो तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। सर यहाँ पर डी फोर होगा क्या? नहीं भैया, यहाँ पे सावधानी की जरूरत है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर electronic configuration four S one three D five होता है। तो बताइए कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हुए? अरे ये भी अनपेयर्ड है, पांच के पांच ये भी अनपेयर्ड है, इसका मतलब टोटल छह अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हो गए। टोटल क्या हो गए? छह अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। तो क्रोमियम के अंदर छह अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिलेंगे। समझ गए बात? समझ गए बात? क्यों क्यों भैया यहां पर सिक्स अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स क्यों हैं? तो लिख देना कि वहां पर क्योंकि four S one three D five electronic configuration है, तो यहां पर सिक्स हो जाएगा। तो देखो भैया क्या देख रहे हो आप कि भैया वन टू सिक्स हो गया डायरेक्टली। इसके बाद एम एन में बात करूं, एम एन में बोलोगे थ्री डी फाइव होता है तो पांच हो जाएगा, अगला थ्री डी सिक्स होगा तो एक पेयर हो जाएगा, चार बचेगा। फिर क्या हो जाएगा भैया, यहाँ पे तीन बचेगा, यहाँ पे दो बचेगा, यहाँ पे एक, और जिंक में आपको जीरो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स मिल रहे हैं। तो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स के हिसाब से मैंने ये अरेंज कर दिया। अब आप बता दीजिए कि किसका मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा है और किसका सबसे कम। चलिए बताइए सबसे ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट किसका होगा? अरे सर क्रोमियम में देखिए छह अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब इनका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा है। क्यों? क्योंकि क्रोमियम के केस में मेटालिक बॉन्डिंग बहुत ही अच्छी मिलती है, इस वजह से आप बोलेंगे कि क्रोमियम के अंदर मेटालिक बॉन्डिंग ज्यादा है तो मेल्टिंग पॉइंट भी ज्यादा होगा। देख लीजिए, पढ़ लीजिए क्या लिखा है, chromium has highest melting point among the three D series. तो बुद्धि शायद खुल गई होगी और आपको समझ में भी आ रहा होगा। यस, अगला, अगला देख, देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है कि involvement of greater number of electrons from n minus one d in addition to the N S electron in their inter atomic metallic bonding, है ना। मतलब क्या है कि आपके पास मेटालिक बॉन्डिंग क्या हो रही है, जो हमारे मेटल के एटम्स हैं उनके बीच में जो मेटालिक बॉन्डिंग है वो किस बातों पर डिपेंड कर रही है, किस बातों पर डिपेंड कर रही है कि फोर एस के अंदर कितने अनपेयर्ड हैं और थ्री डी के अंदर कितने अनपेयर्ड हैं, इन दोनों को मिला करके बोला जा रहा है। तो यही लिखा है involvement of greater number of electrons from n minus one d मतलब three D in addition to, in addition to four S, ठीक है जी। यस, तो यहां दोनों के अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आप चेक करते हैं, ठीक है जी। मामला समझ में आ चुका है। अगली लाइन देखें, because of stronger inter atomic bonding, दो एटम्स के बीच में अच्छी बॉन्डिंग होने की वजह से transition elements have high melting point and boiling point. ये जनरल बात है, बाकी मेटल से आप कंसिडर करेंगे तो ये चीज देखने को मिलेगा, क्योंकि बाकी मेटल्स में एक दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, लेकिन यहां पर क्या देख रहे हो आप, पांच छह सात, सॉरी पांच छह और चार जैसे नंबर्स आ रहे हैं अनपेयर्ड के लिए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स के लिए, तो निश्चित रूप से मेटालिक बॉन्डिंग यहाँ पे बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत जिंदाबाद होगी।
इतनी बात समझ आ गई है? यस सर, मजा आ गया। अब पढ़िए, ये देखिए, which group element has the highest melting point. चलिए बताइए, अभी तो बताया था सर क्रोमियम होगा, सर क्रोमियम, लेकिन वो क्रोमियम नहीं पूछ रहा, वो पूछ रहा है कि वो क्रोमियम किस ग्रुप का है। वो पूछ रहा है क्रोमियम किस ग्रुप का है। बताइए, आपको आता है? कौन बताएगा भाई किस ग्रुप का होता है क्रोमियम? नंबर बता सकता है कोई? नंबर बता सकता है क्या कोई? आप क्या बोलोगे? ग्रुप नंबर थ्री, फिर आएगा ग्रुप नंबर फोर, फिर आएगा फाइव और ग्रुप नंबर सिक्स। ये ऐसे होता ना, स्कैंडियम, टाइटेनियम, वैनेडियम, इसके बाद क्रोमियम। तो क्रोमियम होगा ग्रुप नंबर सिक्स का, क्रोमियम होगा ग्रुप नंबर सिक्स का। जवाब दिया क्या किसी ने? अरे फोर लिखा है किसी ने, नहीं सिक्स, बहुत सही बहुत सही। क्या बोला जाएगा? सिक्स। तो अब जवाब आ चुका है, पेपर में आएगा भाई ये जान लो, ग्रुप नंबर सिक्स। अब एक चीज देखो, थ्री डी सीरीज में हमारा क्रोमियम, फोर डी सीरीज में मॉलिब्डेनम, अगला है टंगस्टन, फाइव डी सीरीज से टंगस्टन। ये अपनी अपनी फैमिली के क्या है, सबसे ज्यादा इज्जतदार लोग हैं in case of melting point. इनका मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा आता है, ठीक है। तो पूरे ग्रुप सिक्स का आप बोलोगे मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है अपने रिस्पेक्टिव पीरियड के अंदर अगर चेक किया जाए तो, अपने रिस्पेक्टिव सीरीज के अंदर अगर वो चेक करें तो। मामला ठीक है, यस। और एक बात और देखो, अगर मैं आपसे पूछूं कि ऊपर से नीचे जाने पर बताइए मेल्टिंग पॉइंट बढ़ेगा या घटेगा, तो आप कहेंगे कि आप पहले बताइए कि यहां पर मेटालिक बॉन्डिंग बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। तो देखो भैया, मेटालिक बॉन्डिंग क्या होती है, बढ़ती है। ऊपर से नीचे जाते हैं तो आप क्या बोलते हैं, ऊपर से नीचे जाते हैं तो वहां पे मेटालिक बॉन्डिंग बढ़ती है। याद कर लो इस पॉइंट को, ठीक है। तो मेटालिक बॉन्डिंग अगर बढ़ती है तो निश्चित रूप से मेल्टिंग पॉइंट भी यहां पे बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो सबसे ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट किसका नजर आएगा, डब्ल्यू का नजर आएगा। सबसे ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट किसका नजर आएगा, डब्ल्यू का। और इसीलिए आप देखोगे जो टंगस्टन के वायर्स यूज होते हैं, आपका आपके घर में बल्ब होगा, बल्ब में जो वायर जो जलता हुआ दिखता ना, जिसे चमक निकलती है, वो क्या होता है, टंगस्टन का वायर होता है। क्योंकि वो क्या होता है, जल्दी मेल्ट नहीं होता, तो बहुत हाई मेल्टिंग पॉइंट होने की वजह से वो वहां पे यूज किया जाता है आपके बल्ब के अंदर। तो यहां पर यह चीज लिख दी गई कि due to high melting point tungsten W is used in bulb filament. Bulb के फिलामेंट में यूज किया जाता है ये। क्लियर है, याद रहेगा। इस चीज से इस पॉइंट को याद रखना बड़ा आसान हो जाता है, भूलते नहीं है फिर आप। अच्छा जी याद हो गया। ये ग्राफ देखिए, कुछ ज्यादा याद नहीं करना, इनमें कोई याद नहीं करेगा, नहीं भाई ऐसे देखने के लिए फैशन में लगाया है बस मैंने, ताकि आप ऐसा समझे मैं एनसीईआरटी भी पढ़ा लेता हूं। यहां देखो नालायक ये नहीं है, सुनना मैंने क्या बोला, क्रोमियम का मेल्टिंग पॉइंट कम है, इसके बाद आएगा मॉलिब्डेनम का, इसके बाद टंगस्टन का। आप देख रहे हो कि क्या हो रहा है, आपको दिख रहा है यहाँ पर मेल्टिंग पॉइंट बढ़ता हुआ। सब सब मेल्टिंग पॉइंट किसका ज्यादा है देख लो, मेल्टिंग पॉइंट किसका ज़्यादा देख लो, है ना। ओके, तो अपनी फैमिली में यही लोग राजा होते हैं, सबसे ऊपर मेल्टिंग पॉइंट इनका है। लेकिन अगर मैं थ्री डी सीरीज की बात करूं, सिर्फ मैं थ्री डी सीरीज पर आपका ध्यान खींचना चाहूंगा, क्या है वो? जब आप टाइटेनियम वेनेडियम से क्रोमियम की तरफ जा रहे थे तो क्या हो रहा है, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे हैं। तो जब नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे तो निश्चित रूप से मेल्टिंग पॉइंट भी बढ़ेगा। लेकिन क्रोमियम का अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सिक्स, मैग्नीज के अंदर फाइव, इसलिए देखो ड्रॉप देखने को मिला, इसीलिए हमें यहाँ पे ड्रॉप देखने को मिलता है। आगे देखो, यहाँ आयरन, कोबाल्ट, निकल और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपका कॉपर। तो यहाँ पे आप क्या देखते हो, यहाँ पे ड्रॉप देखने को मिलता है क्योंकि नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन लगातार घटते जा रहे हैं। बात समझ में आई क्या? यस सर। अरे क्रोमियम ही तो ऊपर है, अरे अपनी थ्री डी सीरीज में क्रोमियम ऊपर होगा ना। अब यहां पूछ रहे हो क्या? यहां इसलिए क्योंकि जो हमारा टंगस्टन है ना, वहां पे मेटालिक बॉन्डिंग बहुत अच्छी है विद रिस्पेक्ट टू क्रोमियम के भी। अगर क्रोमियम से अच्छी मेटालिक बॉन्डिंग यहां पर हो गई तो आप यहां पे निश्चित रूप से ये कहने वाले हैं कि वहां पे मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा हो गई। तो यही रीजन है, समझ में बात आ गई होगी। अब मैं आगे बढ़ जाता हूं। अगली चीज सुनना, एक चीज यहां पे लिखी गई है, सब लोग ध्यान दें, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, मेटलर्जी में हम यूज करते हैं। As M N and Z N has stable configuration. आपको पहले समझा देता हूं ना, स्टेटमेंट बाद में लेके आता हूं। देखो भैया, जो आपका एम एन है, जो आपका जेड एन है, एम एन आपको पता है कि यहां पर हाफ फिल्ड रहता है, यहां पर मामला हाफ फिल्ड है, और जेड एन का आपको पता है कि ये फुली फिल्ड है, ये क्या है, फुली फिल्ड है। इतने में किसी को कोई शक तो नहीं है? नहीं है सर। यहां पे आपको थ्री डी फाइव देखने को मिलता है, यहां पे आपको थ्री डी टेन देखने को मिलता है। अब यार अगर एक हाफ फिल्ड और फुली फिल्ड है, सोच के देखो, अगर मैं एम एन के क्लस्टर्स की बात करूं तो मान लीजिए एक मैंगनीज है, उसके आसपास बहुत सारे मैंगनीज है, लेकिन एक मैंगनीज दूसरे मैंगनीज से ज्यादा बातचीत नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि वो स्टेबल है, तो अपने इलेक्ट्रॉन को दे करके वो सी में, मतलब समुद्र में वो घुमाना नहीं चाहेगा। वो क्या चाहेगा, मेरे इलेक्ट्रॉन मेरे पास पड़े रहे, मैं दूसरे से ज्यादा इंटरेक्ट नहीं करूंगा। अगर मैं दूसरे से ज्यादा इंटरेक्ट नहीं करूंगा, इसका मतलब एमएन अच्छी बैक, अच्छी जो है बॉन्डिंग नहीं कर पाएगा। ठीक है जी, अच्छी बॉन्डिंग नहीं कर पाएगा। तो आप क्या बोलोगे? आप ये बोलोगे कि जो हमारा एमएन है, ध्यान दें, जो आपका ये है, ये लोग हैं, यहां पर अच्छी मेटालिक बॉन्डिंग नहीं होती, यहां पर मेटालिक बॉन्डिंग बहुत ही घटिया लेवल की है, बहुत ही घटिया लेवल की मेटालिक बॉन्डिंग होती है, क्योंकि एक जिंक, एक जिंक जो होगा वो दूसरे जिंक के साथ ज्यादा इंटरेक्ट नहीं करेगा, क्योंकि ये अपने में स्टेबल है, और एक स्टेबल एटम दूसरे एटम से क्यों ही बातचीत करेगा, क्यों इंटरेक्शन शो करेगा, नहीं करेगा, क्योंकि वो फुली फिल्ड था। अगर ऐसा है तो मेटालिक बॉन्डिंग बहुत ही कमजोर, अगर मेटालिक बॉन्डिंग बहुत ही कमजोर तो निश्चित रूप से इनका मेल्टिंग पॉइंट भी बहुत ही कम आएगा। इसीलिए आप देखेंगे यहाँ पे जिंक बहुत नीचे आएगा, और एमएन को देखो, एमएन को देखो, ड्रॉप देख रहे हो, ये देख रहे हो ड्रॉप आराम से नीचे की तरफ जा रहा है। मामला समझ में आया? तो एमएन और जेडन के केस में मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम क्यों मिलता है, उसका रीजन है कि वो अपने आप में स्टेबल है, तो दूसरे से इंटरेक्ट नहीं करते, दूसरे से इंटरेक्ट नहीं करते, तो अच्छी मेटालिक बॉन्डिंग नहीं होती। अगर अच्छी मेटालिक बॉन्डिंग नहीं होती तो आप यहां पे कह सकते हैं कि भैया वहां पे मेल्टिंग पॉइंट कम होगा। तो ये लाइन आप पढ़ लीजिए।
इतनी बात समझ में आई क्या? मेरी समझ से किसी को दिक्कत नहीं होनी। और यही वो वजह है जहां पे आप ये देखते हैं कि भैया जो Z N C D H G Z N C D H G है, इन एक्चुअली तीनों का आपको कम मेल्टिंग पॉइंट मिलेगा। इन तीनों का मेल्टिंग पॉइंट मेरे भैया बहुत कम मिलेगा। और आपको एच जी के बारे में तो पता ही है कि हमारा एच जी तो रूम टेम्परेचर 25 डिग्री पर वो मेल्ट हुआ रहता है। ठीक है जी, समझ में आ गया। तो आप थोड़ा प्रैक्टिकल भी देखते रहे और ये एस्पेक्ट भी आपको आगे होंगे। आइए नजर मारते हैं थोड़ा हीट ऑफ एटमाइजेशन पे। नाम में मतलब छुपा दिया कि हमारे पास अगर मेटल का क्लस्टर प्रेजेंट है तो उस मेटल की लैटिस को तोड़ दें और तोड़ करके एटम को अलग-अलग कर दें तो हम इसको हीट ऑफ एटमाइजेशन कहते हैं। जितनी एनर्जी हमने यूज करी होती है इस प्रोसेस के लिए। मतलब क्या था समझना ध्यान से, मतलब कुछ इस तरीके का है। देखिए भाई, तब तक ये पढ़िए आप। हमारे पास क्या है, ये मेटालिक क्लस्टर है, ये हमारा मेटालिक क्लस्टर है, हमने ऐसे मान लीजिए बना दिया ना, रिप्रेजेंटेशन है ये, ये हमारा मेटालिक क्लस्टर है। अगर मान लीजिए ये मेटालिक क्लस्टर, ये मेटालिक लैटिस मैंने वन मोल एटम्स का लिया है, वन मोल एटम्स का मैंने क्या किया हुआ है, मेटल का लैटिस लिया हुआ है, और इसके ऊपर हम क्या कर रहे हैं, एनर्जी अप्लाई कर रहे हैं बाहर से। हम क्या कर रहे हैं, बाहर से एनर्जी अप्लाई कर रहे हैं, तब जाकर के ये एटम्स अलग-अलग हो पाते हैं, तब ये एटम्स एक दूसरे से दूर जा पाते हैं। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं एटमाइजेशन करना, इसको खंड विखंड करना, इनके एटम्स को अलग-अलग करना, और इस प्रोसेस में जो एनर्जी यूज होती है उसको हीट ऑफ एटमाइजेशन बोला जाता है। तो हीट ऑफ एटमाइजेशन क्या है? The energy required to break one mole of metal lattice into the neutral metal ion, neutral metal atom is known as heat of atomization. Very very simple. अच्छा जी, अब एक बात पूछो, आपसे पूछता हूं, जिसका, जिसके अंदर मेटालिक बॉन्डिंग अच्छी होगी, उनके एटम्स अच्छे तरीके से जुड़े होंगे, तो उनको अलग-अलग करने के लिए हमें बाहर से ज्यादा हीट ऑफ एटमाइजेशन देना पड़ता है। मामला क्लियर है क्या? Yes sir. अब एक बात बताओ, इसका मतलब आप सर ये कह रहे हो कि जिस भी क्लस्टर के लिए मेटालिक बॉन्डिंग, एमबी मतलब मेटालिक बॉन्डिंग अच्छी होगी, वहां पे मेटालिक बॉन्डिंग, पहली बात तो ऐसे लिखते हैं, मेटालिक बॉन्डिंग के बजाय लिखूं नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, यहां पे आ जाएगा, देख लीजिए, number of, number of unpaired electron अगर आपके मेटल के अंदर ज्यादा है तो मेटालिक क्या होगा, बॉन्डिंग अच्छी होगी। अगर मेटालिक बॉन्डिंग अच्छी है तो ज्यादा एनर्जी दे करके तोड़ना पड़ेगा, मतलब कि हीट ऑफ एटमाइजेशन भी यहाँ पे ज्यादा देखने को मिलता है। मामला क्लियर है? Yes sir. अब आप कहोगे भैया होना तो क्रोमियम का ही चाहिए हीट ऑफ एटमाइजेशन ज्यादा, आप एकदम सत्य हो, लेकिन डेटा कुछ और कहता है। डेटा कहता है कि वैनेडियम का ज्यादा देखने को मिलता है। ठीक है, इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, इसको एक्सप्लेनेशन नहीं, इसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, आप ऐसे समझ लीजिए। ठीक है जी, तो आप इस बात को यहां पर रट्टा मारेंगे कि vanadium has highest heat of atomization among the three D series.
ठीक है जी, बस यही एक दिक्कत आ जाती है वैनेडियम, है ना, क्रोमियम की जगह पे यहाँ पे वैनेडियम चिपकाना बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन हीट ऑफ एटमाइजेशन के केस में मामला क्लियर है। लेकिन बाकी में चीज चलेगा, जैसे स्कैंडियम से टाइटेनियम, टाइटेनियम से वैनेडियम, तो यहाँ पर क्या होगा, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ता हुआ जा रहा है, इसका मतलब हीट ऑफ एटमाइजेशन बढ़ता जाएगा। तो अगर कोई पूछ ले स्कैंडियम और टाइटेनियम में ज़्यादा किसका, तो कहना टाइटेनियम का ज़्यादा होगा, क्योंकि टाइटेनियम में नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होंगे with respect to scandium. Vanadium का तो सबसे ज़्यादा होगा, है ना, वैनेडियम तो थोड़ा सा कम किसका हो जाएगा, क्रोमियम का। फिर बाकी में भी टेंडेंसी फॉलो होगी, बस इतनी छोटी सी बात यहाँ पे आ जाएगी। क्लियर है? बोलो भाई, इतनी बात समझ में आई है क्या? यस सर। अगला देखें, ये लिखा रहता है कि M N Z N has low enthalpy of atomization. अब फिर वही सवाल आ गया, बताइए, चलिए इसका जवाब कौन देगा? इसका जवाब कौन देगा कि एम एन और जेड एन का जो एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन है वो बहुत कम होता है। एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन जो होता है वो बहुत ही कम होता है, ऐसा क्यों? एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन बहुत ही कम होता है क्यों? क्योंकि एम एन और जेड एन के केस में आपको स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मिलता है, स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मिलता है। अगर स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा तो निश्चित रूप से एक एमएन दूसरे एटम के साथ ज़्यादा जुड़ा नहीं होगा, तो कम एनर्जी देने पर ही वो टूट जाएगा, टूट जाएगा तो एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन क्या बोला जाएगा, किसके लिए कम देखने को मिलेगा। सिंपल है, पहले से पढ़ चुके हैं। अगला देखिए, हीट ऑफ एटमाइजेशन की अगर हम बात करें तो three D, four D and five D series में फाइव डी सीरीज का जो हीट ऑफ एटमाइजेशन है वो हमें ज्यादा देखने को मिलता है। कोई रीजन बताएगा? अरे कोई है जो रीजन बता सकता है? तो आप कहेंगे फाइव डी सीरीज में भैया देखो मेटालिक बॉन्डिंग होती है अच्छी। अगर मेटालिक बॉन्डिंग अच्छी है फाइव डी सीरीज में, यहां पे क्या लिखा है सीरीज, ऑर्बिटल मत समझ जाना, ठीक है, three D series, four D series and five D series, तो जो फाइव डी सीरीज है वहां पे मेटालिक बॉन्डिंग अच्छी है, इसीलिए वहां पर हीट ऑफ एटमाइजेशन ज्यादा देखने को मिलता है। कोई सख्त समस्या परेशानी किसी को तो नहीं है? किसी को सख्त समस्या और परेशानी तो नहीं है? नहीं होनी चाहिए। शायद क्लियर है? यस सर। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट पॉइंट, ये क्वेश्चन करिए, चलिए क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए। क्या लिखा है कि लोवेस्ट एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन, बताइए लोवेस्ट एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन यहां पे किसका देखने को मिलता है? चलिए बताइए, जवाब आ चुका होगा दिमाग में। भैया अभी तो आपने बताया था कि M N and Z N इन दोनों का हीट ऑफ एटमाइजेशन या एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन बहुत ही कम होता है, ठीक है जी। तो आप बोलेंगे जवाब के तौर पे, है ना, डी। जवाब के तौर पे आप क्या बोलेंगे? डी बोलेंगे, ठीक है। देख लो कितना आसान हो गया, कॉन्सेप्चुअल अप्रोच लाते ही मजा आ जाता है। अगली चीज, बहुत ज्यादा सवाल पूछा जा रहा है इंटरस्टिशियल कंपाउंड से, नाम में मतलब निकालिए। इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स, ऐसे कंपाउंड्स जहां पे आप क्या कर रहे हो, लेयर्स के बीच में घुस जा रहे हो। मान लो एक मेटालिक क्लस्टर पहले से था, है ना। मान लो ये क्या है, टी आई टाइटेनियम है, टी आई टाइटेनियम है। बहुत सारे टाइटेनियम्स ने मिल करके अपना क्लस्टर क्रिएट किया है, बहुत सारे टाइटेनियम्स ने मिल करके क्लस्टर क्रिएट किया है। तो एक लेयर मान लो ये है, दूसरी लेयर ये है, और इसके बीच में छोटे छोटे एटम्स जो होते हैं वो घुस जाएं। जैसे कि मान लीजिए कार्बन घुस जाए, इनके बीच में क्या घुस जाए, कार्बन घुस जाए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, टाइटेनियम कार्बाइड। क्या हो गया, टाइटेनियम कार्बाइड। तो इस तरीके से जो छोटे छोटे एटम्स होते हैं अगर वो इन तरीके से मेटल के क्लस्टर के अंदर इंटर कर जाते हैं, बीच में घुस जाते हैं, तो उसको बोला जाता है इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स। क्या बोलते हैं इसको, इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स बोलते हैं। मामला क्लियर है? अब तक कोई समस्या कोई परेशानी किसी को नहीं है, ये बस अगर अभी तक नहीं हुई तब तो हो ही नहीं है। देखो भैया पढ़ो क्या लिखा है, पढ़ो भाई सब लोग पढ़ेंगे। लिखा है व्हेन स्मॉल, कौन कौन से atoms, hydrogen, carbon, nitrogen are trapped inside the crystal lattice of the metal is, तो उसको क्या कहा जाता है, इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स कहा जाता है। किसी को कोई समस्या कोई परेशानी तो नहीं है? किसी को कोई समस्या कोई परेशानी तो नहीं है? सर नहीं है। तो स्मॉल एटम्स अगर ये फंस गए कहां पर भैया, मेटालिक क्लस्टर के अंदर, तो ये चीज देखने को आपको मिलती है। मामला क्लियर है? यस सर। किसी को दिक्कत तो नहीं है ना मेरे भाई? हाँ नहीं होनी चाहिए, याद रखना कौन कौन से हाइड्रोजन कार्बन नाइट्रोजन रहते हैं। अब देखो अगला पढ़ना, they are usually non stoichiometric. Obviously तुम जो है क्या कर रहे हो, दूसरे के घर में चोरी कर रहे हो, तो उसके घर में जाकर के इज्जत से तो नहीं बैठ सकते, तुम्हें चोरी करके थोड़ी देर में निकलना पड़ेगा, है ना, मतलब डिस्टर्ब करोगे सिस्टम को। तो जो स्टॉकमेट्री मेंटेन थी मेटल की वो डिस्टर्ब हो गई। वहां पे आप क्या करते हो, जो ये छोटे छोटे एटम्स लाके अगर रखते हो तो वहां पर स्टॉकमेट्री मेंटेन नहीं रहती, वो नॉन स्टॉकमेट्रिक हो जाता है। ठीक है जी, नॉन स्टॉकमेट्रिक तो समझते होंगे, है ना। जैसे मान लीजिए NaCl है, तो मान लो कि पाँच NaCl है तो पाँच पाँच Na है तो पाँच Cl भी है, लेकिन वहां पे बीच में कोई और घुस गया तो वो उनकी स्टॉकमेट्री क्या हो जाएगी, अब डिफरेंट हो जाएगी। अगला क्या है, are neither typically ionic nor covalent. ठीक है जी, तो जो पहले जैसे मान लीजिए क्या हुआ करता था, आयनिक हुआ करता था या कोई पहले से कोवलेंट हुआ करता था, लेकिन अगर आपके आ, उन क्लस्टर्स के बीच में, उन लैटिसेस के बीच में छोटे लोग घुस गए तो वहां पे वो क्या हो जाएंगे, ना तो वो आयनिक रहेंगे कंप्लीटली, ना तो वो कंप्लीटली कोवलेंट रहेंगे। तो मतलब एक तरीके से कहो दोनों रहेंगे, और नाइदर टिपिकली आयनिक और कोवलेंट। देख लो इतनी बात ठीक हो गई क्या, इतनी बात समझ में आ गई होगी शायद, कोई दिक्कत तो नहीं है। अगला देख लो, एग्जाम्पल के तौर पे देखो लिखा क्या है, टाइटेनियम, टाइटेनियम के साथ कार्बन है, है ना, कार्बन है, Mn के साथ नाइट्रोजन है, Mn4N। रट्टा नहीं मारना, रट्टा नहीं मारना, देखना है सिर्फ, लाइनें ये समझनी है कि वो नॉन स्टॉकमेट्रिक है, ये शब्द इंपॉर्टेंट है, कि वो नॉन स्टॉकियोमेट्रिक हो जाएगा और वो ना तो आयनिक रह जाएगा ना तो कोवेलेंट। ये बात जाननी है, ये दोनों लाइनें दिमाग में होनी चाहिए, ये बहुत रटने की जरूरत नहीं है। एफ ई थ्री एच, फिर क्या लिखा है कि एक वैनेडियम के साथ हाइड्रोजन कितना है, अगर मान लो वैनेडियम हंड्रेड परसेंट है तो यहाँ पर देख लीजिए कितना परसेंट आएगा, जीरो पॉइंट फाइव वन, छप्पन परसेंट हाइड्रोजन है। सिमिलरली टाइटेनियम के साथ हाइड्रोजन देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो नॉन स्टॉकियोमेट्रिक ही तो है ये, अगर ये वन है तो ये वन पॉइंट सेवन है, अगर वैनेडियम वन है तो हाइड्रोजन केवल जीरो पॉइंट फाइव सेवन है, तो ये नॉन स्टॉकियोमेट्रिक बोला जा रहा है। ये एग्जांपल समझ में आया होगा, किसी को दिक्कत तो नहीं है, नहीं होना चाहिए। अगला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ज्वाला ओपी लिख देता हूँ भाई, ज्वाला ओपी लिख देता हूँ। बहुत सवाल पूछा जा रहा है, बहुत सवाल पूछा जा रहा है भैया, बहुत ज़्यादा सवाल पूछा जा रहा है। क्या पूछा जा रहा है कि भैया देख लो, ध्यान से देखो, जो हमारे इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स होते हैं उनका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है, किसके रिस्पेक्ट में, higher than those of the pure metals. मतलब क्या है, मतलब ये है अगर मैं अगर मैं मेल्टिंग पॉइंट की बात करूं किसके किसके बीच में, किसके किसके बीच में, टाइटेनियम का जो मेटालिक क्लस्टर है अपना और टाइटेनियम कार्बाइड का क्लस्टर, तो आप देखते हैं कि जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो किसका ज़्यादा हो गया, टाइटेनियम कार्बाइड का, टाइटेनियम कार्बाइड का, क्योंकि जो मेटल्स के बीच में थोड़ी मोड़ी भी जगह बची थी उसको जाकर के भैया कार्बन ने भर दी और अब उसको मेल्ट कराना कठिन हो जाएगा। तो ये है कहने का मतलब कि जो जो आपका इंटरस्टिशियल कंपाउंड होता है उसकी मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा निकल के आती है विद रिस्पेक्ट टू उसके ही मेटालिक क्लस्टर से, उसके ही मेटालिक क्लस्टर से। दिमाग में गया क्या? यस सर। अगली line, they have very, they are very hard, है ना। तो वो कह रहे हैं कि ये जो है भैया बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाते हैं। जैसे टाइटेनियम, टाइटेनियम अगर कार्बाइड की बात करें तो ये क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा, वेरी हार्ड। और इसकी हार्डनेस देखो कहाँ तक पहुंच रही है, लेवल देख रहे हो क्या लिखा है कि some borides approach diamond in, अगर मान लो कि बोरॉन प्रेजेंट, जैसे छोटे छोटे एटम्स में बोरॉन भी हो सकता है, तो वो लिखा है some borides approach diamond in hardness. तो अगर कोई मेटल है उसके साथ कुछ बोरॉन्स प्रेजेंट है तो उनकी जो हार्डनेस है वो इतनी हो जाती है करीब करीब डायमंड के बराबर पहुंच जाती है, करीब करीब डायमंड पहुंच जाती है। अरे ये देख लो पहले, बहुत जरूरी है। अगला क्या है, दे रिटेन मेटालिक कंडक्टिविटी। ध्यान से ये लाइन पूछा गया है, दे रिटेन मेटालिक कंडक्टिविटी। वो कहना चाह रहे हैं कि आपने कार्बन भले डाल दिया, इसका मतलब ये नहीं कि अब वो मेटालिक नहीं रहा, अभी भी वो मेटालिक रहेगा, ठीक है जी। तो ये क्या है कि वो अपनी मेटालिक कंडक्टिविटी को अभी भी रखते हैं। करंट पास करोगे, अब क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स के थ्रू करंट वो पास कर देंगे आज भी, ठीक। अगला क्या है, दे आर केमिकली इनर्ट, वो केमिकली इनर्ट हो जाते हैं, है ना। तो टाइटेनियम सी क्या हो जाएगा आपका, ये कार्बाइड इनर्ट हो जाएगा, केमिकली इनर्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन करो, सारे लोग ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे। अभी पढ़ाया मैंने, क्या लिखा है, स्टेटमेंट्स को इनकरेक्ट बताते हुए जवाब पूछा गया है अबाउट द इंटरस्टिशियल कंपाउंड। पहला ही लिखा हुआ है दे आर केमिकली रिएक्टिव, अरे बाप रे यही गलत है।
यही तो लाइन गलत है। वो केमिकली क्या हो जाते हैं, सुनो सुनो सुनो, वो केमिकली मैंने बताया था इनर्ट हो जाते हैं, ये कह रहे हैं रिएक्टिव है। बाकी बातें देखो, जो इंटरस्टिशियल कंपाउंड होते हैं बहुत हार्ड होते हैं, इंटरस्टिशियल कंपाउंड के अंदर मेटालिक कंडक्टिविटी होती है, जो इंटरस्टिशियल कंपाउंड होते हैं वो हाई मेल्टिंग पॉइंट्स रखते हैं। तीनों लाइन सही है, बट ये फालतू चीज थी, इसका मतलब है कि ए यहाँ पे सही जवाब होगा। ए जो है सही जवाब होगा, क्यों? क्योंकि ये इनकरेक्ट है। ठीक है जी, देख लो ये क्या है, इनकरेक्ट है। इनकरेक्ट पूछा गया था, कुछ लोग करेक्ट के हिसाब से जवाब बता रहे हैं, नालायक को तीनों करेक्ट है इसमें। ठीक, अगला देख लेते हैं। अगला है कैटालिटिक एक्टिविटी। देखो अक्सर आपने अक्सर आपने इनके मेटल्स को, जैसे निकल वाला मैंने बताया था, निकल, पैलेडियम, प्लैटिनम, ये सब आपको अक्सर आपका ये कॉपर, अक्सर आपको ना ये एज ए कैटलिस्ट दिखाई देते हैं। तो सवाल आता है कि एज ए कैटलिस्ट क्यों दिखाई देते हैं, इनके अंदर कौन कौन से करेक्टर हैं जो कि उनको कैटलिस्ट बना देते हैं, बस उनके बारे में जानना है। दैट्स इट, इतनी कहानी है। ठीक है, आइए मैं समझाता हूं। Factors responsible for the catalytic activity of the transition metal. बाकी तो नहीं करते एक्टिविटी, लेकिन ये करते हैं। क्यों करते हैं, रीजन समझिए। पहला है लार्ज सरफेस एरिया, यहां पर आपको सरफेस एरिया क्या मिलती है, बड़ी मिलती है। ठीक है, किसके किसमें ट्रांजिशन। अरे सिंपल बात बताऊं यार, एक कैटलिस्ट को क्या क्या चाहिए होता है वो सारा इधर छाप दो, वही जवाब मिल जाएगा, है ना। अगर कैटलिस्ट का सरफेस एरिया बड़ा होगा तो निश्चित रूप से रिएक्शन की रेट ज्यादा होगी, तो ये फायदेमंद चीज है। तो बस ये छाप दिया लार्ज सरफेस एरिया। दूसरा देखो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट। यार ऐसा कोई कैटलिस्ट, ध्यान सुनना, जैसे मान लो आयरन टू प्लस, मैं कह रहा हूं मान लो ये क्या है, किसी रिएक्शन में जाता है, ठीक है, रिएक्शन में जाता है किसी चीज से खुद को रिएक्शन करवा करके एफ ई टू प्लस बना, एफ ई थ्री प्लस बना देता है। ठीक, अभी वो रिएक्शन में इन्वॉल्व तो हो गया, लेकिन आएगा तो उसको वापस क्या निकलना पड़ेगा, टू प्लस निकलना पड़ेगा। क्या तो वो क्या है कि जो आपका ऐसे लोग कैटलिस्ट के रूप में यूज किए जा सकते हैं जिनके अंदर वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट हो, ताकि वो अपने आप को बदल सकें रिएक्शन के दौरान, रिएक्शन की कंडीशन के हिसाब से अपने आप को बदल सके, और जब उनका रिएक्शन हो जाए तो भैया अपने आप को भी वो बदल सके, दोबारा अपने आप को रिटेन कर लें। तो ये करेक्टर कहाँ पे है, ये देखने को मिलता है भैया कहाँ पे, ट्रांजिशन एलिमेंट्स के अंदर, कि वहां पे वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट होता है। सब कुछ समझा जा सकता है अगर तुम सोच समझ करके पढ़ते हो तो। अगला क्या है, एबिलिटी टू फॉर्म कॉम्प्लेक्सेस। आपको पूरी कोऑर्डिनेशन chemistry पढ़ा दी गई है, है ना, पूरी कोऑर्डिनेशन chemistry पढ़ा दी गई है। बहुत सारे कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्सेस डायरेक्टली किसका काम करते हैं, कैटलिस्ट का काम करते हैं। एक चीज। दूसरा, जैसे बहुत सारे मेटल्स हैं, आप समझना, मान लो कोई रिएक्शन है, कोई रिएक्शन है, आप किसी चीज के साथ मान लो रिएक्शन कराते हो, मान लो एल करके कोई इसके साथ रिएक्शन करता है, तो वो जो लिगेंड है वो क्या करेगा, इसके साथ रिएक्शन करके एम एल सिक्स टाइप की कोई चीज बना देगा, बना देगा। बाद में क्या होगा, आगे रिएक्शन प्रोसीड कर जाएगी, बाद में ये एम एल सिक्स टूट करके फिर से एम में आ जाएगा। ये कब पॉसिबल है, जब मेटल के अंदर ये नेचर हो कि वो अपने आप को एक कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स बनवाने के लिए दे सके। वो कहाँ मिलेगा? ट्रांजिशन एलिमेंट्स के अंदर मिलेगा। कहानी समझ में आ रही है? कहानी समझ में आ रही है? एकदम काम की बातें हैं, हर चीज हर लाइन पर थोड़ी पकड़ होनी चाहिए। ये देखो presence of empty d orbitals, अगर अब देखो जैसे मान लो एम्प्टी डी ऑर्बिटल्स अगर मौजूद होगा तभी तो सामने से कोई इलेक्ट्रॉन दे पाएगा, तो इसके लिए क्या होना चाहिए? एम्प्टी डी ऑर्बिटल्स होना चाहिए। तो आप कहेंगे ये अगर नेचर है तो वो निश्चित रूप से कैटालिटिक एक्टिविटी रखता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको पढ़ाता हूं आयरन। आयरन को आपने पढ़ा था हेबर्स प्रोसेस पढ़ते वक्त, वहां आपने आपने पढ़ा कि N2 और H2 आपस में क्या करते हैं, आपस में जब रिएक्शन करते हैं, टेम्परेचर वगैरह आपको याद होगा, फिलहाल जब रिएक्शन करते हैं तो हम वहां पे iron as a promoter use करते हैं। एज अ क्या करते हैं? प्रमोटर, ताकि वो क्या करे, इनके रेट को इन्हेंस कर दे और आपकी जो NH3 है वो आराम से बनती रहे। NH3 gas क्या हो, आराम से यहाँ पे बनती रहे। तो इस तरीके से आयरन देखो यहाँ पे यूज होता है। अगर मैं Mn की बात करूं तो ये यूज किया जाता है, देख लो भैया, ऑक्सीजन के प्रोडक्शन में MnO2 use किया जा सकता है, use as a catalyst in producing oxygen, oxygen के प्रोडक्शन में। मैं समझाता हूं, ये पढ़ा हुआ है आपने पी ब्लॉक में। KClO3 MnO2 क्या करता है, MnO2 क्या करता है देखना, इनको और ज्यादा ऑक्सीडाइज करने की कोशिश करता है, तो ये बनते हैं KClO3, KClO4, लेकिन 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 उससे पहले वो टूट जाएंगे, तो हो जाएगा KCl plus O2। Actually ये काम होता है। MnO2 क्या करता है, ऑक्सीजन प्रोड्यूस करने का काम करता है, इनका ऑक्सीजन भी हटा देता है, KCl अलग O2 अलग हो जाता है। ठीक है जी, मामला समझ में आया? यस, अगले पर आ जाते हैं। टाइटेनियम की बात करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है टाइटेनियम के लिए TiCl4, और यहाँ पर देखो कभी कभी पेपर में एल्युमिनियम के साथ ET थ्राइस लिखा हो सकता है, कभी कभी हो सकता है मिथाइल लिखा हो, तो कंफ्यूज मत होना, दोनों में से कोई भी हो सकता है। ठीक है जी, तो इसको कहते हैं जिगलर नट्टा कैटलिस्ट। इसको क्या कहते हैं, इसका नाम देखो जिगलर नट्टा कैटलिस्ट। ठीक है जी, जिगलर नट्टा कैटलिस्ट, ये क्या है, TiCl4 ET thrice aluminium. ये याद करो, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्या करते हैं, पॉलीथीन बनाते हैं इथीन से। ये पढ़ा था पॉलीमर चैप्टर में, हमने देखा होगा, है ना। हम क्या देखते हैं, इथीन क्या होता है भैया, CH2 double bond CH2, ठीक, इसके ऊपर हम डाल देते हैं TiCl4 and ET thrice aluminium. ये करता क्या है, ये भैया इनका जैसे समझ लो कि पॉलीमर बनाने के काम आता है। सिंगल बॉन्ड बना के एन टाइम लिख दो, सिंगल बॉन्ड बना के एन टाइम लिख दो। तो ये क्या है, ये है इथीन, ये कौन है, पॉलीथीन, है ना, पॉलीएथिलीन। ठीक है जी, अरे याद करा रहा हूं, नालायक कह रहा है कि इनकी स्पेलिंग वो गड़बड़ बता रहे हैं आप, याद करना जरूरी है। इसको मैंने एक तरीके से मतलब रट्टा मारने का एक जुगाड़ बनाया था, तो मैं बताऊं, नहीं नहीं थोड़ा अजीब है, नहीं बताऊंगा, ये ये अपने लिए बनाया गया था, तुम भी अपने लिए कुछ बना दो, ठीक है। इसलिए मैं इसको हर बार ऐसे बोलता हूँ, जिगलर नट्टा कैटलिस्ट। मेरी क्लास में एक बंदा था, उससे रिलेटेड है ये। चलो ठीक है, छोड़ते हैं, मैं बेइज्जती नहीं करना चाहता, कहीं उसने देख ली वीडियो तब। अगला देखो, क्योंकि वो पहचान जाएगा, क्योंकि उसी को पता है कि मैंने क्या, हमने उसके लिए ही बनाया था इसको। आगे बढ़ते हैं, वैनेडियम क्या है? V two O five, V two O five vanadium का ऑक्साइड है वी टू ओ फाइव। ये कहाँ यूज किया जा सकता है? अरे सर वो तो कॉन्टैक्ट प्रोसेस पढ़ते वक्त हमने पढ़ा था कि भैया एस ओ टू जो होगा उसको हम वी टू ओ फाइव और ओ टू के प्रेजेंस में रिएक्शन करा के एस ओ थ्री बनाएंगे, और जब एस ओ थ्री बन जाए तो वाटर डाल करके एच टू एस ओ फोर बना लेंगे। ठीक है, तो कॉन्टैक्ट प्रोसेस में एच टू एस ओ फोर बनाने के कार्यक्रम हम कर देते हैं। ठीक है जी, तुम खुद सोच के आना कि इसका क्या हो सकता है, बहुत अजीब है इसलिए नहीं बता रहा हूँ यार, है ना। ऐसे शब्द एक्चुअली अब यूज नहीं कर सकते, तब अपन बच्चे थे तब तो किया जा सकता था। आइए, नालायक को नहीं बता सकता। अगला देखो क्रोमियम क्या हो जाएगा। क्रोमियम के लिए ये देख लो भैया A L two O three dot, ये कहीं देखा है A L two O three plus C R two O three. जब आप पढ़ रहे थे हाइड्रोकार्बन चैप्टर तो आपको क्या पढ़ाया जाता है कि आप ले लो साइक्लोहेक्सेन ले लो, साइक्लोहेक्सेन में ये अप्लाई कर दोगे बेंजीन बन जाता था। ये जादू देखा होगा ना इसके through, A L two O three plus C R two O three use for the aromatization process, है ना। या हम क्या करते थे, सिंपल भी ले सकते, ओपन चेन भी ले सकते थे। ओपन चेन एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरीके से लिया, छः कार्बन की एक चेन ले ली और इस पे जब हमने ये अप्लाई किया तो ये एरोमेटिक हो गया सीधा का सीधा। समझ रहे हो ना बात को? ये भैया इस तरीके से एरोमेटिक हो गया। याद रहेगा कि आपको ये सीधा एरोमेटिक, ये आपने पढ़ा हुआ है यार, बस एक बार रिमाइंड करा रहा हूं ताकि गलती ना हो, ये इंपॉर्टेंट है। द फोटोग्राफिक इंडस्ट्री, यहाँ पे देख लो भैया, यहाँ पे लिखा लाइट सेंसिटिव प्रॉपर्टी है एजीबीआर के अंदर। एजीबीआर के अंदर एक प्रॉपर्टी है लाइट सेंसिटिविटी का, तो ये यूज किया जाता है फोटोग्राफिक इंडस्ट्री के अंदर। ये दिमाग में होना चाहिए, लाइट सेंसिटिव जो प्रॉपर्टी होती है किसके अंदर, एजीबीआर के अंदर। इस वजह से वो कहाँ पे यूज किया जा सकता है, फोटोग्राफिक इंडस्ट्री में यूज किया जाता है। याद रहना है भैया ये कहानी, ठीक। हाँ, रेड हॉट आयरन वाली बात जो है वो आपको पढ़ाई गई है, बेंजीन वो आयरन के साथ होता है, आयरन की ट्यूब होती है, हम इधर से एसिटिलीन गैस पास करते हैं और अच्छा खासा हीट करते हैं तो आपका जो एसिटिलीन गैस होती है वो सीधा बेंजीन बन के बाहर आती है। ये चीज़ भी आप पढ़ चुके होंगे, है ना। <laughs> ठीक, बहुत नालायक हो तुम लोग यार। यहाँ पे देखो हाईएस्ट डेंसिटी, हाईएस्ट डेंसिटी कहाँ देखने को मिलती है, ऑस्मियम, ऑस्मियम एंड इरिडियम, जिसमें से इरिडियम का थोड़ा सा ज्यादा होता है विद रिस्पेक्ट टू ऑस्मियम के, लेकिन ना अक्सर आप पता नहीं हर जगह ऑप्शन में ऑस्मियम दिखता है, बट डेटा वाइज देखोगे तो इरिडियम का ज्यादा है, फिर क्या होगा ऑस्मियम। तो इरिडियम अगर लिखा है तो पहले उसको मारिए, ठीक है, अगर नहीं लिखा इरिडियम तो ऑब्वियसली ऑस्मियम। ये तो ये दो लोग ऐसे हैं जिनका डेंसिटी सबसे ज्यादा है, ऑस्मियम और इरिडियम की, ठीक है। ओके, अब मैं आगे आ जाता हूँ।
ये क्वेश्चन आप खुद करेंगे, सिंपल सा बता दूंगा तो इससे हो जाएगा। वी टू ओ फाइव कहाँ यूज किया था हमने? एच टू एस ओ फोर बनाने में यूज किया था, बोलो यूज किया था। आयरन का ऑक्साइड आप ले सकते हो एन एच थ्री के फॉर्मेशन में। और ये देखो भैया, ये क्या पॉलीथीन बनाने में यूज किया जाता है। अपने आप यहाँ पे ऑप्शन मैच कर जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे अपने आप मैच कर जाएगा, ठीक है। अगला ऑक्साइड्स, एक मिनट ध्यान दें कृपया करके, अब धीरे धीरे हम चल रहे हैं, है ना भैया, पढ़ना पड़ेगा, इंपॉर्टेंट चीजें हैं, बहुत जल्दी खत्म नहीं होने वाली हैं। एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स मैंने आपको याद कराया था, कैसे याद कराया था? आज फिर सब कार वेंट्रो तेरा, आज फिर सब कार वेंट्रो तेरा आपको पढ़ाया गया था कि आज यहाँ पर ए एस पे प्लस थ्री, फिर में प्लस थ्री, यहाँ पे भी प्लस थ्री, यहाँ पे भी प्लस थ्री, यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस फाइव, तेरह में हो जाएगा प्लस फोर। भैया ये कैसे याद करूंगा, ये तो मुझे याद ही नहीं होगा। अरे भैया आपको याद कराया था मैंने, आज फिर सब, तो देखते जाओ आज में क्या है ए ए एस, तो तीन आपको अल्फाबेट्स दिख रहे हैं, तो यहाँ पे plus three, F E R तीन दिख रहे हैं, सब तीन दिख रहे हैं, कार थ्री दिख रहे हैं, वेंटो में आपको क्या दिख रहे हैं पांच, तेरह में चार, टी ई आर ई। तो आज फिर सब कार वेंटो तेरह। चलिए चलिए सब लोग बता दीजिए, आज फिर सब कार वेंटो तेरह, ये आयंस आपको याद हुए क्या? तो आप बोलोगे अगर इन आयंस के अंदर ऑक्साइड्स दिख गए तो निश्चित रूप से वो एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स होंगे। क्या होंगे? एम्फोटेरिक ऑक्साइड। जानबूझ के पढ़ा रहा हूं इसको क्योंकि आगे मेरे को यूज करना है और बहुत इंपॉर्टेंट लाइनें सिखानी है आपको। आ जाइए सब लोग, देखिए आज फिर सब कार वेंटो तेरह, ये क्या है? एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स है, ठीक। अच्छा जी, अगला क्या है? जान सुनो बे आलिया पब गई कैडबरी लेने, क्या है? कैडबरी लेने, ठीक है जी। तो आज क्या लिखा? जान सुनो बे आलिया पब गई कैडबरी लेने। यहां पर किसी भी ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर नीचे वाले लोग किसी भी ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर नजर आए, आप ये बोलेंगे कि ये अगर ऑक्साइड के फॉर्मेट में हैं तो निश्चित रूप से ये एम्फोटेरिक होंगे, ठीक है। जैसे कि जो अभी हमारे काम का है, मैं सिर्फ उनको क्या करता हूं, हाईलाइट कर देता हूं। ये है, यहां पे आप देखो तो कि क्या बनेगा, F E two O three. F E two O three क्या होता है मेरे भाई? आप कहना एम्फोटेरिक है। सी आर टू ओ थ्री क्या होता है? ये भी कहना एम्फोटेरिक है। वी टू ओ फाइव कोई कहे तो कहना वी टू ओ फाइव जो है ये भी एम्फोटेरिक है। ये यहाँ का है। कैडमियम ऑक्साइड थोड़ा सा बेसिक नेचर ज़्यादा होता है बट ये भी एम्फोटेरिक है। जेड एन ओ की बात करें तो ये भी एम्फोटेरिक है। जेड एन ओ की बात करें तो ये भी एम्फोटेरिक है, है ना। इतनी बात समझ में आ गई। कैडमियम ऑक्साइड, कैडमियम ऑक्साइड जो होता है ये क्या है, ये कैसा होता है, एम्फोटेरिक होता है, लेकिन इसमें थोड़ा बेसिक नेचर ज्यादा होता है। क्लियर है? क्लियर है जी? Yes sir.
जान सुनो बे आलिया पब गई कैडबरी लेने, नीचे वाली लाइन थी, ऊपर वाली लाइन से मैंने समझा दिया। अब आइए अगली बेसिक ऑक्साइड्स में आप पढ़ते हो कि मेटल्स हमारे ना तीनों तरीके के होते हैं, एम्फोटेरिक भी होते हैं, एसिडिक भी होते हैं, बेसिक भी होते हैं। भैया कैसी बात कर रहे हो, मेटल के ऑक्साइड तो मैंने पढ़ा था कि ये जो है सिर्फ बेसिक होते हैं। नहीं, अगर मेटल पे प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट है, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है और प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो हम उसको क्या बोलेंगे कि वो मेटल्स क्या होते हैं, वो मेटल्स मेरे भैया बेसिक होते हैं, बेसिक ऑक्साइड। लेकिन ध्यान रखना कि यहाँ पे यहाँ वाले लोग ना आ जाएं, हमें हमेशा क्या करना है, पहले एम्फोटेरिक देखना है, बाद में एसिडिक, बेसिक या न्यूट्रल चेक करना है, ठीक है, ओके। अगले मारा जाइए, मेटल्स, अगर हमारे मेटल पर प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है तो वो क्या होता है, आप बोलिए क्या होता है, आप बोलेंगे वहां पे क्या देखने को मिलता है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड देखने को मिलता है। अगली चीज देखें, अगर हमारे मेटल पर प्लस फाइव, प्लस सिक्स या प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट है तो वहां पर एसिडिक ऑक्साइड देखने को मिलता है। इसका मतलब मैं कह दूं जैसे जैसे ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ता है, देखिए ऑक्सीडेशन स्टेट वन टू थ्री कम है, फिर ये ज़्यादा है, फिर ये सबसे ज़्यादा है, तो जितना ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट, जितना ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट उस ऑक्साइड के अंदर एसिडिटी उतनी ज़्यादा होगी, तो एसिडिक नेचर क्या होगा वहां पे, ज़्यादा होगा। एसिडिक नेचर वहां पे क्या होगा, अरे बोलो भैया ज्यादा होगा, तुरंत बोलो भैया क्या होगा, ज्यादा होगा। तो ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा एसिडिक नेचर, ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा एसिडिक नेचर। बहुत काम की बात पढ़ रहे हो ये तुम, ये काम की बात है बहुत ज्यादा, अभी आएगा स्टेटमेंट के फॉर्म में तब तुम्हें डर लगता है। बताइए सी आर ओ थ्री क्या होगा, अरे क्रोमियम पे प्लस सिक्स है, क्रोमियम पे अगर प्लस सिक्स है तो ये गारंटी है एसिडिक है, ये एसिडिक ऑक्साइड है, ए ओ एसिडिक ऑक्साइड। अगला C R two O three chromium पे प्लस थ्री है और आपको बताया गया आज फिर सब कार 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 में होगा प्लस थ्री, अगर प्लस थ्री है तो ये भैया एम्फोटेरिक है। अब की बार क्या लिखा जाएगा, एम्फोटेरिक ऑक्साइड है। ये कैसा है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड है, है ना। एसिडिक ऑक्साइड भी पूरा लिखना पड़ेगा क्योंकि ए से ही शुरुआत है ना उसकी। तो आप क्या लिखोगे, ये भी एसिडिक ऑक्साइड है। तो आपको क्या समझ में आया कि प्लस सिक्स ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट तो वो भैया क्या होगा, एसिडिक नेचर का, बीच में है मॉडरेट तो क्या हो गया भैया, एम्फोटेरिक। लेकिन अगर कम हो जाए तो यहां पर क्रोमियम पे प्लस टू है, ओ भाई अगर प्लस टू है तो यहां पे देखो मेटल पे अगर प्लस टू है तो वो बेसिक ऑक्साइड। तो भैया हमें समझ में आ गया कि ये बेसिक ऑक्साइड, ये कैसा होगा, बेसिक ऑक्साइड होगा। मामला क्लियर है? बोलो भैया मामला क्लियर है कि नहीं है? यस सर समझ में आ रहा है। अगली चीज बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है आप सभी के लिए, वो है ऑक्साइड्स ऑफ ट्रांजिशन मेटल्स। आपको थ्री डी सीरीज के ऑक्साइड्स देखने हैं, ये टेबल आपको आपकी एनसीईआरटी में दिख जाएगी, लेकिन काम की बात क्या है वो सुन लेना। ध्यान सुनो, प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट रखने वाला सिर्फ सी यू टू ओ है। तो सी यू टू ओ आप बताइए क्या होगा प्लस वन में? अरे यार प्लस वन का मेटल हमेशा क्या होता है, चलिए बताइए हमेशा क्या होता है भैया? ये तो हमेशा बेसिक होता है, हमने पढ़ा था। तो ये दोनों ही बेसिक हैं, देख लो भैया ये दोनों ही बेसिक है, ये भी बेसिक है, लेकिन जेड एन ओ हमने पढ़ा था अभी कि एम्फोटेरिक है।
अभी हमने पढ़ा था ये कैसा है, एम्फोटेरिक नेचर का होता है। ये दोनों आपस में क्या है, बेसिक है। तो ये प्रैक्टिस करा रहा हूं, जो पीछे पढ़ाया जा चुका है उसी की ये प्रैक्टिस है। इसको रटना नहीं है, टेबल वेबल को कोई रटेगा नहीं, समझेंगे सारे के सारे लोग समझेंगे कि ये क्या है, बेसिक नेचर का है। एन आई ओ की बात करें तो कैसा है, बेसिक है। सी ओ ओ की बात करें तो बेसिक है। तो जितने भी नीचे दिख रहे हैं ना वो सबके सब बेसिक होंगे, प्लस टू वाले सारे के सारे प्लस टू वाले बेसिक होंगे, बस उनको एम्फोटेरिक ना होने दो, उनको छांट देना तुम, ठीक। इतनी बात समझ में आ गई? मुझे नहीं लगता किसी को कोई दिक्कत होने वाली है। और आपको एक चीज पता है कि जो हमारा स्कैंडियम है वो सिर्फ प्लस थ्री में रहना पसंद करता है, तो इसीलिए यहाँ पर स्कैंडियम थ्री ओ थ्री लिखा हुआ है। और ये कैसा होगा बोलो, स्कैंडियम थ्री ओ थ्री, क्या ये एम्फोटेरिक? नहीं सर, उसमें नहीं आता जो आपने बताया था कार्वेंट्रो वाली कहानी, तो इसका मतलब ये बेसिक है। तो पेपर में ऐसे पूछा जाएगा और तुम्हें आना चाहिए। ये कैसा है, बेसिक है, ठीक। यहां पर बताइए टी आई ओ टू, आप बताइए T I O two, sir ये तो बताया था कि मेटल पे अगर प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है तो गारंटी के तौर पे वो एम्फोटेरिक है। प्रैक्टिस चल रही है आपकी, प्रैक्टिस चल रही है भाई। ये कैसा होगा, एम्फोटेरिक होगा। आपसे पूछता हूं एम एन ओ टू कैसी होगी, एम एन ओ टू कैसा है सर, ये तो एम्फोटेरिक है। कैसे पता चला? क्योंकि एम एन पे प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है। कहां रटना पड़ रहा है, इतना आसानी से तो सिखा दिया आपको, ठीक है। अगली चीज देखें, अगली जबरदस्त चीज दिखाएं आपको। यहां पर देखो, यहां पे ये देखो, ये लोग क्या हैं, एम एन पे प्लस सेवन, प्लस सेवन होने का मतलब क्या होता है भाई, मैंने क्या बताया था, plus seven plus six, plus seven plus six, ये लोग क्या होंगे, ये और ये, ये दोनों एसिडिक हैं। ये दोनों कैसे हैं, एसिडिक हैं। ये दोनों ही आपस में क्या हैं, एसिडिक ऑक्साइड हैं। मामला क्लियर है क्या? बोलो भैया, मामला क्लियर है क्या? और ये देखो भैया, यहां पर देखोगे तो वैनेडियम पे प्लस टू, यहां पे प्लस थ्री, यहां पे प्लस फोर, यहां पे प्लस फाइव। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे, जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे, जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे, आपको एसिडिक नेचर बढ़ते हुए दिखना चाहिए, एसिडिक नेचर बढ़ते हुए दिखना चाहिए। यही है ना, यही बोला गया था ना, यस। लेकिन यहां पे देखना, ध्यान सुनना भाई, होता क्या है, होता क्या है, ये वाला तो बेसिक है, वी ओ कैसा होगा, बेसिक होगा, ठीक है, क्योंकि यहां पर क्या है, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है, ठीक है। फिर धीरे धीरे जैसे जैसे ऊपर जाते जाओगे आपको ये कैसा मिलेगा, एम्फोटेरिक। तो बेसिक से एम्फोटेरिक की तरफ जाने का ये भी मतलब होता है कि इसके अंदर एसिडिक करेक्टर आ रहा है। कैसे? अरे यार, जो एम्फोटेरिक होगा उसके अंदर बेस का वही करेक्टर है, एसिड का भी करेक्टर है, तो ये प्योर बेसिक है। प्योर बेसिक से एम्फोटेरिक जाने का मतलब है कि उसके अंदर धीरे धीरे एसिडिक करेक्टर डेवलप हो रहा है। मुझे लगता है यार मजा आ गया होगा, मुझे लगता है ये बात में मजा आ गया होगा, ये चीज देख करके आनंद आया क्या? यस। अब एक चीज होती है, ध्यान सुनिएगा, एक चीज होती है, यहां पर लिखा गया ये, ये तीनों लोगों को थोड़ा ध्यान से देखिए, इन तीनों लोगों को थोड़ा ध्यान से।
ठीक, इसमें से मैं एक समझा देता हूं, बाकी आप समझदार हैं, समझ जाएंगे। F E three O four लिखा है यहाँ पे, जो F E three O four है ना, ये मिक्स्ड ऑक्साइड है। ये क्या है? Mixed oxide. मिक्स्ड ऑक्साइड का मतलब क्या होता है? देखो लिखने का तरीका क्या है, आयरन लिखो, ऑक्सीजन लिख दो, एफ ई ओ है ना, एफ ई ओ, और बचा हुआ पार्ट क्या है, एक आयरन लिख दिया, एक ऑक्सीजन, बचा क्या, F E two O three, तो dot F E two O three, dot F E two O three. ठीक है जी, समझ गए क्या? ये देखो, ये बेसिक ऑक्साइड और एम्फोटेरिक, तो बेसिक और एम्फोटेरिक आपस में मिक्स हो सकते हैं, है ना, बेसिक और एम्फोटेरिक मिक्स हो सकते हैं, एसिडिक और एम्फोटेरिक मिक्स हो सकते हैं, है ना जी, कोई दिक्कत नहीं है। एसिडिक और बेसिक भी मिक्स होकर के इस तरीके से बना सकते हैं। इतनी बात ठीक है, इतने में कोई दिक्कत तो नहीं है। तो आप क्या लिख रहे हो, F E three O four is equal to हो जाएगा F E O dot F E two O three. इतनी लाइन ठीक है, समझ में आया क्या? क्या आप इसी तरीके से M N three O four को बता पाएंगे क्या होगा? यस सर, लिख दीजिए M N O dot, M N O dot जो बचा हुआ पार्ट है उसको लिख दीजिए एम एन टू ओ थ्री। क्या लिखा जाएगा? M N two O three. मामला क्लियर है? बोलो भाई, मामला क्लियर है क्या? यस सर। अब मुझे एक चीज समझानी है, फिर मैं इस स्टेटमेंट्स पे चलूंगा। आपसे मैं पूछ रहा हूं, आप बताइएगा, मान लो मेरे मैग्नीज पे प्लस टू ऑक्सीडेशन और सामने ऑक्सीजन पे टू नेगेटिव है, सामने ऑक्सीजन पे टू नेगेटिव है। इसको देखिए, पहला कंडीशन, दूसरा कंडीशन, एम एन पे प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट है और सामने ऑक्सीजन पे टू नेगेटिव चार्ज है। बताइए यहां पर ज्यादा आयनिक करेक्टर है या यहां पर ज्यादा आयनिक करेक्टर है? आयनिक करेक्टर कहां है? इसको उल्टा सवाल पूछता हूं कि बताइए यहां पे कोवलेंट करेक्टर ज्यादा है या, या यहां पे कोवलेंट करेक्टर ज्यादा है? सबके सब लोग बताओ, सबके सब लोग बताएंगे मेरे भाई। क्या पूछा है मैंने कि यहां पर आयनिक करेक्टर ज्यादा है या यहां पर? तो शायद आपका जवाब ये होने वाला है कि भैया देखो हमारा मेटल कैसा है, प्लस टू रख रहा है, कम चार्ज है। चार्ज कम होता है जब आपके, देखो ऑक्सीजन तो दोनों में नेगेटिव चार्ज में ही रखा है, टू नेगेटिव में, उसमें फर्क नहीं। फर्क कहां है? एमएन में। एमएन में एक जगह प्लस टू है, एक जगह प्लस सेवन है। तो अगर किसी कैटायन पर चार्ज ज्यादा होता है तो सामने वाले एनायन का इलेक्ट्रॉन वो खींचता है, इलेक्ट्रॉन खींचता है तो यहां पर फजान रूल लगेगा, फजान रूल लगेगा तो बोला जाएगा कि यहां पर कोवलेंट करेक्टर ज्यादा है। यहां पर कोवलेंट करेक्टर तो भैया बहुत ज्यादा शानदार होगा, कोवलेंट करेक्टर मेरे भैया बहुत ज्यादा शानदार होगा। अगर कोवलेंट करेक्टर बहुत ज्यादा शानदार है तो आप निश्चित रूप से कहेंगे कि भैया देखो M N two O seven एक कोवलेंट मॉलिक्यूल है, M N two O seven एक कोवलेंट मॉलिक्यूल है। क्या है ये? एक कोवलेंट, एक कोवलेंट मॉलिक्यूल है। कोई शक, कोई समस्या, कोई परेशानी तो किसी को नहीं है? बोलो भाई, समझ में ये बात आ चुकी है? यस सर। यहां पर आइए, यहां की अगर बात करें तो यहां पर आप बोलोगे ये आयनिक है। क्या है ये? आयनिक है। ये आयनिक है क्योंकि क्या है, दो चार्ज कम है, चार्ज ज्यादा होते ही कोवलेंट करेक्टर आ जाता है। तो भैया एक लाइन अभी आपके सामने प्रस्तुत की जाएगी कि भैया M N two O seven क्या होता है, एक कोवलेंट मॉलिक्यूल होता है। तो बताइए समस्या तो नहीं होगी। अरे क्यों, कौन पूछ रहा है क्यों भाई? फजान रूल नहीं पढ़ा क्या कि किसी कैटायन पर जितना ज्यादा चार्ज होगा उसकी जेड इफेक्टिव ज्यादा होगी, उसका न्यूक्लियस बहुत मजबूत होगा तो सामने वाले इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ खींचेगा। अगर इलेक्ट्रॉन क्लाउड को खींचेगा तो पोलराइज होगा, पोलराइज होगा, इसका मतलब उसके अंदर कोवलेंट करेक्टर डेवलप होगा। चलिए ये लाइन पढ़िए, सारे के सारे लोग ये लाइन पढ़ेंगे। चलो पढ़ो, क्या लिखा है? लिखा है कि all the metals except scandium form MO. देखो स्कैंडियम ने क्या बनाया, सिर्फ प्लस थ्री बनाया, स्कैंडियम ने सिर्फ प्लस थ्री बनाया हुआ है मामला, ठीक है। स्कैंडियम ने सिर्फ प्लस थ्री बनाया हुआ है, उसने नहीं बनाया है एमओ, बाकी सबने बनाया। देखो टाइटेनियम से लेकर के आप जिंक तक देखोगे सब लोग एमओ फॉर्मेट में है, मतलब मेटल और ऑक्सीजन, मेटल और ऑक्सीजन देखो सब जगह दिखाई देंगे, तो ये लिखा हुआ है। अच्छा, अब अगर मेटल और ऑक्सीजन ही है तो वो कैसे होंगे, आयनिक। ये लिखा है कि विच आर आयनिक, ये कैसे होंगे, आयनिक होंगे। मेरी समझ से मामला समझ में आया होगा। अब ये लाइन अगर पढ़ करके समझ गए इसका मतलब बहुत बड़ा काम हो जाएगा। As the oxidation number of the metal increases ionic character decreases. देखो मेटल पर आपने ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ा दिया तो यहां पर कोवलेंट करेक्टर ज्यादा हो गया, आयनिक करेक्टर यहां पर कम हो जाता है। इन फिर लिखा in the case of Mn, Mn two O seven is a covalent green green oil. ये क्या है, ग्रीन ऑयल है, ऑयल के फॉर्म में इसीलिए रह पा रहा है क्योंकि वो कोवलेंट बन चुका है। मतलब कि आप इस तरीके से बोलो कि यहां पे आप इस तरीके से बोलते हो एक कोवलेंट मॉलिक्यूल है, तो एक कोवलेंट मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल के साथ क्या कर रहा है, इंटरेक्शन करके, यहाँ पे कोई आयनिक इंटरेक्शन नहीं कि वो सॉलिड के फॉर्म में रहे, वो लिक्विड के फॉर्म में चला जाएगा। क्यों? क्योंकि एक कोवलेंट मॉलिक्यूल दूसरे कोवलेंट मॉलिक्यूल के साथ बहुत ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन शो नहीं करता, वो वंडरवॉल फोर्सेस के थ्रू केवल जुड़े होते हैं। आप ऐसे समझ लो, ठीक है, ओके। इवन अब अगला क्या लिखा है, C R O three and V two O five have low melting points. इनके भी लो मेल्टिंग पॉइंट्स नजर आएंगे सी आर ओ थ्री और वी टू ओ फाइव के। इसके बारे में बता दिया गया, इनके बारे में बताया जा रहा है, ठीक है जी। अच्छा, ऐसा क्यों? क्योंकि जहां जहां पे ना आप ऐसा समझो, जहां जहां पे जितना ज्यादा कोवलेंट करेक्टर होगा तो उसको मेल्ट कराना क्या होगा, उतना ही आसान होता है, मेल्टिंग पॉइंट तब कम हो जाती है, ठीक है जी, मेल्टिंग पॉइंट कम हो जाती है। फिर लिखा है in these higher oxides the acidic character is predominant. इसका मतलब समझाता हूं, सी आर ओ थ्री तो कंप्लीटली एसिडिक है, नो डाउट। तो ये कह रहे हैं कि जैसे जैसे ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ता जाएगा तो जो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट वाला होगा उसके अंदर एसिडिक करेक्टर सबसे ज्यादा होगा, एकदम बात सही है। उसी तरीके से वेनेडियम जो है वी टू ओ फाइव वो है एम्फोटेरिक करेक्टर का, मतलब वो एसिड बेस दोनों का नेचर शो कर लेता है। लेकिन आप यहाँ पे कहोगे कि अगर आप यहाँ से यहाँ तक की जर्नी देखो तो आप बेसिक से कहाँ जा रहे हो, एम्फोटेरिक, मतलब उसके अंदर आप क्या कर रहे हो, एसिडिक करेक्टर डाल रहे हो। तो इन सब में सबसे ज्यादा एसिडिक करेक्टर कहाँ है, यहाँ। और वी टू ओ फाइव के अंदर थोड़ा सा एसिडिक करेक्टर ज्यादा होता है। क्लियर है? इतनी बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं होगी। नहीं भाई ब्रेक की जरूरत अभी नहीं है, सीखो, जरूरी ये है कि अभी सीख लो, डी एंड block को बहुत बड़ा मत बनाओ, ठीक है। आ जाओ, लिखा है the correct order of following three D, आप इसको कर लेंगे, कुछ नहीं है, ऑक्सीडेशन स्टेट के हिसाब से देखना है। तो आप देखोगे यहाँ पे क्रोमियम पे प्लस सिक्स आएगा, बस यहीं से जवाब मार देते हैं, नहीं हो पाएगा। इसके बाद आपने देखा कि आयरन पे प्लस थ्री आएगा, कुछ नहीं करना है यार, एम एन पे प्लस फोर आएगा। इतना आसान सवाल पूछ दिया इन्होंने, ठीक है, वी टू ओ फाइव में वेनेडियम पे प्लस फाइव आएगा, सी यू टू ओ में कॉपर पे प्लस वन आएगा। अब तो तुम्हें ऑर्डर में लगाना आता ही होगा, है ना। अरे एम्फोटेरिक है, रव-, रवि शुक्ला जी, एम्फोटेरिक होता है वो, कैसे नहीं होता, उसका नेचर है एम्फोटेरिक का। ठीक है जी, अगला देख लेते हैं, क्योंकि वो एसिड और बेस दोनों से रिएक्शन करता है, आगे मैं दिखाऊंगा भी। चलिए अब पढ़ते हैं शानदार जानदार चीज। अब तक हमने जो सीखा उसमें कहीं रिएक्शन इन्वॉल्व नहीं था, अब से हम जो सीखेंगे उसमें रिएक्शन भी इन्वॉल्व होगा। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आ चुके हैं। आइए आइए भैया, H M N O four को क्या कहते हैं देखना, परमैंगनिक एसिड। इसका नाम है परमैंगनिक एसिड। नाम सुन ले ध्यान से, क्या है, H M N O four is permanganic acid. लेकिन हम किसी एसिड में से अगर H प्लस हटा दें तो क्या बन जाता है, अगर वो सामने से इक एसिड है तो इक एसिड में से इक एसिड हटाइए, उसके जहाँ पे क्या लगाते हैं, एट आयन लगाते हैं। क्या लगाते हैं, एट आयन। तो क्या लिखा जाता है, परमैंगनेट, परमैंगनेट आयन। क्या लिखा जाएगा, परमैंगनेट आयन। जहां कहीं भी इक एसिड होता है वहां पर एट आयन आता है। इक एसिड से क्या बनाया जाता है, एट आयन बनाया जाता है। तो ये नाम याद हुआ, परमैंगनेट आयन, के M N O four, potassium permanganate, K M N O four पढ़ा है ना, यस सर पढ़ा हुआ है। इसके स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करूं तो यहां पर क्या होगा बोलो, M N double bond oxygen, यहां पर ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज, और यहां पर होगा इस तरीके से डबल बॉन्ड ओ और डबल बॉन्ड ओ। ये पेपर में पूछा गया है। क्या पूछा उन्होंने, सवाल सुनना इनका भैया ध्यान से। क्या पूछा कि बताइए कि यहां पर मान लो एम एन और ऑक्सीजन का ये बॉन्ड लेंथ एक्स एंगस्ट्रॉम है, तो क्या बाकी के भी एक्स एंगस्ट्रॉम ही है? तो जवाब है हाँ। क्यों? क्योंकि यहाँ पर रेजोनेंस की फिनोमिना होगी। ये नेगेटिव चार्ज यहाँ पे आएगा तो ये पाई के इलेक्ट्रॉन टूट करके यहाँ पर आएंगे, तो आप इनके क्या करेंगे, रेजोनेंस हाइब्रिड बनाएंगे। तो इस तरीके से आप देखते हैं कि ऑल एम क्या लिखा जाएगा, M N O bonds are same, सारे एम एन ओ बॉन्ड्स जो होंगे वो क्या होंगे, सेम होंगे। ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर रेजोनेंस की फिनोमिना परफॉर्म की जा रही है, यहाँ पर हो रही है। देख लीजिए, इतनी बात समझ में आई क्या? यहां पर मैं आपसे पूछूं कि एम एन पे कितना ऑक्सीडेशन स्टेट है, बता सकते हैं? यहां पर देखिए एम एन पर कितना है, plus seven oxidation state. H plus हटाने के बाद भी एम एन पे क्या रहेगा, प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट। अब एक बात बताइए, अगर एम एन पे प्लस सेवन है, आपसे मैं सवाल पूछ रहा हूं, आप बताइए एम एन पे अगर प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट है, इसका मतलब थ्री डी जीरो है। थ्री डी जीरो है मतलब कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है वहां पे, तो क्या ये पैरामैग्नेटिक है या डायामैग्नेटिक? ये पैरामैग्नेटिक है या डायामैग्नेटिक? आप क्या जवाब देंगे? अरे भैया अगर ये ऐसा है तो ये डायामैग्नेटिक है, क्योंकि कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं है। समझ बात आ गई है? यहाँ पे ये बात ऐसे ही पढ़ना भैया, इतना ही सीखना है।
ओके, समझ में बात आ गई है, ये लाइनें समझ आई। पहले शुरुआत कहां से करनी है, परमैंगनिक एसिड से H प्लस निकाला, बन गया परमैंगनेट आयन। एक एसिड को हटा दीजिए, बन जाएगा परमैंगनेट आयन। फिर उसका स्ट्रक्चर बनाइए, स्ट्रक्चर बनाने के बाद आप देख रहे हो कि यहाँ पे रेजोनेंस की फिनोमिना की जा सकती है। अगर रेजोनेंस की फिनोमिना की जा सकती है तो ये बॉन्ड, ये बॉन्ड, ये बॉन्ड और ये बॉन्ड, यहाँ सब पर क्या आएगा, बॉन्ड ऑर्डर सेम आएगा। अगर बॉन्ड ऑर्डर सेम आएगा तो क्या होगा, सारे बॉन्ड्स सेम आएंगे। इतनी बात समझ में आई, इतनी बात समझ में आई? यस सर। तो यहाँ पर ये डायामैग्नेटिक होगा। अगली चीज H two M N O four, H two M N O four, बताइए इसका नाम क्या है। H two M N O four को अगर आप बोलें तो इसका नाम है मैग्निक एसिड। इसको क्या बोलते हैं, manganic acid, M A N, man, M A N, manganic acid. इसको क्या बोलते हैं, मैग्निक एसिड बोलते हैं, ठीक है जी। मैग्निक एसिड में से अगर आप H प्लस हटा दें, मैग्निक एसिड में से अगर आप H प्लस हटा दें तो क्या बन जाएगा बताइए। सिंपल है, मैग्नेट आयन। क्या बनेगा, टू नेगेटिव के बाद ये हो जाता है मैग्नेट आयन। साथ साथ पढ़ते जाओ यार, रट्टा कहां मारना है। ये एसिड पता है, ये परमैग्निक तो प्लस सेवन था हाई ऑक्सीडेशन स्टेट में। यहां पर आप देखोगे तो Mn पे क्या आएगा, प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट। यहां पर Mn पे क्या आएगा, यहां पर Mn पे प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट। अगर मैं इसकी शकल सूरत की बात करूं तो यहां पर भी ऐसा ही बनाएंगे जैसा ऊपर बनाया गया था। डबल बॉन्ड ओ हो जाएगा, ऑक्सीजन पे एक नेगेटिव चार्ज इधर आएगा, ऑक्सीजन पे एक नेगेटिव चार्ज इधर आएगा। बोलो बात ठीक है? अरे बोलो भाई बात ठीक है क्या? देखो स्ट्रक्चर सही बनाया गया है, सब लोग देख लीजिए स्ट्रक्चर सही बनाया गया। अगर स्ट्रक्चर इस तरीके से है तो भी आप कहेंगे यहां पे देखो रेजोनेंस की फिनोमिना हो रही है। अगर यहां पे रेजोनेंस है और इस तरीके से देखिए यहां पर भी रेजोनेंस हो रहा है, तो एक बार यहां रेजोनेंस करवा लीजिए, अगले वाले में यहां रेजोनेंस करवा लीजिए, तो सारे बॉन्ड्स क्या होंगे, सेम होंगे। तो इसके लिए भी आप लिखोगे all, all M N O bonds are same in length, ठीक है, क्योंकि यहां पर रेजोनेंस की फिनोमिना हो रही है। किसी को दिक्कत तो नहीं है। अब मैं आपसे पूछूं कि यहां पर तो एम एन पे प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट है, एम एन पे प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट है, इसका मतलब थ्री डी वन है। अगर थ्री डी वन है तो ये क्या होगा, पैरामैग्नेटिक होगा। इसका मतलब है कि मैग्नेट आयन कैसा होगा, पैरामैग्नेटिक होगा। ये बात समझ आ रही है कि नहीं? बहुत इंपॉर्टेंट लाइनें सीख रहे हो, यही स्टेटमेंट के फॉर्म में आएगा। ये स्टेटमेंट अभी पचाना भी आएगा तुम्हारे सामने। चलिए अब सब लोग यहां देखेंगे, एम एन ओ फोर क्या लिखा है, M N O four negative और दूसरा है M N O four two negative. तो देखना भैया यहां पर ना एक इक्विलिब्रियम रहता है, कैसा देखना, M N O four negative में क्या है, प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट। यहां पे आपको दिख रहा है कि यहां पे है प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है जी। यहां से यहां जाना है तो ध्यान से सुनना क्या है, प्लस सेवन से प्लस सिक्स बनाना है, इसका मतलब प्लस घटाना है। प्लस घटाना है मतलब क्या है कि सामने से कोई नेगेटिव वाली चीज लेनी पड़ेगी। तो नेगेटिव चीज का मतलब ऐसे समझना बेसिक मीडियम, क्या बेसिक मीडियम। तो अगर आप ध्यान से सुन लें, अगर आप यहां पे परमैंगनेट आयन को बेसिक मीडियम में रखोगे तो वो क्या बन जाएगा, मैग्नेट आयन बन जाएगा। कितना आसान है, तुम्हें याद करा रहा हूं, कितना आसान है सुनना। यहां पे प्लस सेवन से प्लस सिक्स, तो आप क्या देख रहे हो यहां पर क्या हो रहा है, प्लस सेवन से प्लस सिक्स, इसका मतलब प्लस चार्जेस घट रहे हैं। प्लस चार्जेस घट रहे हैं, कैसे घटे होंगे, तो आप ऐसे याद रखो नेगेटिव चार्ज उसने खाए होंगे। नेगेटिव चार्ज किस फॉर्म में है, OH नेगेटिव के फॉर्म में। अगर वहां पे OH नेगेटिव होगा इसका मतलब वो क्या होगा, बेसिक होगा। बहुत आसान हो जाएगा और JEE advanced के भी क्वेश्चन इससे सॉल्व हो जाते हैं। दूसरा सुनना, ये क्या था, ये ध्यान से सुनना क्या है, प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट। अगर ये प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट है और उसको प्लस सेवन में जाना है तो क्या करेगा, उसको प्लस चाहिए। प्लस उसको किस फॉर्म में मिलेगा, H plus के फॉर्म में। H plus, H plus के फॉर्म में मतलब एसिडिक। दोबारा सुन लो, दोबारा सुन लो, अगर मैंने मैग्नेट आयन को एसिड में डाल दिया तो परमैंगनेट बन जाएगा, और अगर परमैंगनेट आयन को बेस में डाल दिया तो मैग्नेट बन जाएगा। यह कितने लोगों को याद हो रहा है अभी, तुरंत तुरंत याद करना है ये पॉइंट, क्या कि प्लस सेवन को प्लस सिक्स में ले जाना है, मतलब कि क्या करना है, प्लस चार्जेस कम करने, कम करने तो नेगेटिव चार्ज को रिसीव करने, नेगेटिव चार्ज को रिसीव करने मतलब OH नेगेटिव को रिसीव करने पड़ेंगे, है ना। नेगेटिव चार्ज तो बेस और एसिड, आप आपको ऐसे सोचना है एसिड और बेस। एसिड में हमें H plus दे दिया जाता है, बेस में हमें OH नेगेटिव मिलता है, तो OH नेगेटिव लगाकर आप इस तरीके से, तो ये शायद बात याद हुई, ठीक है, यस सर। अगली बात देखें, यहां पे देखें ग्रीन मैग्नेट आयन, जो आपका ये मैग्नेट आयन है वो ग्रीन कलर का होता है, लेकिन जो परमैंगनेट आयन है वो पर्पल कलर का होता है। पर्पल कलर का, जो पर्पल कलर वाला है वो कैसा मेरे भाई, आपको बताया गया था कि ये क्या होता है, पैरामैग्नेटिक, एक मिनट, नहीं नहीं नहीं, डायामैग्नेटिक। देखो परमैग्नेटिक, जो आपका परमैंगनेट आयन है वो डायामैग्नेटिक है। ऊपर देखो, ऊपर देखो, और वो कैसा कलर का होता है, पर्पल कलर। ये कलर क्यों आता है, चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा की वजह से आता है। आप जो बीच में जुड़ेगा वो सोचेगा कि चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा क्या होता है, शुरू में मैंने बता दिया है, जाकर के देख लीजिए, ठीक है जी। तो ये कलर इसलिए आता है। अगला चीज देखें, नेक्स्ट, ये आपको पढ़ाया जाता है पी ब्लॉक के अंदर। आप क्या पढ़ते हो कि जब भी एसिड को मिलाया जाए और वहां से एक वाटर घटा दिया जाए तो आप इस तरीके से उस एसिड का एनहाइड्राइड पा सकते हैं। तो हमने क्या किया, H M N O four था मेरे पास, परमैंगनिक एसिड, तो परमैंगनिक एसिड को डबल किया। डबल करने का मतलब होता है H two M N two O eight. क्या किया, H two M N two O eight, और इसमें से वाटर घटाओ तो क्या बन जाएगा, M N two O seven. तो जो M N two O seven है इसको कहा जाएगा कि this is the anhydride of this oxide. दोबारा सुनो, एम एन टू ओ सेवन इसका एनहाइड्राइड है, तो बोला जाएगा कि ये क्या है, परमैंगनिक एसिड का एनहाइड्राइड है M N two O seven. मामला क्लियर है? मामला क्लियर है, इतनी बात समझ में आ रही है? यस सर। अब इनके स्ट्रक्चर्स वगैरह पढ़ने होते हैं, जानने होते हैं, वो एक बार देख लेना। यहाँ पे मैं बता देता हूं क्या होता है भैया, एम एन ऑक्सीजन और इसके बाद आएगा एम एन। बहुत आसान है, देखो सात थे, सात में से एक ऑक्सीजन हमने बीच में रख दिए, बाकी के ऑक्सीजन कहाँ रखने हैं, बाकी के ऑक्सीजन कहाँ रखने मेरे भाई, यहाँ रखने। तीन तीन लगा दिए, बाकी के बचे हुए तीन तीन हमने यहाँ पे लगा दिए हैं। आप बताइए क्या दिख रहा है आपको? दिख रहा होगा कुछ चीजें, देख लीजिए क्या बोला गया। यहाँ पर पहली बात तो एंगुलर मिलेगा। क्यों एंगुलर मिलेगा? क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन पे क्या होगा, लोन पेयर, यहाँ पे भी ऑक्सीजन पे लोन पेयर, तो ये क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, तो इस तरह से बेंट स्ट्रक्चर होगा यहाँ पे, है ना, बेंट स्ट्रक्चर होगा। और यहाँ एमएन की बात करें तो आपको क्या दिख रहा है, चार साइड एटम है, चार साइड एटम है, इसका मतलब एमएन टेट्राहेड्रल है। एमएन यहाँ पर टेट्राहेड्रली अरेंज्ड है। यहाँ पर आपको sp3 हाइब्रिडाइजेशन देखने को मिल रहा है, यहाँ पे भी sp3 ही मिलेगा। इतनी बात ठीक है। और एक चीज और देखना, अगर मैं बीच में से एक लाइन ऐसे बनाऊं, डॉटेड लाइन देखना भैया, इस डॉटेड लाइन के हिसाब से देखो तो ये इक्वल हाफ में डिवाइड हो रहा है, इधर भी और इधर भी, और ये ऐसे है, तो इसको बोला जाता है कि सिमेट्रिकल है। ये बीच में से हमने पास किया, आधा हिस्सा इस हिस्से के बराबर है, इसका मतलब ये सिमेट्रिकल है। और अभी थोड़ी देर पहले पढ़ाया गया था कि ये कैसा है, कोवलेंट मॉलिक्यूल। कैसा है, कोवलेंट मॉलिक्यूल। ये कोवलेंट मॉलिक्यूल है, बल्कि कोवलेंट ऑयल रहता है आपका, ऑयल के फॉर्म में कोवलेंट मॉलिक्यूल है। अभी पढ़ाया गया था थोड़ी देर पहले ही, ठीक है, ओके। बोलो भाई, इतनी बात समझ आ रही है क्या? तुम लोग थक बहुत जल्दी जाते हो मेरे भाई, मैं लगा हुआ हूं तो आप भी तो लगो। नॉन लीनियर क्यों लिखा, लाइन समझो, लिखा है M N two O seven जो है वो नॉन लीनियर है। नॉन लीनियर क्यों लिखा होगा बता सकते हो? नॉन लीनियर होने का मतलब है एंगुलर होना, कहीं ना कहीं इस तरीके से एंगुलर होना, ठीक है। एंगल पर प्रेजेंट है और ये कार्बन sp3 है, और सॉरी ये एम एन sp3, ये भी sp3, तो यार ये क्या है, एक प्लेन में भी नहीं है, एक लाइन में भी नहीं है, तो non linear. Symmetrical obviously symmetry है यहाँ पे। कोवलेंट पढ़ लिखा है हमने पहले, तो लाइनें समझ में आ गई। ये मैं इसलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि एनसीईआरटी में सारी लाइनें इंपॉर्टेंट हैं आपके, ठीक है। अगली क्या लिखी है, each M N is tetrahedrally surrounded by oxygen. देखो हर एम एन के किनारे चार ऑक्सीजन लगे हैं और वो भी टेट्राहेड्रल फैशन में लगे हुए हैं। ओके, अगला देख लेते हैं। ये क्वेश्चन आप खुद से अटेंड करेंगे, पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा यहाँ पे क्या लिखा है। यहाँ पे यही चीज़ गड़बड़ लिख दी गई है, इन्होंने इनकरेक्ट पूछा है। देखो क्या लिखा है कि magnet and permanganate ions are paramagnetic, जबकि ऐसा नहीं है। जो आपका पर मैग्नेट है वो डायामैग्नेटिक है, और जो आपका मैग्नेट है जहां पे प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट है वो क्या है, पैरामैग्नेटिक है। तो ये बहुत आसान सवाल आते हैं, एक बार इसको करके देखिएगा, समझ में आ जाएगा कि हाँ आसान था। अगली चीज पढ़ी, H two C R O four, इसको कहते हैं क्रोमिक एसिड। एक एक चीज इसलिए सिखा रहा हूं ताकि आपको दिक्कत ना आए कभी डी ब्लॉक में। और कुछ लोग हैं जिनको ये लग रहा है कि सर बस जल्दी से छोड़ दीजिए, काम हो चुका है। मैं ये कह रहा हूं कि एक बार ढंग से सीख लो, अगले कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है, चालीस मिनट और लगेंगे, सब कुछ खत्म हो जाएगा। ढंग से, इत्मीनान से हर एक चीज़ आप टच कर पाओगे, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उड़ा दोगे, इतना गारंटी है। चालीस मिनट देना है, क्या आप दे सकते हो कि नहीं इतना बता दो। भूख मुझे भी लगी है ना, साथ ही हैं अपन, है ना, इंसानी फितरत है हमारी। आइए आगे देखते हैं, अगर हम आपके लिए यहाँ खड़े हो सकते हैं तो आप भी कम से कम मेहनत तो करिए। क्रोमिक एसिड, यहाँ पे सी एच आर है मेरे भाई, ना, क्रोमिक एसिड है H two C R O four, और जब H two C R O four में से दोनों के दोनों एच प्लस हटा दिए जाएं तो वो क्या बन जाएगा, C R O four two negative. एक बात देखो, जहां कहीं भी एक एसिड हो तो उसे बनता है एट आयन, एक एसिड से एट आयन मतलब क्रोमेट आयन। ये क्या हो गया, क्रोमेट आयन, क्रोमिक एसिड से क्रोमेट आयन, ठीक है जी। किसी को कोई दिक्कत परेशानी यहां तो नहीं हो रही ना, नहीं होनी चाहिए। अगली चीज देखना, अगली चीज क्या है कि अगर मैं इसको डबल कर दूं, मैं क्या करूं, एसिड को डबल करूं और उसमें से, उसमें से क्या करूं, आ, पानी निकाल दूं, एक वाटर निकालूं, एक वाटर निकाल दूं, ठीक है जी। तो क्या बन जाएगा, यहां पे निकालिए तो बन जाएगा H two C R two O seven, ठीक है। इसको कहते हैं डाइक्रोमिक एसिड। हमने क्या किया, एसिड को दो बार लिखा, इसलिए नाम हो गया डाई, अगला है क्रोमिक, तो हो जाएगा डाइक्रोमिक एसिड, ठीक है। नाम सीखो, क्या बोला मैंने, दो बार एसिड किया तो डाइक्रोमिक एसिड। तो डाइक्रोमिक एसिड में से अब अगर वाटर हटा दिया गया, अगर अब वाटर हटा दिया गया तो क्या बचेगा, बोलो C R two O six, और सी आर टू ओ सिक्स को ही सी आर ओ थ्री कहते हैं, सी आर टू ओ सिक्स को सी आर ओ थ्री कहते हैं। ये क्यों पढ़ाया बताऊंगा, two times C R O three. Paper में ये पूछा जाता है कि जो ये हमारा सी आर ओ थ्री है, सुनना ध्यान से इस लाइन को, क्या बोला मैंने कि जो हमारा ये सी आर ओ थ्री है ये किसका एनहाइड्राइड है, ये किस एसिड का एनहाइड्राइड है। फिर आप फ्रस्ट्रेट होते हो, फिर आपको लगता है कि ये तो मुझे आ ही नहीं रहा है, तो आप जाएंगे आप बताएंगे देखो भैया यहां से हमने बनाना शुरू किया था, ठीक है जी। तो ये इसका क्या हो जाएगा, इसका ये जो है ऑक्साइड, ये इन भाई साहब का क्या है, एनहाइड्राइड। अगर डायरेक्ट एनहाइड्राइड देखना है तो वो डाइक्रोमिक एसिड का है, ठीक है जी, डाइक्रोमिक एसिड का है। बोलो बात ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, अगर मैं इस डाइक्रोमिक एसिड में से H प्लस हटा देता, डाइक्रोमिक एसिड में से अगर मैं H प्लस हटा देता तो क्या नाम बोला जाएगा, सारे H प्लस उड़ा दो, सारे H प्लस उड़ा दो तो है two H plus, two H plus क्या बन जाएगा बोलो, C R two O seven two negative, C R two O seven two negative. अरे भैया जब एसिड डाइक्रोमिक एसिड है तो एक एसिड को हटा करके एट आयन लगाते हैं तो डाइक्रोमेट आयन। आज तक शायद रटते रहे होंगे, कभी सीखा नहीं हो तो यहाँ पर हो जाएगा डाइक्रोमेट आयन। ये बात आपको समझ आ गई होगी, क्या है ये डाइक्रोमेट आयन। तो सारा कॉन्सेप्चुअल है मेरे भाई, एक दूसरे से लिंक्ड है। क्लियर है मामला, क्लियर है मामला, मेरे साथ बोलो भाई, मामला क्लियर है क्या? क्या बोला जाएगा, डाइक्रोमेट आयन। शायद मजा आया हो, आनंद आया हो, बहुत सारे बच्चों ने सही जवाब दिया, आनंद आता है मुझे भी देख करके वो चीज, ठीक है, जब आप सही जवाब देते हैं। क्या लिखा है, C R O four two negative. अगर मैं स्ट्रक्चर की बात करूं तो क्रोमियम Double bond oxygen, double bond oxygen, oxygen पे नेगेटिव चार्ज, यहाँ पे हो जाएगा ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज। कृपया ध्यान दें यात्रीगण, कृपया ध्यान दें, यहां पर देखें, यहां पर क्या है, रेजोनेंस की फिनोमिना इन्वॉल्व है। अगर यहां रेजोनेंस इन्वॉल्व है तो यहां पे भी इन्वॉल्व है। इसका मतलब सारे क्रोमियम ऑक्सीजन बॉन्ड क्या होंगे, सेम होंगे। तो यहां पर भी आप लिख सकते हैं आ, यहां पे क्या लिखेंगे, all chromium oxygen bonds are same, bonds are, सारे क्रोमियम ऑक्सीजन बॉन्ड सेम होंगे। किसके लिए, C R O four two negative के लिए। अभी मैंने सिर्फ इसी के लिए बताया है, ठीक है जी। कोई शक संदेह तो किसी को नहीं हो रहा इस पे, नहीं होना चाहिए। अगला चीज C R two O seven, इसका मतलब है सेवन होने का मतलब ही हो जाता है बीच में ऑक्सीजन, इस तरीके से क्रोमियम। देख लीजिए सब लोग देख लो भैया, पहले ये बनाएंगे, फिर एक क्रोमियम पे क्या होगा, तीन ऑक्सीजन, तीन ऑक्सीजन। भैया दो क्यों बना रहे हो, बता रहा हूं। देखिए दो नेगेटिव चार्ज था तो एक ऑक्सीजन के साथ नेगेटिव चार्ज यहां चिपका दीजिए, एक यहां पे, पूरी तरह से सिमेट्रिकल नजर आ रहा है, पूरी तरह से सिमेट्रिकल नजर आ रहा है। और आप कहेंगे क्रोमियम के किनारे सारे ऑक्सीजन टेट्राहेड्रली लगे हुए हैं। बताइए यहां पे सारे क्या हैं, टेट्राहेड्रली लगे हैं, सही कह रहा हूं। क्या ये chromium sp3 hybridised? Yes sir, ये भी sp3 hybridised है। क्या ये नॉन लीनियर है? यस सर, कहां सीधा है, ये देखिए ऐसे, तो नॉन लीनियर है और बीच में से क्या है, कट रहा है, इसका मतलब ये सिमेट्रिकल है। समझ में बात आ रहा है, ये एक आयन के फॉर्म में है। तो आप बताइए क्या यहां पर क्रोमियम ऑक्सीजन के सारे बॉन्ड सेम है? नहीं, इधर के तो सेम है, यहां देखो ये वाले तो सेम है, रेजोनेंस करोगे, रेजोनेंस करोगे यहां तो सेम मिल जाएंगे, ये सेम होंगे, ये तीनों सेम होंगे, ये तीनों सेम होंगे। तो आप बोलोगे सिक्स क्रोमियम ऑक्सीजन जो बॉन्ड्स होंगे वो एक तरीके के होंगे, लेकिन दो ऐसे होंगे क्रोमियम और ऑक्सीजन बॉन्ड जो कि अलग होंगे, दो सेम होंगे। देखो भैया छह लोग कौन कौन से, ये वाला मान लो कि एक्स एंगस्ट्रॉम है लेंथ इसकी, ये भी एक्स एंगस्ट्रॉम, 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 लेकिन लेकिन बीच वाले ये लोग तो अलग हैं, तो ये वाई एंगस्ट्रॉम, ये भी वाई एंगस्ट्रॉम, इधर इधर सेम होंगे, लेकिन ये आप क्या बोलोगे, ये एक्स एंगस्ट्रॉम, तो ये भी एक्स एंगस्ट्रॉम, तो बाकी में एक्स होंगे। समझ में आया? तो दो डिफरेंट टाइप के पाए जाएंगे, दो क्रोमियम ऑक्सीजन बॉन्ड एक तरीके के हैं, बाकी छह एक तरीके के हैं। अगर आप इस तरीके से नहीं पढ़ेंगे ना तो पेपर में आप सोच भी नहीं पाएंगे। प्रश्न ये है कि विद इन सेकंड जवाब किसके दिमाग में आता है, पेपर सिर्फ इस बात के लिए हो रहा है। पेपर इसलिए होता ही नहीं है कि तुम्हें आता है या नहीं आता, पेपर इसलिए होता ही नहीं है, है ना। पेपर केवल इसलिए होता है और सिलेक्शन का प्रोसेस इसलिए है कि तुम तुम्हें किस तरीके से छांटा जाए। यही है इंडिया, क्या कर सकते हैं, है ना, तुम्हें किस तरीके से छांटा जाए, तो इसलिए पहले कॉन्सेप्ट को सीखना पकड़ना पड़ेगा, अदरवाइज नहीं होगा मेरे भाई। समझ रहे हो ना बात को? क्योंकि उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में बहुत सारे बच्चे जल्दी से सोच ले जाएंगे जिस तरीके से कहानियां सुना रहा हूं, और पेपर में ऐसे आएगा फिर लगेगा कि भैया बड़ी प्रॉब्लम हो रही है, है ना। आइए अगला देख लेते हैं।
ओके ओके भाई बताइए, अगला है, अगला है V two O five. V two O five के स्ट्रक्चर बनाए, बहुत ही आसान। ऑक्सीजन एक ऐसे दे दिया तो बीच में रख दिया मैंने, है ना। आपको क्या करना है, double bond oxygen, double bond, double bond oxygen, double bond, ठीक है जी, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। और इस तरीके से एक शब्द यूज किया जाता है इनके लिए कि भैया ये acidic as well as basic medium, acidic as well as, ऐसा ही एनसीईआरटी में लिखा मिलेगा, as well as basic medium में ये एग्जिस्ट करते हैं कुछ इस तरीके से, V O four three negative and V O four positive, ये इस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, क्वेश्चन बनने वाला तुम्हारे पेपर में अगली बार, क्योंकि यही इन्होंने कम पूछा है और अच्छे तरीके से एनसीईआरटी ने मेंशन किया। तो अगला आपका पेपर ये है, पूछा जाएगा कि V two O five acid as well as base में किस तरीके का पाया जाता है, उनके आयंस के बारे में बता दीजिए। तो वो है V O four three negative and V O four positive. Correct रट्टा है भैया, कुछ नहीं कर सकते, शुद्ध रूप से रट्टा है V O four three negative and V O four positive. वक्त ना देते हुए आप आगे बढ़ जाए। अगली सव, अगला सवाल, सी आर ओ थ्री और एस ओ थ्री का जो स्ट्रक्चर है वो सेम होता है। ये शायद आपने पढ़ा हो, नहीं पढ़ा तो मैं बता देता हूँ। यहाँ पे इतना जगह लेता हूँ आपको ये बात सिखाने के लिए। देखिए भैया, सब लोग भैया देखें यहाँ पे जो आपका एस ओ थ्री था, शायद आपने पढ़ा होगा कि ये ट्राइमर के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है और ये एस थ्री ओ नाइन का स्ट्रक्चर कभी-कभी आपसे पूछा जाता है। सिमिलरली क्रोमियम भी है, तो आप सी आर ओ थ्री का जिस तरीके से आप क्या करिए थ्राइस बना लीजिए, ये एग्जिस्ट करता है सी आर टू ओ नाइन के फॉर्म में, सी आर टू ओ नाइन के फॉर्म में। कैसे बनाना है स्ट्रक्चर बना दूं, कैसे बनाना स्ट्रक्चर बना दूं, इधर देखो, अदरवाइज नहीं करके आप आओगे पेपर में। मैं बहुत जिम्मेदारी से ये लाइन कह रहा हूं, प्रॉब्लम होगी आपको, आप सोचोगे कि ये क्या सवाल आ चुका है, ये यही नहीं आता मेरे को, टीचर ने मेरे को यही नहीं पढ़ाया, ठीक है। और ये इनऑर्गेनिक, इसमें हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है। क्रोमियम क्या करना है देखना, सी आर थ्री होगा यहाँ पे, C R three, C R three O nine, देखना तीन है, तीनों क्रोमियम को पहले एक एक ऑक्सीजन के बॉन्ड से जोड़िए, तीनों क्रोमियम को पहले एक एक ऑक्सीजन के बॉन्ड से जोड़िए। तीन ऑक्सीजन यूज हो गया, बचे कितने? अरे बोलो भाई बचे कितने? सर छह बचे। छह को तीन में डिवाइड करना है तो एक के हिस्से दो आएगा, तो double bond O double bond O, यहाँ पर भी डबल बॉन्ड ओ और अगले में भी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर भी क्या आएगा डबल बॉन्ड ओ, अगले में भी डबल बॉन्ड ओ। तो इस तरीके से बनाते हैं। और ये ऐसा स्ट्रक्चर सल्फर रख दो, यहाँ पे सल्फर सल्फर सल्फर, तो ये बन जाएगा एस ओ थ्री का ट्राइमर। ये पूछा गया है। क्वेश्चन पता है क्या पूछेगा? क्वेश्चन पूछेगा कि बताइए सी आर ओ थ्री के स्ट्रक्चर में कितने क्रोमियम ऑक्सीजन क्रोमियम बॉन्ड है। फिर कैसे बताओगे? तुम्हारे दिमाग में तो चलेगा कि यार एक ही सी आर ओ थ्री तो है, एक ही सी आर ओ थ्री में सी आर ओ क्या पूछा जाएगा? पूछा जाएगा कि इसमें बताइए Number of chromium oxygen chromium bond कितने होंगे? आप कहोगे जीरो, अरे नहीं भैया वो ट्राइमर के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, तो number of chromium oxygen bond यहां पे थ्री होंगे। ये नहीं आएगा आपको, आपसे पूछा जाएगा कि बताइए यहां पर कितने ऐसे क्रोमियम हैं जो कि sp3 हाइब्रिडाइज्ड हैं, तो आप कहेंगे कि तीन ऐसे क्रोमियम हैं जो कि sp3 हाइब्रिडाइज्ड हैं। कितने? तीन ऐसे क्रोमियम हैं जो sp3 हाइब्रिडाइज्ड हैं। ये क्रोमियम भी sp3 है, ये क्रोमियम भी sp3 है और ये क्रोमियम भी sp3 हाइब्रिडाइज्ड है। ऐसा सवाल आएंगे, जवाब कहां से दोगे? नहीं दे पाओगे। इसलिए ये सीखो बहुत जरूरी है। अगली चीज है प्रिपरेशन ऑफ केमेनोफोर। आइए मजेदार चीजें सिखाता हूं, अब बहुत ज्यादा वक्त नहीं लगना है, आधे घंटे की कहानी और बची है। क्या है भैया? Preparation of KMnO4। KMnO4 को बनाने का क्या तरीका है? देखिए भैया, इसको बनाएंगे preparation from H two O eight two negative. ये सुना है कभी? H two S two O eight, कितने लोगों ने ये सुना है? H two S two O eight, sir इसको मार्शल्स एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? इसको कहते हैं मार्शल्स एसिड, इसको कहते हैं मार्शल्स एसिड। बताइए इसको क्या कहते हैं? मार्शल्स एसिड है ना। इसको कहते हैं पराक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड। इसका नाम है पराक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड। क्या बोला मैंने? लिखो जल्दी, पराक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड। अगर ये पराक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड है तो बताइए ये आयन क्या बोला जाएगा? ये आयन क्या बोला जाएगा? अगर ये पराक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड है तो ये पराक्सो डाइसल्फ्यूरेट बोला, सल्फेट बोला जाएगा, पराक्सो डाइसल्फेट बोला जाएगा। क्या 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 बोला जाएगा? पराक्सो डाइसल्फेट बोला जाएगा। तुरंत लिखिए, नोट डाउन करिए, नोट डाउन करें, क्या बोलेंगे? बोलो भैया क्या बोलेंगे? पराक्सो डाई सल्फेट बोलेंगे। अच्छा जी, मामला सर समझ में कुछ आया है, चलिए आपके सामने और कुछ प्रस्तुत करता हूं। यहां पर क्या लिखा है? एम एन टू प्लस, जैसे मान लीजिए कि हमने ले लिया M N C L two, तो M N C L two के अंदर क्या प्रेजेंट होगा? एम एन प्लस टू। और हमने ले लिया मान लो कि आ, ये ले लिया K two S two O eight, potassium peroxo di sulphate, potassium di, potassium peroxo di sulphate लिख लीजिए, पोटेशियम इसका ये क्या है? पराक्सो डाई सल्फेट, ठीक। अब इसके साथ अगर आपने रिएक्शन करा दी तो होगा क्या? देखो सिंपल सी बात है, रिडक्शन का प्रोसेस है, रिडक्शन का प्रोसेस है। देखो होगा क्या, यहाँ पे सल्फर पे ऑक्सीडेशन स्टेट जाके निकाल लेना। बाकी सुनो, यहाँ पे देखो देखने में नहीं लग रहा कितना सिंपल है, एच टू ओ एट लिखने में लग रहा है कि ये होगा आधा कर दो इसका एस ओ फोर, देखो आधा करो क्या हो जाएगा एस ओ फोर, तो यहाँ पे क्या लिख दोगे two S O four two negative, two S O four two negative लिखना बड़ा आसान हो जाता है। क्या लिखना है? टू टाइम एस ओ फोर, है ना, तो ये होगा एस ओ फोर ट्वाइस। अब देखो बाकी क्या होगा, बाकी क्या होगा, यहां पे सल्फर क्या करेगा, अपने आप को सल्फर रिड्यूस करेगा। यहाँ पे चेक कर लेना क्योंकि अच्छा पर ऑक्साइड के हिसाब से ना दो परऑक्साइड लिंक होती है, तो वो परऑक्साइड लिंक एक्चुअली टूट जाती है, तो इसमें से नंबर ऑफ ऑक्सीजन एक तरीके से देखोगे तो घट जाता है, है ना। ओके, तो यहाँ पर आ जाते हैं फिलहाल। तो यहाँ पर एम एन टू प्लस कहाँ चला जाएगा, एम एन प्लस सेवन में। कहाँ चला जाएगा मेरे भाई, प्लस सेवन में। तो एम एन जो प्लस टू था वो तो ऑक्सीडाइज होकर के किस में चला गया, प्लस सेवन में।
जो एम एन प्लस टू था वो चला गया प्लस सेवन में, जो कि बना है M N, M N O four negative. अगर आपने यहाँ पे पोटेशियम लगा लिया है तो यहाँ पर के एम एन ओ फोर बन जाएगा। क्या बनेगा? के एम एन ओ फोर बन जाएगा। तो ये सिंपल सी बात ही खरी। अगली चीज देखते हैं, ये पढ़ लेना, लाइन लाइन पढ़ो, लाइन पढ़ो, मैं चाहता हूं पढ़ो, बहुत जरूरी है। लिखा है manganese two ion salt is oxidise by peroxodisulphate to permanganate ion. इसका नाम क्या है? परमैंगनेट। पेपर में ना ये लाइनें आती हैं, तुम्हारे दिमाग में चमकता नहीं है, तुम भले इसका जवाब जानते रहो, तो इसलिए कह रहा हूं मैग्नीज टू सॉल्ट ये है, ऑक्सीडाइज बाई किससे? परऑक्सोडाइसल्फेट। क्या बना दिया हमने? परमैंगनेट। ये देखो ना भाई, ये क्या बना दिया हमने? परमैंगनेट। सिंपल बात है। अगला सवाल देखना, MnO2 से कैसे बनाएंगे? पायरोलुसाइट। MnO2 क्या होता है? पायरोलुसाइट और होती है ना। अच्छा जी, Mn की ओर हमने क्या किया, ध्यान से सुनना, MnO2 को उठाया, KOH में डाल दिया और एसिड का वो ऑक्सीजन का प्रेजेंस रखा, फिर क्या बनेगा? इसको याद कराने का मेरा तरीका ये है कि भैया इस प्रोसेस में ऐसा होगा कि जो Mn प्लस फोर होता है, Mn प्लस फोर होता है वो धीरे धीरे ऑक्सीडाइज होगा। पहले प्लस फोर जाएगा किसमें? प्लस सिक्स में, प्लस फोर जाएगा प्लस सिक्स में, और प्लस सिक्स जाएगा किसमें? प्लस सेवन में, प्लस सिक्स जाएगा प्लस सेवन में। सिंपल बातों से याद हो जाती हैं चीजें। क्या बोलना है, पहले हमारे पास है एम एन प्लस फोर जो कि एम एन ओ टू के फॉर्म में है, M N plus four M N O two के फॉर्म में है, हमने उसको के ओ एच में डाला, ऑक्सीजन का प्रेजेंस रखा, वो कन्वर्ट हो गया प्लस सिक्स के अंदर। अब प्लस सिक्स के अंदर हमारा कौन सा आयन पाया जाता है, चलिए बताइए कौन सा आयन पाया जाता है? तो आप कहेंगे कि यार अगर उसको बेस में रखना है तो निश्चित रूप से M N O four two negative रहा होगा। इन्होंने साथ में बेस भी ले रखा है, तो O2 क्या कर रहा है? ऑक्सीडेशन कर रहा है MnO2 का। ये प्लस फोर से इसको प्लस सिक्स में लेकर के आ रहा है, ठीक है जी, समझ बात आ गई है। प्लस फोर को प्लस सिक्स में लेकर आ रहा है, तो यहां पर आपने ये लिख दिया। फिर देखिए हमने क्या किया, हमने अगला क्या किया, इसको हमने एसिड में डाल दिया। अब ये चीज आपको बताई जा चुकी है, चलिए बताइए, अब आपको बताया जा चुका था कि एसिडिक मीडियम में डालने के बाद ये आप क्या दे देते हैं, ये आपको दे देते हैं MnO4 negative plus MnO। बोलो देंगे कि नहीं देंगे? MnO4 negative plus O2, क्योंकि यहां पे क्या होगा, जो Mn है जो कि प्लस सिक्स में है, आप चाहो तो MnO2 याद मत करो अभी, कोई दिक्कत नहीं है, इतने से काम बन जाएगा, इतने से काम बन जाएगा, इतनी बात याद होनी बहुत जरूरी है। MnO2 बनेगा, बशर्ते देखो क्या है, प्लस सिक्स, मैंने क्या बोला था, प्लस फोर कन्वर्ट हो गया प्लस सिक्स में, प्लस सिक्स में एसिड डाल दिया तो बन जाएगा MnO4 नेगेटिव। आपको मैंने सिखाया था कि जब हम जब हम क्या करते हैं मेरे भाई, जब हम मैग्नेट आयन लें, जब हम मैग्नेट आयन लें और उसमें एसिड डाल देते हैं तो भैया ये क्या है, यहाँ पर प्लस सिक्स और प्लस सिक्स में H प्लस, एसिड मतलब H प्लस, एसिड मतलब H प्लस, तो H का प्लस और ये तो दोनों मिलकर क्या हो गए प्लस सेवन। कितना बड़ा है, कितना बढ़िया याद हुआ, प्लस सिक्स और इसका प्लस वन प्लस सेवन।
याद रहेगा? याद रहेगा कि नहीं रहेगा? यस सर। आगे देख लेते हैं कॉमर्शियली कैसे प्रिपेयर किया जाता है, वो भी एक बार देख लीजिए, एकदम सेम प्रोसेस है, कुछ अलग नहीं है। देखिए क्या लिखा है, ये पेपर में पूछा गया, अभी क्वेश्चन कराऊंगा, सारे लोग अभी क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। देखो एम एन ओ टू क्या है, मैंने क्या बताया था पहले प्लस फोर, फिर, फिर हमने क्या किया, फ्यूज्ड विद के ओ एच, ऊपर की तरफ fused with K O H, oxidised with air, चाहे आप ओ टू ले लीजिए तो ये लिखा है ऑक्सीडाइज्ड विद एयर, या तो आप के एन ओ थ्री ले लीजिए। के एन ओ थ्री क्या है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, वो आपको ऑक्सीजन दे सकता है। तो प्लस फोर को आप किस में कन्वर्ट कर दीजिए, प्लस सिक्स में। प्लस फोर को किस में कन्वर्ट कर दीजिए, प्लस सिक्स में। अरे यही तो सिखाया था, प्लस फोर प्लस सिक्स में। और जैसे ही वो प्लस सिक्स में पहुंचे तुरंत उसको क्या करिए, आप प्लस सेवन में कन्वर्ट कर दीजिए। तो प्लस सेवन में अब की बार हमने कैसा किया है कन्वर्ट, अब की बार हमने कॉमर्शियली कन्वर्ट किया इलेक्ट्रोलाइटिक ऑक्सीडेशन प्रोसेस को यूज करके, और यहां पर हो जाएगा M N O four negative. तो देखिए हमने क्या किया, प्लस फोर को प्लस सिक्स में, प्लस सिक्स को प्लस सेवन में कन्वर्ट कर दिया। तो इस तरीके से बनाया जाता है आपका पोटेशियम परमैंगनेट। क्या बनाया जाता है, पोटेशियम परमैंगनेट। देख लो भाई, इतनी बात समझ में आई, यहां तक की बात समझ में आई है क्या? ये बन जाएगा। तो आपको अभी समझ में आया कि कैसे बनाएंगे के एम एन ओ फोर, उसका क्या तरीका है। आगे बढ़ जाते हैं, ये क्वेश्चन करिए। चलिए चलिए देखते हैं क्या लिखा है। लिखा है when X O two, X O two is fused with alkaline metal, जैसे आप अभी आपको पढ़ाया गया के ओ एच है ना, मेटल हाइड्रोक्साइड, मेटल का hydroxide in presence of an oxidising agent, oxidising agent या आप ले लीजिए के एन ओ थ्री है ना, वही एज के एन ओ थ्री। तो बताइए क्या मिलता है, वो कह रहे हैं जो चीज मिलती है वो ग्रीन कलर का है। वो कैसा है, वो ग्रीन कलर का है। चलिए बताइए, जवाब बताइए सबके सब लोग। ऐसे सवाल आएंगे कैसे करोगे तुम पेपर में, ऐसे सवाल आएंगे तो कैसे करेंगे आप बताइए। अरे स्टडी दा जो भी हैं उन्होंने सवाल पूछा कि सर पिछले वाले में यहाँ पे एल्कलाइन क्यों है। मेरे भाई ये ऊपर वाला मेथड अलग था, ये कॉमर्शियल नहीं है, ये नॉर्मली लैब में बनाने का तरीका है, नीचे वाला कॉमर्शियल तरीका है, ये अलग मेथड है कि जिसमें इलेक्ट्रोलाइटिक ऑक्सीडेशन करना पड़ रहा है, ठीक है। ओके, अगला यहाँ पे देखिए ग्रीन कलर का क्या बनता है बताइए। ग्रीन कलर याद आ रहा है क्या कुछ? सर आपने पढ़ाया M N O four two negative, ध्यान देंगे, अगर नहीं आपको पढ़ाया गया तो आप जान लीजिए M N O four two negative जो होता है वो ग्रीन कलर का है। M N O four two negative green colour का है, लेकिन M N O four one negative purple colour का है। कैसा होता है? पर्पल कलर का होता है। ठीक है जी, इतनी बात समझ में आ गई। अब अगला क्या लिखा है, फॉर्म्ड विच डिसप्रपोर्शनेट। देखो भैया मैंने कहा था ना डिसप्रपोर्शनेट, M N O four two negative जैसे ही H plus डलता है वो डिसप्रपोर्शनेट होता है, वो क्या बनाता है, M N O four negative बनाता है और साथ साथ एम एन ओ टू बनाता है। सर यहाँ पे डिसप्रपोर्शनेशन कहाँ है? अरे अरे भाई, अरे बुद्धू बालक, यहाँ पे प्लस सिक्स प्रेजेंट है, यहां पे प्लस सिक्स प्रेजेंट है, प्लस सिक्स देखिए प्लस सेवन और प्लस फोर में कन्वर्ट हो रही है। एक ही चीज क्या हो रही है, ये जो प्लस सिक्स था वो ऑक्सीडाइज होकर प्लस सेवन बन गया और यही प्लस सिक्स रिड्यूस होकर के प्लस फोर बन गया। तो मैंने बताया था ना इसके साथ क्या बनता है, एम एन ओ टू बनता है। तो ये पेपर में आएगा और अगर आपको समझ आता है तभी आपसे जवाब बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। रट करके तुम नहीं कर पाओगे इस चीजों को, थोड़ी थोड़ी बुद्धि लगानी पड़ेगी आपको। यहां पर x क्या है, m, एम एन है, x क्या है, एम एन है। क्लियर है जी, अभी पढ़ाया गया था, एम एन है, तो M N O two plus this, ठीक। तो यहां पर ए जवाब सही, बहुत सही लोगों ने बताया है, वेरी वेरी गुड, अच्छी बात है। आगे बढ़ जाते हैं, ये सीखते हैं। हमारे पास है M N O four negative. अब आनंद आएगा मेरे भाई, थोड़ी देर की और बातें हैं, थोड़ा झेल लेते हैं। क्या लिखा है, M N O four negative. अगर हम M N O four negative को हीट करते हैं तो ध्यान दीजिएगा, आपको पढ़ाया जा चुका है, वैसे ही बुद्धि लगाना सीखिए। अभी क्या ना, ये प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो ये क्या करेगा, देखो सब कुछ दे देगा जिससे वो बना था। हमने इसको बनाने में जिन जिन लोगों को मिलाया था सब निकल के बाहर आ जाएंगे। क्या है वो, M N O four two negative, M N O two, और क्या मिलाया था, ऑक्सीजन। शुरुआत तो यहां से होती है, के ओ एच डाल के ये बनाते हैं, बाद में ये बनता है। तो हीट करते वक्त यही लोग वापस मिल जाते हैं। इसको बोलते हैं कॉम्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन। बोलते हैं क्या? नहीं, ये भी डिस्प्रपोर्शनेशन ही है ना। देख लो एक बार, एक बार देख लो, पर मैग्नेट से यहां पे मैग्नेट एम एन ओ टू और ओ टू मिल जाएगा, तो जिससे वो बना था उसी से वो बन गया। नहीं, डाइक्रोमेट, समझ बात आ गई? अरे इतनी बात समझ में आ गई। अरे डाइक्रोमेट यहां कैसे आएगा, कैसा आदमी है भाई। एक बात सुनो मेरे हीरो, वो जो रिएक्शन पढ़ी है उसमें कहीं क्रोमियम पढ़ाया गया आपको? अभी आगे क्रोमियम पढ़ाऊंगा, देखना कैसे डिफरेंशिएट करेगा दोनों फैक्टर, तब आप समझ जाओगे। ठीक है जी, अब तो दिक्कत नहीं है। ओके, अगला देख लीजिए, एसिड डालते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए M N O four negative में एसिड डालते हैं, मतलब कि H प्लस डालते हैं। तो भैया देख लो, बहुत ध्यान से सुन लो, ये आपने पहले भी पढ़ रखा है जब आपको टाइट्रेशन पढ़ाया जा रहा था एम एन प्लस टू में। अरे आपने पढ़ा था ना K M N O four, K M N O four आपने पढ़ा विद एच प्लस, आपने पढ़ा था कि ये जब रिड्यूस होता है तो वो आपको एम एन प्लस टू देता है। क्या देता है? एम एन प्लस टू। तो यहां पर क्या है, प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट जो कि कन्वर्ट हो जाता है प्लस टू के अंदर। अगली चीज क्या है, न्यूट्रल के केस में ये एम एन ओ टू बनाता है, जहां पर एम एन की खोपड़ी पे प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट आता है। यह भी याद भी करा दूंगा, डोंट वरी, याद करा दूंगा, है ना, कोई चिंता की बात नहीं है। अगर आप बेस डालेंगे तो क्या बनेगा, ये तो आपको बताया जा चुका है। बताइए, अगर परमैंगनेट है, आपने बेस डाला, बेस मतलब OH नेगेटिव, नेगेटिव डाला तो प्लस सेवन कहां चला जाएगा, प्लस सिक्स में, इसका मतलब वो बन जाएगा मैग्नेट आयन। तो ये वाली बात तो मैंने पहले से ही याद करा दी है। अच्छा अब सुनना, जब आप के एम एन ओ फोर में H प्लस लेते हो तो वो एक्चुअली पेपर आपको दिखेगा रिएक्शन में कन्वर्ट होते हुए इन एम एन टू प्लस।
in M N two plus. ठीक है जी, इतनी बात समझ में आ गई। अच्छा, अब एक चीज देखना, ध्यान से देखना, H प्लस का मतलब क्या होता है, वहां पे पीएच क्या होगा बताओ, बताओ। जहां पे H प्लस की कंसंट्रेशन ज्यादा, वहां की, वहां पे पीएच की वैल्यू क्या होती है, कम। सही है क्या? यस सर। अगर कंसंट्रेशन ऑफ H प्लस ज्यादा तो पीएच की वैल्यू कम, तो आप कहेंगे अगर कंसंट्रेशन ऑफ H प्लस ज्यादा तो वहां पर ऑक्सीडाइजिंग पावर ज्यादा। क्यों पता है? रीजन कोई बताएगा कि भैया K M N O four with H plus का ऑक्सीडाइजिंग पावर ज्यादा क्यों है? क्योंकि इस वाले केस में देखो क्या है, प्लस सेवन प्लस टू में कन्वर्ट हो रहा है, तो पांच इलेक्ट्रॉन का लेन देन हो रहा है। कितने का? पांच इलेक्ट्रॉन का लेन देन हो रहा है भैया, ध्यान से सुन लो, पांच इलेक्ट्रॉन का लेन देन हो रहा है। लेकिन अगर मैं न्यूट्रल की बात करूं तो न्यूट्रल में तो भैया सिर्फ तीन इलेक्ट्रॉन का लेन देन हो रहा है, सिर्फ तीन इलेक्ट्रॉन का लेन देन हो रहा है। देखो प्लस सेवन प्लस फोर में जा रहा है तो तीन इलेक्ट्रॉन का लेन देन है, लेकिन अगर मैं बेस में चला जाऊं तो प्लस सेवन प्लस सिक्स में जा रहा है तो एक इलेक्ट्रॉन का लेन देन है। तो जितने इलेक्ट्रॉन कोई, ध्यान से सुन लें, कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जितना अच्छे तरीके से इलेक्ट्रॉन रिसीव कर सकता है, जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिसीव कर सकता है, उतना अच्छा वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बोला जाएगा। ये बहुत पहले से आप पढ़ते आ रहे हैं, मेरी समझ से कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा कि ये भैया क्या है, बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, है ना। M N O four negative H plus के साथ विद H प्लस अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, न्यूट्रल में थोड़ा सा कम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बेस में सबसे घटिया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बेस में सबसे घटिया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो ऑक्सीडाइजिंग पावर कहां पे ज्यादा है? जहां पे कंसंट्रेशन ऑफ H प्लस ज्यादा है। अगर कंसंट्रेशन ऑफ OH नेगेटिव ज्यादा हुआ तो यहां पर इसका ऑक्सीडाइजिंग पावर घट जाएगा, क्योंकि प्लस सेवन सिर्फ प्लस सिक्स तक जाएगा, तो वो सिर्फ सामने से एक इलेक्ट्रॉन को रिसीव कर पाएगा। अगली लाइन पढ़ लीजिए, हाँ ये देख लीजिए सर, ये तो बड़ा आसान है, ये पढ़ाया जा चुका है हमें इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में। अरे यहां पे वैनेडियम पे निकालोगे प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट है, यहां क्रोमियम पे प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट है, यहां मैग्नीज में आप जाके देखोगे तो प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट है। जहां पे जितना ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट वो उतना ही इलेक्ट्रॉन रिसीव कर सकता है, और जो जितना इलेक्ट्रॉन रिसीव कर सकता है वो उतना ही अच्छा ऑक्सीडाइजिंग पावर का होता है। कितना मजेदार शानदार था, जिंदाबाद था। अगले में आ जाते हैं, ये क्वेश्चन आप खुद से करेंगे, एग्जैक्टली पीछे वाले का इधर कॉपी है क्वेश्चन में, है ना, आपको दिख जाएगा। देखिए पोटेशियम परमैंगनेट को हमने हीट किया था तो उसने क्या बनाया था, पोटेशियम मैग्नेट बनाया था। इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है? अरे मेरे भाई अभी बताया था, भूल गए क्या? के एम एन ओ फोर को जब हम हीट करते हैं तो मैंने बताया जिससे जिससे बनता है वो सब निकाल के आपको देगा। वो क्या है, के टू एम एन ओ फोर बन जाएगा, और क्या बन जाएगा, एम एन ओ टू बन जाएगा। साथ साथ ऑक्सीजन गैस भी निकालता है, साथ साथ ऑक्सीजन गैस भी निकालता है मेरे भाई। समझ आया क्या? यस सर, पढ़ ले जाएंगे अब, कोई दिक्कत नहीं है। ये पढ़ लीजिएगा पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक, और क्वेश्चन को खुद अटेम्प्ट करना। अगला देखते हैं M N O four negative with H plus. अब रिएक्शंस हैं, बहुत सिंपल बातें हैं। ये मैंने क्या बताया, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अगर ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, क्लियर, लेट मी क्लियर, क्या होगा ये?
ये अपने आप को हर बार एसिड वाला क्या करता है, प्लस टू में कन्वर्ट करता है। तो ये मैं प्रोडक्ट में नहीं लिखूंगा, सिंपली यहां पे बता दिया कि ये K M N O four with H plus का जो एम एन है वो अपने आप को प्लस टू में बनाएगा, और अगर प्लस सेवन प्लस टू में जाएगा तो दूसरे वाले को क्या करेगा, ऑक्सीडाइज, ऑक्सीडाइज करेगा। तो के आई में देखो, के आई में कैसे लिखते हो, K plus and I negative, K plus and I negative. अब बताइए आई नेगेटिव को आप ऑक्सीडाइज करेंगे तो क्या बनाएंगे, आयोडीन गैस बना देंगे। सिंपल है ना। अरे माइनस वन को आप जीरो में लेके चले गए, माइनस वन से जीरो जाना ऑक्सीडेशन, माइनस वन से जीरो जाना क्या होता है बोलो जल्दी, अरे तुरंत बोलो निपटा देता हूं। माइनस वन से जीरो जाना ऑक्सीडेशन, और यहां पर देखो आपका प्लस सेवन चला गया प्लस टू में, मतलब एम एन प्लस टू बनेगा। इसका मतलब आप चाहो तो जवाब के तौर पर यहां पर प्लस टू लिख दो, एम एन प्लस टू लिख दो, है ना। पूरी एनसीईआरटी याद हो जाएगी आज तुम्हें। ये क्या है भैया, एफ ई टू प्लस भैया ना ग्रीन कलर का होता है। तो देखो भैया हमें एक चीज पता होता है, एफ ई टू प्लस और एफ ई थ्री प्लस में एफ ई थ्री प्लस ज्यादा स्टेबल है, तो उसको जहां हम क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं, एफ ई प्लस थ्री बन जाए। क्यों स्टेबल है, क्योंकि यहाँ पे क्या आएगा आप, आपको पता होना चाहिए थ्री डी फाइव है ना, इसलिए ये इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। बोलो मामला ठीक है। हाँ, तो टू प्लस किसमें गया, थ्री प्लस, लेकिन एम एन जो कि प्लस सेवन में था वो खुद को क्या बना देगा, एम एन प्लस टू बना देगा, खुद का रिडक्शन करेगा। चलिए यहां पे बताइए ऑक्सैलिक एसिड, क्या आप जानते हैं ऑक्सैलिक एसिड क्या? क्या आप जानते हैं ऑक्सैलिक एसिड क्या है? This is oxalic acid. क्या है ये? ये है ऑक्सैलिक एसिड, ठीक है। ये क्या ऑक्सैलिक एसिड, यहां पर निकालिए कार्बन पर ऑक्सीडेशन स्टेट निकालिए। चलिए कार्बन पर oxidation state, very very good, किसी ने जवाब बता दिया है CO2 गैस बनेगा, बहुत सही, CO2 गैस बनेगा। कैसे पता चला? कह रहे ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट था, यहां पर कार्बन पे प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है, कार्बन पे अगर प्लस थ्री है तो उसको मौका मिल गया, वो प्लस फोर बना देगा, तो ऑक्सैलिक एसिड ऑक्सीडाइज होकर के CO2 गैस बना देगा। वेरी वेरी गुड, कोई और हो सकता है जवाब बताइए। एच टू एस में आप क्या बोलोगे भैया? यहां पे देखो ना, सल्फर पे टू नेगेटिव है, अगर सल्फर पे टू नेगेटिव है तो सल्फर को आप प्रेसिपिटेट डाउन करा सकते हो, सल्फर को आप क्या कर सकते हो, प्रेसिपिटेट डाउन करा सकते हो। टू नेगेटिव किसमें चला जाएगा, जीरो, मतलब ऑक्सीडेशन हो चुका है। अगला चीज देखें, ये कौन है, ये पेपर में कैसे आएगा पता है, लिखा रहेगा N A two C two O four, N A two C two O four, ये भी देखो ऑक्सैलिक एसिड की तरह ही तो है, अरे ऑक्सैलेट आयन ही तो है। अगर ऑक्सैलेट आयन है तो कार्बन पे प्लस थ्री है तो प्लस थ्री किसमें जाएगा, प्लस फोर, मतलब सी ओ टू गैस उड़ेगी, है ना जी। अगला देखिए एच टू एस ओ थ्री, आपको पता ये है कौन, बताओ, सल्फ्यूरस एसिड। और कभी भी अस एसिड आए, कभी भी आए, कभी भी अस एसिड आए और सामने अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो तो वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इनके अस एसिड को इक एसिड में कन्वर्ट कर देता है। ये हमेशा के लिए कुछ गलत नहीं है भाई। तो ये अगर ऑक्सीडाइज होगा तो ये क्या बन जाएगा, एच टू एस ओ फोर, क्या बन जाएगा, एच टू एस ओ फोर। मामला क्लियर है। अगला देखिए, अरे मजा आना चाहिए भाई। अगला देखो, यहां पे केवल मैंने H प्लस हटा दिया, मतलब पेपर में कैसे दिया जा सकता है, ऐसे दिया जा सकता है कि यहां पर Na2SO3 है। बोलो बोलो दिया जा सकता है, बोलो भैया दिया जा सकता है क्या? यस सर दिया जा सकता है। यहां पर सल्फर पे प्लस फोर है, प्लस फोर को प्लस सिक्स बनाया जा सकता है, तो आप लिखेंगे ये सल्फेट आयन होगा, ये सल्फेट आयन, ये सल्फाइट आयन, इसका नाम क्या है, सल्फाइट, ये सल्फाइट आयन है और ये सल्फेट आयन है। ये क्या है, ये सल्फेट आयन। मामला क्लियर है क्या? अब कर ले जाना यार। नाइट्राइट आयन, नाइट्राइट आयन में नाइट्रोजन पे आप निकालेंगे तो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो प्लस थ्री को क्या प्लस फाइव बना सकते हैं? यस सर बना सकते हैं, और वो बनेगा क्या, और वो बन जाएगा नाइट्रेट आयन। इतना आसान है, नाइट्राइट से सीधा नाइट्रेट, सल्फाइट से सल्फेट, सल्फ्यूरस से सल्फ्यूरिक, इतना आसान है मेरे। अरे मजेदार आनंद है। अगर तुम्हें ये आता है तो तुम्हें लगेगा कि एनसीईआरटी बहुत अच्छे तरीके से तुम्हें समझ आ रही है। जिन बच्चों ने छोड़ दिया ना उनको बड़ा घाटा महसूस होगा, देखना तो अच्छी बात है। जो टिका है जितना वही है, यही कहता है सृष्टि। बस है जी, ये पूरी कहानी है, उसको कभी और सुनाएंगे। हमारे पास क्या है, M N O four negative. इसको आप घोषित कर सकते हो कि भैया ये न्यूट्रल कंडीशन में है। अगर बेसिक है ना तो बहुत ही बेसिक है, मतलब कि स्लाइटली बेसिक लिख सकते हो, लिख लेना भैया, स्लाइटली क्या है, बेसिक है, बहुत ही कम बेसिसिटी है, या तो न्यूट्रल मान लीजिए, बहुत ही कम बेसिक या न्यूट्रल। बेसिक नहीं बोल रहा हूं, ना ना ना, मैं कह रहा हूं कि ये न्यूट्रल है, या तो बोला जाएगा बहुत कम बेसिसिटी है। इस कंडीशन में क्या करेंगे हम, बहुत मजेदार चीज पढ़ने जा रहे हो। आई नेगेटिव अगर न्यूट्रल के साथ क्या करेगा, रिएक्शन करेगा। ध्यान सुनना, प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट, यहां पर क्या है, प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट। बोलो भाई यहां पर क्या प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट होगा क्या, आई नेगेटिव, इसको आई नेगेटिव के साथ रिएक्शन कराने पर आई ओ थ्री नेगेटिव बन जाएगा और एम एन हमारा एम एन ओ टू बन जाएगा, एम एन हमारा एम एन ओ टू बन जाएगा। और ये देखना एच टू, ये कभी सुना है H two O three two negative, नहीं सुना? अरे मेरे भाई ऐसे देखो, आप देखो कि ये एच टू एस ओ फोर है, एच टू एस ओ फोर हम लिख रहे हैं एच टू, ध्यान से सुनना, हम एक ऑक्सीजन की जगह पे एक सल्फर लाना चाहते हैं, तो सल्फर एक बढ़ गया तो हो गया दो सल्फर, एक ऑक्सीजन घट गया तो ये हो गया ये। इसको कहते हैं, देखो ये है सल्फेट है ना, इसको क्या कहते हैं सल्फ्यूरिक एसिड, और ये क्या है थायोसल्फ्यूरिक एसिड। एक है सल्फ्यूरिक एसिड, दूसरा है थायोसल्फ्यूरिक एसिड। एक है सल्फ्यूरिक एसिड, नीचे वाला थायोसल्फ्यूरिक एसिड। जब आप ऑक्सीजन को रिप्लेस कर देते हैं सल्फर से तो वो बन जाता है थायोसल्फ्यूरिक एसिड, और जब बन जाता है थायोसल्फ्यूरिक एसिड, दोबारा सुनेंगे, जब बन जाता है थायोसल्फ्यूरिक एसिड तो यहां से दोनों H प्लस हटा दोगे तो बन जाएगा H two O three two negative. अगर बन गया H two O three two negative तो आप इसको कहेंगे थायोसल्फेट आयन। क्या कहेंगे? थायोसल्फेट आयन। जो जो पढ़ा रहा हूं सब सही है, है ना। इसी तरीके से याद करना है, समझना है, थायोसल्फेट आयन, ठीक है। अगर थायोसल्फेट आयन से रिएक्शन करें आपको पता चल चुका होगा क्या बनेगा, सल्फेट आयन। हमेशा कहां तक जाता है, सल्फेट आयन, और आपका जो न्यूट्रल वाला है वो आपको दोबारा यहां MnO2 देगा। ये सर MnO2 हर बार क्यों लिख रहे हो? अरे आपको बताया था मैंने कि न्यूट्रल कंडीशन में हमारा MnO4 negative, sorry अच्छा ये गलत है, ये गलत है ना, प्लस सेवन था, सॉरी मुझे लगा कि आप आंसर बता रहे हो। ओके, MnO4 negative किस में जाएगा, न्यूट्रल कंडीशन में, बताइए MnO2 neutral में MnO2 में जाएगा, देख लीजिए MnO2 MnO2। अरे बोल दो ना मामला क्लियर है क्या, बोल दो ना मामला क्लियर है क्या? यस सर। अच्छा अगला देखिए, ये जबरदस्त है, ये जवाब मैं चाहता हूं आप दो। अब ये कह रहा है कि ZnO हमारे पास एक कैटलिस्ट है, लेकिन ना मैंने लिया MnCl2 मान लो, या Mn2 plus कहीं से ले आए, और उसकी रिएक्शन हमने करा दी न्यूट्रल MnO4 negative के साथ। अब क्या होगा, ये भी Mn है, इसके अंदर भी Mn है, तो भैया बीच का कोई रास्ता निकालना पड़ेगा। यहाँ पे प्लस सेवन, यहाँ पे प्लस टू, बीच में कौन आएगा, प्लस फोर, तो ये बन जाएगा जवाब के तौर पर MnO। और दोनों MnO2, देखो ये वाला तो MnO2 बन गया ऑक्सीडाइज होकर के, और ये वाला रिड्यूस होकर के बन गया। दोबारा बताता हूं, ये जो टू प्लस था वो ऑक्सीडाइज हुआ फोर प्लस बन गया, और ये जो सेवन प्लस था वो रिड्यूस हुआ प्लस फोर बन गया। समझ आया? यस। तो यहां पर जवाब के तौर पे MnO2 मारिएगा। भैया बहुत इंपॉर्टेंट लाइन पढ़ाया मैंने, समझ आना चाहिए। अगला सवाल ये खुद करेंगे, आपके लिए छोड़ रहा हूं, पुराना सवाल है जो पीछे पढ़ा दिया गया वही सब छाप दिया गया, यहाँ पे जो पढ़ा दिया गया वही सब यहाँ पे छाप दिया गया मेरे भैया जी, ठीक है जी। हाँ यहाँ पर बस एक चीज नहीं है, MnO2 reacts with NaCl and concentrated H2SO4। तो मैं आपको बता दूं MnO2 एक बहुत ही शानदार ऑक्सीडाइजिंग खुद है, खुद एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, और जब ये रिएक्शन करता है इसके साथ NaCl plus H2SO4 के साथ, तो आप ऐसे समझो दोनों आपस में रिएक्शन करी, HCl बनाया, और जब HCl बना, जब HCl बना तो यहाँ पर है Cl नेगेटिव, Cl नेगेटिव, तो ये क्या करता है, MnO2 क्या करता है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, है ना, Mn पे प्लस फोर है, तो वो क्या करता है, Cl नेगेटिव से Cl2 गैस बना देता है। ये चीज़ आपको पढ़ाई जाती है ग्रुप नंबर 17 पढ़ाते वक्त, बट मैं चाहता था आप एक बार देख लीजिए, बाकी आप कर ले जाएंगे। आप अब आप जवाब बता सकते हैं। हालांकि अगर गलत किया ना मारूंगा बहुत, देख लो कर ले जाओगे, छोड़ रहा हूं तुम्हारे लिए, क्वेश्चन आपके लिए है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आपके लिए, देखो इन्होंने दिया ग्रीन है, ग्रीन से समझ आ गया कौन है, पर्पल है समझ में आया कौन है, समझ में आया कौन है मेरे भाई? अब अगर नहीं आया तो फिर कुछ नहीं कर सकते यार, फिर कुछ नहीं कर सकते मेरे भाई। इन्होंने क्या लिखा, ये रहा होगा MnO2, हमने क्या मिलाया, KOH प्लस O2। ये क्या बनेगा, ग्रीन कलर का क्या बनता है, MnO4 2 नेगेटिव। ये कैसा है, ग्रीन, ग्रीन कलर का ये बना। और जैसे ही ग्रीन कलर का ये बना, हमने क्या करा, उसमें एसिड डाल दिया। हमने क्या किया, उसमें एसिड डाल दिया। जब हमने उसमें एसिड डाला तो हमें पता चला वो दो चीज़ें बनाता है, एक तो बना देता है MnO2, दूसरा चीज़ क्या बनाता है मेरे भाई, वो बनाता है परमैंगनेट, MnO4 नेगेटिव। बन गया क्या? अरे कितना आसान था मेरे भाई ये तो, है? आप कह रहे हैं भैया देखो, अब देखो क्या कह रहे हैं ये, बताइए बताइए, यहाँ पे हमने क्या डाला है, हाँ यहाँ तक सही है, अरे यहाँ तक तो सही है, सी तक बता दिया मैंने, ए बी सी पता चल गया। ए कौन, ए कौन मेरे भाई, ए एम, बी कौन, ग्रीन दिखने वाला ये, सी कहाँ पे है, सी ए। अब आप खुद निकालेंगे, खुद में कुछ मेहनत करेंगे। आइए आगे, प्रिपरेशन ऑफ पोटेशियम डाइक्रोमेट। अब पोटेशियम डाइक्रोमेट बनाने के थोड़ा सा जवाब देख लेते हैं, फिर इसके बाद छोड़ते हैं। हाँ थोड़ा सा पार्ट और बचा है वो जो कि लैंथेनाइड से रिलेटेड है, ठीक है जी, देख लेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये तो बहुत ही आसान है। अच्छा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट भाई, यहाँ तो मैं सच बता रहा हूँ कि मैं ये दावा कर सकता हूँ इसके पहले आपने ये नहीं सुना, तरीके से आज पढ़ाऊँ ये चीज़ आज के पहले आपको कभी याद शायद ही रही हो कि क्रोमाइट ओर से कैसे बनाएंगे पोटेशियम डाइक्रोमेट। पोटेशियम डाइक्रोमेट का मतलब है K two C R two O seven. K two C R two O seven को बनाने का जो मेथड है वो एक शानदार मेथड सिखाऊंगा, मजा ही आ जाएगा तुम्हें। क्या बोला मैंने, K two C R two O seven बनाना किससे, क्रोमाइट ओर से। क्रोमाइट ओर क्या है, F E C R two O seven. क्या लिखा है, F E C R two O seven क्या है, क्रोमाइट ओर है। देखिए चलिए चलिए यहाँ पे देखिए हमने क्या किया, पहले मैं आपको बताता हूँ फिर याद बात करना बाद में करना है। देखो हमने क्या किया, हमने लिया क्रोमाइट ओर, उसमें हमने डाल दिया N A two C O three, फिर डाला ओ टू। अगर मान लो मेरे को ये कोई बता भी दे, मैं कहूँ प्रोडक्ट बताओ, कैसे बताओगे, रट्टा मार के नहीं करना क्या, सुनना ध्यान से, ध्यान सुनना। ये भी एक सॉल्ट है, ये भी एक सॉल्ट है, देखने का नजरिया बदलो। क्या लिखा है, एफ ई, एफ ई, ठीक है। एक ऑक्सीजन आप ले लो, काउंटर करो, एफ ई टू प्लस को काउंटर करोगे ऑक्सीजन से, डॉट। अगला क्या लिख सकते हो, सी आर टू ओ थ्री। देखो इसी को लिखने का नजरिया बदल रहा हूं, कहानी बदल जाएगी। F E O C R two O three लिख दिया इसी चीज को। अगला देखो, ये भी तो एक सॉल्ट है, सॉल्ट को लिखने का तरीका क्या है, पहले लिखो एन ए टू ओ, क्या लिखोगे, अगर Na2 लिखा तो टू Na प्लस हुआ, काउंटर करने के लिए ऑक्साइड आयन प्लस क्या लिखोगे, CO2, प्लस क्या लिखोगे, CO2। देख लो एक बार, देखने का नजरिया बदलो, काम बदल जाता है। जब आप तुरंत मिलेगा F E C R two O four में बोलोगे F E O and C R two O three, यहां पर N A two C O three में बोलोगे N A two O dot C O, C O two. क्या बोलोगे कि भैया देखो ये बेसिक ऑक्साइड है, ये बेसिक ऑक्साइड है, ये एम्फोटेरिक, तो बेसिक और एम्फोटेरिक आपस में मिलकर सॉल्ट बना सकते हैं, बनाते हैं। Na2O क्या है, बेसिक, CO2 क्या होता है, एसिडिक, तो ये मिलकर के सॉल्ट बनाते हैं। अभी हमारे पास ये दोनों लोग मौजूद थे, मैंने ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करवाई। अब अगर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन हुआ तो आपको एक बात पता है, कार्बन का प्लस फोर होता है और, अ, सोडियम का प्लस वन, तो ना तो प्लस फोर से ज़्यादा किया जा सकता, ना तो सोडियम का प्लस वन से ज़्यादा किया जा सकता, इसलिए ये ऑक्सीजन इन दोनों से रिएक्शन नहीं करेगा, किससे करेगा, इनसे करेगा। इतनी बात समझ आई? अरे बुद्धू बालकों, ये बात समझ आई कि नहीं आई? सर आ चुकी है। अभी हमने क्या किया, ऑक्सीजन से रिएक्शन करवाई। हमने क्या बोला, हमारे पास ऑक्सीजन था। हमने क्या बोला, हमारे पास ऑक्सीजन था। जब हमारे पास ऑक्सीजन था तो ये जो FeO है ये खुद को Fe2O3 में कन्वर्ट कर लेगा, और ये जो Cr2O3 जहां पे क्रोमियम पे प्लस थ्री है वो अपने आप को प्लस सिक्स मतलब CrO3 में कन्वर्ट कर लेगा। ये कहीं नहीं पढ़ाया जाता, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, बहुत सही तरीके से सीखना है, क्योंकि मैंने खुद इसको आईआईटी में सीखा था, मुझे खुद उससे पहले नहीं पता था। ठीक है जी, हम अपने, अ, गुरुजी जो हमारे एजे इलियास साहब हैं, हम उनको शुक्रिया अदा कर सकते हैं, उनकी पीपीटी में ये चीज़ मेंशन थी। ठीक है, हमने आईआईटी के अंदर ये चीज़ सीखी है, मैं चाहता हूँ आप ये चीज़ सीख लें, और अगर आप चाहें तो एजे इलियास आईआईटी दिल्ली डाल करके आप उनको क्या कर सकते हैं, ज्वाला ओपी भेज सकते हैं। ऐसा मत भेजना, बहुत इज्जतदार शख्सियत हैं वो, ठीक है जी, शख्स बोलना भी ठीक नहीं है उनके लिए, सोच लीजिए वो कैसे हैं। आगे मैंने क्या बोला, हमारे पास दो ऑक्साइड हैं, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन इनके साथ तो हो नहीं सकता क्योंकि इनकी कंडीशन फुलफिल हो जाएगी, ये अपने और ऑक्सीडेशन नंबर बदल ही नहीं सकते, तो ये बदल सकते हैं। तो आप बोलोगे देखो आयरन भैया क्या करता है, वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। आप बोलोगे कि प्लस टू से क्या हो गया, प्लस थ्री, यहाँ पे क्या प्लस थ्री से हो गया प्लस सिक्स, क्योंकि अपना ऑक्सीडेशन स्टेट ये बदल सकते हैं, इसलिए ये कार्यक्रम शो कर पाए। अब बस क्वेश्चन खत्म हो चुका है। भैया ये क्या था, ये जवाब तो नहीं लग रहा है। हाँ आइए दिखाते, आइए दिखाते भैया, जादू देखोगे, जादू यहां देखो, इधर आओ इधर, क्या लिखा है, Na2O, ये कैसा है, बेसिक, ये भाई साहब हैं बेसिक, और ये देखिए CrO3 आपको पढ़ाया जा चुका है, ये है एसिडिक। तो एसिड और बेस, ये कौन है बेस और ये कौन है एसिड, नोट करो इसको, ये है बेस, ये एसिड, रिएक्शन करके क्या बनाएंगे बताइए, क्या बनाएंगे भैया, एक तरफ से लिख देता हूं, बाद में देखूंगा। Na2O dot CrO3 ये बनाएंगे। ये कोई चीज तो हमने पढ़ी नहीं आज तक। ये बनाएंगे क्या, देखो, अरे ये कैसा भैया एसिडिक, ये कैसा बेसिक, तो एसिड और बेस आपस में मिलेंगे, एसिड और बेस आपस में मिलेंगे, अरे सॉल्ट का फॉर्मेशन होगा। अगर सॉल्ट का फॉर्मेशन हुआ और उसकी शकल F N A two O dot C R O three type की है, तो मैं दावे के साथ कहता हूं ये कुछ और नहीं N A two C R O four है। आप बात कर रहे हो भैया, ये बन गया, यस।
रट्टा नहीं मारना, भूल जाओगे, सोचना समझना और सीखना है। क्या बनेगा? N A two C R O four बनेगा। मामला समझ आया क्या सबको? क्या बोला मैंने? अरे ये बेसिक पार्ट इस एसिडिक पार्ट के साथ रिएक्शन करेगा। अब देखो ये सी ओ टू गैस है, अरे गैस को कोई रोक पाया है आज तक? गैस सर उड़ जाएगी, गैस क्या होगी? उड़ जाएगी, और बचा हुआ पार्ट F E two O three जाकर के एनसीईआरटी में मैच कराना, ये मिल जाएगा। और अब ये हमें सिखाया गया, सोचिए हमें हमारी आईआईटी में, वहां नहीं सीखता तो मेरे को ये समझ नहीं आता इनको कैसे पढ़ाते हैं, रट्टा मराना पड़ता है ना। और हमारे जो आप इनको मेल भी कर सकते हैं, मैंने शॉर्ट में लिख दिया ए जे इलियास, ठीक है, अनिल जे इलियास, ये हमारे गुरुदेव हैं और ये इन्होंने हमें पी ब्लॉक समझा दिया भाई क्लास में। क्या समझा दिया? पी ब्लॉक चैप्टर क्लास में समझा दिया है। तो समझ लीजिए कि डी ब्लॉक तो उसी के, मतलब हमें सिखाया कुछ पी में गया था, उसी को सीख करके मैंने डी में बुद्धि लगा दी है, तो आपके लिए आसान हो जाती है। आ जाइए, इसको समझ नहीं आ रहा मेरे भाई, इतना आसान समझाया है भाई। वीडियो में पीछे जाना, बाद में देख लेना। आगे देखते हैं। अगला देखो, हमारे पास N A two C R O four, ये गैस में उड़ गया, इसको हटा देते हैं, मिल जाता है N A two C R O four. अब जो N A two C R O four मिला, आपको बताया गया कि H प्लस में डालोगे, बताइए क्या बनेगा, बताइए क्या बनेगा। यहाँ पे मैं थोड़ा सा हिंट में बता दूं क्या? हाँ सर बता दीजिए। C R O four two negative, अगर आप इसको H प्लस में डालेंगे तो क्या होगा, डबल हो जाता है, एसिड में डालने से डबल हो जाएगा, ये बन जाएगा C R two O seven two negative. देख लीजिए क्या होगा। और एक बात और देखना, यहां पर जो क्रोमियम है, ये डाइक्रोमेट, ये क्रोमेट, ये डाइक्रोमेट, तो ये जो क्रोमियम है यहाँ पे प्लस सिक्स, यहाँ पे भी प्लस सिक्स, दोनों में प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट ही रहता है यहाँ पे, ठीक है, ओके। यहाँ पे आप क्या बोलोगे, यहाँ पे आप OH नेगेटिव डालोगे तो टूट जाएगा। बेस क्या करता है, यहाँ पे जो क्रोमियम ऑक्सीजन और क्रोमियम के बीच का बॉन्ड है उसको तोड़ देता है जाकर के, तो ये दो हिस्से में टूट जाता है, तो two C R O four two negative बन जाता है। तो ध्यान रखेंगे हमारा जो, देखना भैया ध्यान सुनना, जो हमारा आपका क्रोमेट आयन है, H प्लस डालते ही वो डाइक्रोमेट हो जाता है, और डाइक्रोमेट में जो क्रोमियम ऑक्सीजन के बीच में ऐसे बॉन्ड होता है वो टूट जाता है बेस की वजह से, OH नेगेटिव के अटैक की वजह से ऐसा होता है। अच्छा जी, तो क्या हो जाएगा बताइए, यहां पे क्या बन जाएगा, आप कहेंगे यहां पर बन जाएगा C R two O seven two negative, और C R two O seven two negative अगर रिएक्शन करेगा के सी एल के साथ तो ये बन जाएगा K two C R two O seven, ठीक है, K two C R two O seven. तो इस तरीके से पोटेशियम डाइक्रोमेट का देखो यहाँ पे फॉर्मेशन आपको देख, क्लियर है, एक बार देख लीजिएगा, पढ़ लेना। यहाँ पे क्या लिखा है, any chromate, any chromate with acid gives dichromate. ये क्या क्रोमेट, ये क्या डाइक्रोमेट, एसिड के साथ रिएक्शन करने पे ऐसा होता है। ये आप पढ़ सकते हो, ये बहुत आसान है भैया। हमने बताया ना H प्लस के साथ जाएगा तो ये बन जाएगा, और ये जाएगा तो ये बन जाएगा, ठीक है जी, यस, समझ में आ चुका है। अगला रिएक्शन बहुत आसान, यहां पर देखिए ये भी क्या है, क्रोमियम पे प्लस सिक्स है, ध्यान से सुनना, यहाँ पे बता ही देता हूँ। चलो, जो क्रोमियम पे प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट आपको नजर आता ना यहाँ पे और यहाँ पर, जब ये रिड्यूस होते हैं तो हमेशा क्रोमियम प्लस थ्री पर आकर के रुकते हैं। हमेशा वो कहाँ रुकते हैं? प्लस थ्री पर आके रुकते हैं। तो आप बोलेंगे कि K two C R two O seven में क्रोमियम पे प्लस सिक्स था, वो अपने आप को रिड्यूस करके क्रोमियम प्लस थ्री बना देगा। क्या बना देगा? क्रोमियम प्लस थ्री। और एच टू एस में सल्फर पे टू नेगेटिव चार्ज था तो सल्फाइड बन जाएगा यहाँ पे। क्लियर है? यस। सल यहाँ पे क्या है? एस एन टिन पे टू नेगेटिव टू प्लस, तो आपको पता है कि tin plus four is more stable due to inert pair effect. Inert pair effect की वजह से ये स्टेबल होता है, इसलिए टू प्लस इसमें चला जाएगा, और जब जो कि आपका क्रोमियम प्लस सिक्स था वो किसमें आ जाएगा? क्रोमियम प्लस थ्री में आ जाएगा। अगली चीज सुनना, आयरन का प्लस टू आपको पता होता है आयरन के प्लस थ्री में कन्वर्ट होता है क्योंकि यहाँ पर डी फाइव होता है, आसानी से हो जाता है, और क्रोमियम जो होगा अपने आप को रिड्यूस करके प्लस थ्री बना लेगा। अगली चीज, आई नेगेटिव किस में चली जाएगी? आई टू में, और साथ साथ कौन बन जाएगा? सी आर प्लस थ्री। मुझे नहीं लगता किसी को कोई समस्या है अगर आप, आपने इससे पीछे वाला, पीछे वाला पार्ट हमसे पढ़ा है तो। ठीक है, बोलो भाई, बोलो भाई, मामला क्लियर होना चाहिए। जिस बच्चे को समझना है वो निश्चित रूप से इस बात को, इस एफर्ट को अप्रिशिएट कर सकता है। ठीक है, आइए आगे बढ़ जाते हैं, कहानियां खत्म करते हैं, ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे। ये आपके पढ़ने के लिए वैसे हमने छोड़ा हुआ है, देख लो, बस एक बार बोल दूंगा कि आपके जो मैग्नीज है उसका जो फ्लोराइड है केवल प्लस फोर में होता है, है ना। मतलब कि आपसे अगर पूछा जाए क्या M N F five exist करता है, जवाब है नहीं। क्या M N F six exist करता है, जवाब है नहीं। ठीक है, एम एन सिर्फ एम एन एफ फोर में एग्जिस्ट करता है। और हाईएस्ट ऑक्साइड की बात करें तो प्लस सेवन में अभी बताया गया था, है ना। तो ऑक्साइड जो होता है वो प्लस सेवन में एग्जिस्ट करता है, लेकिन फ्लोराइड जो होता है प्लस फोर में एग्जिस्ट करता है। अब क्वेश्चन कभी-कभी बनता है कि आखिरकार ऐसा क्यों होता है कि ऑक्साइड जो होता है वो ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट तक चला जा रहा है, तो आप कहोगे वहाँ पर पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, इस वजह से ये ज़्यादा बॉन्ड बनाने पड़ते हैं ऑक्सीजन से, इस वजह से ऑक्सीडेशन नंबर भी बढ़ जाता है किसका, एम एन का। तो इसके लिए कहानी इसीलिए लिख दी गई है, ये जो मैंने बताया ना उसी लिए लिख दी गई कि the ability of oxygen to form multiple bonds to the metal explains its superiority. मतलब कि वो ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट वाला आराम से बना पाता है क्योंकि एक ऑक्सीजन दो बॉन्ड बनाने के चक्कर में है, लेकिन एक फ्लोरीन क्या है, एक ही बॉन्ड बनाता है। ठीक, तो इस वजह से थोड़ा सा लोअर डाउन रहता है with respect to this one. ठीक, अगली चीज़ ये भी है, आप एक बार देख लीजिए कृपया। हाँ, वैनेडियम का प्लस फाइव सिर्फ यहाँ पे देखने को मिलता है, मतलब अगर आप फ्लोरी फ्लोराइड्स की बात करो, इसका मतलब क्या है कि वैनेडियम सी एल थ्री नहीं मिलता, सी एल फाइव नहीं मिलता। दोबारा बता देता हूँ क्या बोला मैंने कि अगर वैनेडियम पाया जाएगा तो केवल एफ फाइव के फॉर्मेट में पाया जाएगा, वो कभी यहाँ पे सी एल नहीं बना सकता ना, सी एल आयोडीन ये सब लोग नहीं बना सकते कि आप ये बना दो आई फाइव, नहीं, ये एग्जिस्ट नहीं करते। क्लियर है, यही लिखा गया है। ठीक, लेकिन आ, एक चीज़ और भी है कि वैनेडियम जो है एफ टू के साथ भी एग्जिस्ट नहीं करता, लेकिन वैनेडियम के साथ दो क्लोरीन आराम से एग्जिस्ट कर सकते हैं। ओके, आगे बढ़ जाता हूँ, ये कहानी उतना इंपॉर्टेंट भी नहीं थी। अब आते हैं कॉपर जो कि इंपॉर्टेंट है।
ओके, क्या है भैया जी, देख लेते हैं। कितना बज गया भैया, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, कोशिश तो है कि चार घंटे के अंदर निपटाना है। देखते हैं, बीस इक्कीस मिनट ही है हमारे पास सिर्फ। क्या लिखा है, all copper two plus halides are known except that iodide, मतलब कि सी यू एफ टू एग्जिस्ट करता है, C U C L two exist करता है, लेकिन C U I two exist नहीं करता है। ये इसके कहने का मतलब है कि ऑल कॉपर सेकंड, यहाँ पे कहा है क्या copper second halides are known except iodide, है ना। अब एक चीज़ समझना, एक चीज़ यही समझना, ये कह रहे हैं कि देखो अगर आपने ले भी लिया ना सी यू आई टू, मान लीजिए हमने ले लिया, आयोडीन पे क्या है, दो आयोडीन, दोनों पर एक एक नेगेटिव चार्ज, तो यहाँ पर होगा कॉपर पे, कॉपर पे क्या होगा टू प्लस, और हमारे पास क्या है टू आयोडीन नेगेटिव। तो वो कह रहे हैं कि कुछ इस तरीके से होता है, ध्यान से सुनना इस लाइन को, होता कुछ इस तरीके से कि जो आपका सी यू आई टू है ना, जो इस आपका सी यू आई टू है वो कन्वर्ट कर लेता है अपने आप को कॉपर प्लस वन के अंदर, और जो आयोडीन है वो आई टू के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। दोबारा सुन लो भैया, नहीं समझ नहीं आएगा। हुआ क्या होगा पता है, कॉपर टू प्लस ने, कॉपर जो टू प्लस है उसने खुद को क्या किया, रिड्यूस। अगर वो खुद को रिड्यूस कर रहा है, कॉपर प्लस वन बना रहा है, तो किसी को ऑक्सीडाइज करेगा, तो किसको ऑक्सीडाइज किया उसने, इसको ऑक्सीडाइज किया, तो इसको ऑक्सीडाइज करके उसने क्या बना दिया, आई टू। तो आई नेगेटिव से आई टू बन जाता है। इसी वजह से ये स्टेबल नहीं है, ये एग्जिस्ट नहीं करता, क्योंकि जैसे ही वो एग्जिस्ट करने की कोशिश करते हैं तुरंत कॉपर टू प्लस अपने आप को टू प्लस छोड़ करके प्लस वन में आ जाता है, और जो यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलता है, मतलब जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन लगता है वो इलेक्ट्रॉन कहाँ से आता है, आई नेगेटिव से आता है, वो खा करके वो आई टू बना देता है। क्लियर है? इतनी बात समझ में आ गई है कि नहीं? इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं? अब देखो, अब जो कॉपर प्लस वन मौजूद होगा उसके साथ साथ सॉल्यूशन में कौन होगा, आई नेगेटिव। तो कैसे लिखा जाता है इसको, इसको देखो लिखने का तरीका, सी यू टू आई टू, यहां पर क्या है, कॉपर प्लस वन में है, यहां पर कॉपर प्लस वन में है और आयोडीन पर एक नेगेटिव चार्ज। ठीक, तो एक्चुअली क्या है कि जो आपका सी यू आई टू है ये स्टेबल नहीं है, ये तुरंत अपने आप को C U two I two plus I two में कन्वर्ट कर लेता है। देख लो एक बार, देख लो भैया एक बार, यहाँ पे टू टाइम ले लो, तो ये रिएक्शन होती है, तो इंटरनली रिएक्शन हो जाती है। सिंपल से जवाब पता है क्या है कि इंटरनली रिएक्शन हो जाती है, इस वजह से ये एग्जिस्ट करता है और आपको ये रिएक्शन खोपड़ी में रखनी है, ये रिएक्शन अपनी खोपड़ी में रखनी है मेरे भाई, कि कॉपर का आई टू तो एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो वो अपने आप में क्या करता है, प्लस टू जो होता है वो प्लस वन बना लेता है, प्लस वन फिर आयोडाइड के साथ मिलकर के ये बना लेता है, और जो हमारा आई नेगेटिव रहता है वो यहाँ पर ऑक्सीडाइज होकर के आई टू बन जाता है। तो ये पूरा प्रोसेस है। अब एक चीज आती है, ध्यान सुनना, अगर मैं पूछूं कि कॉपर टू प्लस पानी के अंदर ज़्यादा स्टेबल है या नहीं है, कॉपर टू प्लस और कॉपर प्लस वन, बताइए ज़्यादा स्टेबल किसको होना चाहिए? तो आप कहेंगे भैया इसका जवाब तो हाइड्रेशन एनर्जी से देना चाहिए। हाइड्रेशन एनर्जी कहाँ से आती है मेरे भाई, पढ़ा है किसी ने?
हाइड्रेशन एनर्जी क्या होती है? जितना ज़्यादा आपके कैटायन पे चार्ज होगा, जितना ज़्यादा आपके कैटायन पे चार्ज होगा वो वाटर के साथ उतना इंटरेक्ट करेगा। होता क्या है, देखो जब कॉपर टू प्लस रहेगा तो वाटर में जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का जो लोन पेयर है यहाँ पर इस प्लस टू के साथ ज़्यादा इंटरेक्शन होगा, मतलब बहुत सारे वाटर, बहुत सारे वाटर इस कॉपर प्लस टू के साथ इंटरेक्ट करना चाहेंगे। और इस इंटरेक्शन से, इस इंटरेक्शन में क्या देखने को मिलता है कि हमारा ये आयन है, कौन है? कॉपर एक आयन टू प्लस है, ये आयन इस डाइपोल के साथ इंटरेक्ट करता है, मतलब यहाँ पर आयन डाइपोल इंटरेक्शन है। आयन डाइपोल इंटरेक्शन है मतलब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक्चुअली है। अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तो इससे एनर्जी निकलती है, जो एनर्जी निकलती है उसी को हाइड्रेशन एनर्जी कहते हैं। अगर मैं करूं कि ये प्लस टू नहीं प्लस वन है, तब उतना ज़्यादा वाटर मॉलिक्यूल उसको आके नहीं घेरेगा। क्यों? क्योंकि अब इसके ऊपर चार्ज डेंसिटी कम हो जाएगी। तो आप बोलते हो कि यहाँ के केस में कॉपर टू प्लस के केस में जो, अ, हाइड्रेशन एनर्जी है वो ज़्यादा देखने को मिलती है with respect to copper plus one. लेकिन एक बात और ध्यान दें, ये पानी की कहानी है, अब मैं गैस की कहानी सुनाता हूँ। कॉपर प्लस टू गैसियस फेज, चलिए बताइए कॉपर प्लस वन, बहुत सारे लोगों को ये चीज़ नहीं आती, बहुत सारे लोगों को ये चीज़ नहीं आती कि कॉपर प्लस वन, बताइए कि ज़्यादा स्टेबल कौन है। है सिंपल सी बात, पढ़ चुके हो तुम, लेकिन आपको यही नहीं पता चलता कि ज़्यादा स्टेबल कौन है। ज़्यादा स्टेबल कौन है बताइए, गैसियस फेज में ज़्यादा स्टेबल कौन है। यहाँ कोई पानी वानी नहीं है कि हाइड्रेशन एनर्जी निकलती है। तो आप बोलेंगे कि यहाँ पर आप देखोगे तो बनेगा थ्री डी टेन, यहाँ पर तो होगा थ्री डी टेन और यहाँ पर करोगे थ्री डी नाइन, तो इसका मतलब ज़्यादा स्टेबल कौन, गैसियस फेज में ये ज़्यादा स्टेबल है, लेकिन एक्वस फेज में ये ज़्यादा स्टेबल है। समझ रहे हो बात को, अंतर समझ रहे हो, अंतर समझ में आ रहा है, खोपड़ी में उतर रही है लाइन? यस सर। अच्छा, अब इन दोनों को मिला के बातचीत करते हैं कि देखो हमारे पास कॉपर था, उसने पहला इलेक्ट्रॉन निकाला कॉपर प्लस वन बनाने के लिए, फिर उसने दूसरा इलेक्ट्रॉन निकाला कॉपर टू प्लस बनाने के लिए। क्या बनाने के लिए? कॉपर टू प्लस बनाने के लिए। ठीक है जी, ठीक है जी। तो बताइए, पूछा यह जाता है कि अगर मान लीजिए मेरे पास कॉपर है और उसको मैं दो बार क्या करना चाहता हूँ, दोनों इलेक्ट्रॉन निकालना चाहता हूँ, क्या आसानी से निकल जाएगा? तो आप कहोगे हाँ निकल सकता है। क्यों? क्योंकि देखना ध्यान से, ये भले ज़्यादा स्टेबल थे, ये भले ज़्यादा स्टेबल थे, लेकिन इनकी हाइड्रेशन एनर्जी ज़्यादा थी। अगर हाइड्रेशन एनर्जी इनकी खूब ज़्यादा हो जाए तो इसको आयनाइज करने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो तो मिल जाएगी, है ना? यस, तो यही हो, यही देखने को मिलता है, यही देखने को मिलता है। Stability of copper two plus aqueous rather than copper plus one is due to the much more negative, much more negative delta H hydration. Hydration energy इसमें बहुत ज्यादा निकलती है, इतनी ज्यादा निकलती है कि वो स्टेबल कॉपर प्लस वन को भी क्या कर सकती है, आयनाइज करके टू प्लस बनवा सकती है। इसलिए आप देखते हो, देखा than two plus which more than compensate for the second ionization. ये क्या है? Second ionization enthalpy of copper. Copper के सेकंड आयोनाइजेशन एंथैल्पी को क्या कर सकता है? कंपनसेट कर सकता है। कौन सी चीज? अरे कॉपर टू प्लस की हाइड्रेशन। जब उसे दिख रहा है कि यार प्रॉफिट है, मैं पानी अभी देखो गैस में करा रहे तो ये था, लेकिन अब मैं रिएक्शन किस में करा रहा हूं? पानी के अंदर। अगर मैं रिएक्शन पानी के अंदर करा रहा हूं, ये सारी कहानी मैं पानी के अंदर कराना चाहूंगा, वाटर मत लिख, वाटर नहीं लिखेंगे आप, यहां लिखेंगे, है ना, इन एक्वस। ये कहानी मैं कहां करा रहा हूं? एक्वस कंडीशन में करा रहा हूं। एक्वस कंडीशन में जब मैं कराऊंगा तो कॉपर टू प्लस जो होगा बहुत सारे वाटर मॉलिक्यूल के साथ लग करके बहुत ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। इसलिए कॉपर प्लस वन सोचेगा कोई बात नहीं, मैं भले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में स्टेबल हूं, लेकिन क्योंकि ये भाई साहब हमें क्या कर रहे हैं, ज्यादा एनर्जी दे रहे हैं due to hydration of copper two plus, इसलिए मैं भी इसी में शिफ्ट हो जाता हूं। तो ये शिफ्ट हो जाता है कॉपर टू प्लस में। ये है इसका रीजन। क्लियर है जी? इसको आप पढ़ लीजिएगा, इसको पहले पढ़ाया जाता है। हाँ देखिए अब क्या लिखा है कि लिखा है पोटेशियम आयोडाइड जब रिएक्शन करने आता है कॉपर टू प्लस के साथ, तो बताइए क्या बनेगा। आपको पता है ना आई नेगेटिव, अगर आई नेगेटिव बनाया तो बताइए क्या लिखें, अरे आई नेगेटिव है तो ये खुद को किस में ले जाएगा, प्लस वन में। जब जब सामने आयोडीन रहेगा तो ये प्लस वन में जाएगा और आई नेगेटिव आई टू में कन्वर्ट हो जाएगा। बोलो ठीक है क्या? बोलो मामला ठीक है क्या भाई? ऐसे लिखा जाएगा। और क्या होगा, और क्या होगा, इसको काउंटर करने कौन आएगा, तो आप कहोगे C U two I two I. क्यों? क्योंकि C you to I to में कॉपर क्या रहेगा, प्लस वन के पेज में रहेगा। क्लियर है जी? तो ये बनेगा और ये बनेगा। मामला क्लियर है मेरी समझ से, किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी समस्या नहीं होनी चाहिए। आगे आ जाते हैं। लैंथेनाइड्स वेरी वेरी आसान। यहाँ पर इनके क्या लिखने हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ये मैं एक्चुअली बहुत अच्छे से पढ़ा चुका हूँ, मैं रिवीजन करवाने के लिए लाया था, लेकिन ये पार्ट हो चुका। आप देखिए, name a member of the lanthanide series which is well known to have plus four. Plus four oxidation state रखना सबसे आसानी से किसके पास पॉसिबल है, तो सीरियम प्लस फोर के पास। सीरियम के पास सीरियम प्लस फोर बनाना बहुत ज्यादा आसान है। पता है क्यों? क्योंकि सीरियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन चिल्ला चिल्ला करके ये लाइन बोल रही है। बताता हूं कैसे। यहां पर आप लिखेंगे तो लिखेंगे सिक्स एस टू, फिर लिखेंगे फाइव डी वन, फिर लिखेंगे फोर एफ वन। देख लीजिए, चिल्ला चिल्ला के कह रहा है भाई कि मेरे को सेलेक्ट कर लो। क्या कह रहा है कि अगर तुम यहां से चार इलेक्ट्रॉन निकालोगे, क्या करोगे, फोर इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो कहां से निकलेगा, ये देखो पूरा का पूरा गायब, क्या बचा, जेनॉन। जेनॉन है क्या, इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन। इसका मतलब वो बनना एक तरीके से पसंद कर सकता है, वहां तक जाना पसंद कर सकता है, इसलिए सीरियम। आइए, वैसे तो जनरली सबका प्लस थ्री होता है, जनरली सबका प्लस थ्री होता है, है ना। आइए अगला देख लेते हैं। मेनी वेरी वेरी गुड। यहां पर ज्वाला लिखो भाई, बहुत बड़ी गलती करते हैं बच्चे, ये लाइन नहीं पढ़ते और पता नहीं आपके एनटीए को इतनी मोहब्बत क्यों है इस लाइन से। सुनना क्या लिखा है, many trivalent lanthanide ions are coloured. हमने पढ़ाया ना कलर्ड होते हैं, yes sir, both in the solid state and in aqueous solution. याद रखना एक्वस सॉल्यूशन पानी के अंदर भी और कहां पर सॉलिड स्टेट के अंदर, इन दोनों के अंदर भी वो कलर्ड रहते हैं। Colour of these ions may be attributed to presence of F electron. जो हमारे एफ ऑर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं उनकी वजह से ही ये कलर आते हैं जी। यस सर। अच्छा जी, अगली लाइन सुनना, अगली लाइन सुनना भैया, ये पढ़ो, neither L A three plus, L A three plus में पहले एल ए का लिख लो। क्या होता है ना, तुम्हें शक हो जाता है कि मुझे नहीं आ रहा है, कई बार इसी वजह से गलती कर देते हो आप, है ना, आपको आता रहता है लेकिन आप गलती कर बैठते हो। देखो क्या लिखा है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो थ्री प्लस करोगे तो यहां पर कोई इलेक्ट्रॉन नहीं, सिर्फ जेनॉन बचेगा और जेनॉन का पूरा पेट भरा पड़ा है। अगला nor L U three plus, L U three plus, तो एल यू कहां आता है सबसे लास्ट में, तो लिखोगे xenon six S two five D one four F fourteen. अरे लास्ट वाला है ना हमारे भाई, तो सीरियम के बाद सीरियम पहला तो वन, और इसको क्या लिखोगे फोर्टीन लिखोगे ना, यस सर। तो इसका मतलब अगर कहें कि प्लस थ्री है, प्लस थ्री का मतलब ये हटा दो, तो देखो फोर एफ पूरा भरा हुआ है। अगर फोर एफ पूरा भरा हुआ है कलर देगा क्या? अरे फोर एफ पूरा भरा हुआ कलर देगा क्या? कोई ट्रांजिशन हो, वंडिशन होगा क्या? नहीं होगा, कोई ट्रांजिशन पॉसिबल नहीं है। अगर ट्रांजिशन पॉसिबल नहीं है तो ये कोई कलर शो नहीं करेगा। देख लीजिए एल ए प्लस थ्री, इसका प्लस थ्री किया, ये हट गया, ये हट गया तो सिर्फ जेनॉन बचा। तो जेनॉन कैसा इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन, वहां पे कोई भी नहीं होता भाई, ये ट्रांजिशन वगैरह कुछ भी नहीं होगा, इसका मतलब कोई कलर नहीं। एल यू के केस में भी ये थ्री प्लस करते ही गायब, लेकिन एफ पूरा भरा पड़ा होगा तो कोई कलर शो नहीं करेगा। बोलो भाई समझ आया क्या? यस सर, मजा आया क्या? शायद। आइए अगला देखते हैं। Absorption bands are narrow probably because of the excitation within the F. और मैं बताता हूं होता क्या है, आ, जैसे डी ऑर्बिटल है तो डी ऑर्बिटल के केस में आपको एब्जॉर्प्शन बैंड का मतलब ऐसे समझो कलर से, है ना, जो इंटेंस कलर्स दिखाई देते हैं डी ऑर्बिटल में जब ट्रांजिशंस होते हैं तो वहां पे थोड़ा सा इंटेंस कलर होता है विद रिस्पेक्ट टू एफ वाले के। तो इसको कहने का इसका तरीका है कि एब्जॉर्प्शन बैंड जो होती है बहुत पतली होती है, मतलब वहां पे अच्छा कलर नहीं मिल रहा होता है। आप इसको इस तरीके समझिए, क्योंकि एब्जॉर्प्शन बैंड वगैरह आप, आपने वैसे पढ़ा होगा यार एटॉमिक स्ट्रक्चर चैप्टर में, है ना, वैसे ही ये पढ़ाया जाता है, आप आगे चल के पढ़ोगे स्पेक्ट्रोस्कोपी नाम का एक पूरा chemistry के अंदर पार्ट आता है, ठीक है। ये देखिए अगर कहीं पर एफ जीरो है या एफ फोर्टीन, यहां पे क्या बताया था थ्री प्लस के केस में एफ जीरो, और यहां पे क्या बताया था थ्री प्लस के केस में एफ फोर्टीन। तो वहां पर कोई भी कलर नहीं होगा, और कोई भी कलर नहीं होगा। और दूसरा ये क्या होंगे, पैरामैग्नेटिक, बाकी जगह पैरामैग्नेटिक होंगे। तो आप पैरामैग्नेटिज्म भी निकाल लेंगे। एनसीईआरटी की लाइनें मतलब ऐसा दिमाग में आ जाती हैं भैया धड़ाधड़, अगर आप ढंग से पढ़ते हो तो। सब पढ़ाया सब समझाया है नालायकों। यस, अगला देखिए मजेदार कॉन्सेप्ट, ये अगर पेपर में आ गया तो पक्का बता रहा हूं गलती करके आओगे। मैं हर बार ये लाइनें बोल रहा हूं, क्यों? क्योंकि मेरे को पता है आप गलतियां कर देते हो। लिखा है E U two plus is formed by losing the two electrons. E U कब आता है? गैडोलिनियम के जस्ट पहले है, गैडोलिनियम के जस्ट पहले होता है ये। तो अगर हम इसकी बात करें तो हम लिखेंगे जेनॉन, फिर क्या लिखेंगे बताइए, फिर लिखेंगे यहां पर six S two four F seven. Gadolinium के जस्ट पहले आता है ई यू। बोलो मामला ठीक है? यस सर। अब होगा क्या, वो ये दो इलेक्ट्रॉन निकाल करके आसानी से ई यू टू प्लस बनाना पसंद, वो फोर प्लस बनाना पसंद एकदम नहीं करता, टू प्लस बनाना पसंद करता है। इतनी बात समझ आई, इतनी खोपड़ी में गई क्या? यस सर। तो देखो क्या लिखा है, E U two plus is formed by losing the two S electrons and its F seven. ये क्या बचा देखो, F seven configuration accounts for the formation of this. और क्योंकि यहां पर, क्योंकि यहां पर आप देखोगे तो यहां पे आपको क्या मिलेगा, आपको फोर एफ सेवन मिलेगा, जो कि हाफ फील्ड है, जो कि कैसा है, हाफ फील्ड है। अगर ये हाफ फील्ड है तो ये स्टेबल है, तो वो बनना पसंद कर रहा है, तो वो बनना पसंद कर रहा है। लेकिन एक बात और बताता हूं आप, एक बात यहीं पे सीख लो, सबके लिए है सब, ब्रह्म ज्ञान लो भैया। ये ब्रह्म ज्ञान लो क्या है, ब्रह्म ज्ञान ये कहता है कि देखो भैया जितने भी लैंथन लैंथेनाइड्स होते हैं वो अपने आप को प्लस थ्री में कन्वर्ट कराना चाहते हैं। इसका मतलब ये प्रोसेस कोई कठिन काम नहीं है, आराम से होना पसंद करे। तो L E U two plus जो है आराम से प्लस थ्री में लेके जाएगा। इसमें दिमाग नहीं लगाना, इसको मानना है। क्यों? क्योंकि वो कह रहा है कि लैंथेनाइड का जो कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस थ्री है, तो ये आराम से जाया जा सकता है। अगर ये जाया जा सकता है तो एक बात बताओ, ये अगर जाया जा सकता है इसका मतलब ई यू टू प्लस जो है इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, अपने अंदर से निकालेगा, और जो कोई भी अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन निकालेगा वो किसी को दे रहा होगा। अगर वो किसी को इलेक्ट्रॉन देगा तो दूसरा रिड्यूस होगा, अगर दूसरा रिड्यूस होगा तो खुद को क्या कहेगा वो कि भैया देखो मैं रिड्यूसिंग एजेंट हूं, मैं रिड्यूसिंग एजेंट हूं, मुझसे बच के रहना। तो कहता है ई यू टू प्लस कि भैया मैं खुद एक अब रिड्यूसिंग एजेंट हूं, मैं एक रिड्यूसिंग एजेंट हूं। क्यों? क्योंकि मैं एक कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट आराम से पा सकता हूं, कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट आराम से पा सकता हूं।
समझ में आया? तो मैंने घोषित किया कि जो EU two plus है वो एक रिड्यूसिंग एजेंट है। अरे निकालने का तरीका सीख लो, बहुतों को नहीं आता ये, ठीक है जी, रट रट के पागल हो जाते हैं कि EU two plus is a strong reducing agent changing to common oxidation state. Two plus से थ्री प्लस जा सकते हैं, इस वजह से ही वो रिड्यूसिंग एजेंट कहलाते हैं। विश्वास मानो आपके साथ पढ़ने वाले 5000 लोगों को भी नहीं पता ये लाइन इस तरीके से। आइए अगला देखते हैं। The behaviour of samarium is very much like europium, have both plus two and plus three. ये कहना ये चाहते हैं कि जो समैरियम है ये भी plus two and plus three बनाता है, किसकी तरह? यूरोपियम की। बात मान लेते हैं, कह रहे हैं तो बात मान लेते हैं भैया, दोनों एग्जिस्ट करते हैं। अब देखिए वाई टू प्लस, इधर आइए, इधर आइए, Y B two plus which has F fourteen configuration, check कर लेना, चेक कर लेना, वाई बी कब आता है? लास्ट फोर्टीन के जस्ट पहले। फोर्टीन वाले में कौन था? ल्यूटेशियम। ल्यूटेशियम का जस्ट पहले कौन आएगा? वाई बी। लिख के बता दूं क्या? वाई बी का लिख के बता दूं क्या? भैया बता दिया करो हर चीज। ये हो गया जेनॉन, जेनॉन के बाद आप लिखोगे, यहां पे लिखोगे सिक्स एस टू और अगला लिख दोगे फोर एफ फोर्टीन। क्या लिख दोगे? फोर एफ फोर्टीन लिख दोगे मेरे भाई, वाई बी के लिए यही लिखना पड़ता है। अच्छा, अब वो कह रहे हैं टू प्लस है मेरे भाई, टू प्लस तक वो बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि इसके बाद देखो क्या आ जाता है, टू प्लस, टू प्लस के बाद जेनॉन, जेनॉन के बाद four F fourteen, four F क्या हो जाएगा? फोर्टीन, ठीक है। तो ये यहां पर आराम से बनना पसंद करते हैं, वो अपने आप को प्लस फोर नहीं लेना जाना चाहते। प्लस टू तक अगर वो, प्लस टू तक ध्यान रखो, अगर वो प्लस टू तक हाफ फील्ड हो गए, प्लस टू तक अगर वो हाफ फील्ड हो गए और प्लस टू बनाने तक अगर वो फुली फील्ड हो गए तो वो प्लस फोर बनाना पसंद नहीं करते। हाँ, कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री तक जा सकते हैं, कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री तक जा सकते हैं। इसका मतलब है कि वाईबी का जो प्लस टू है वो तो आराम से बन जाता है, फिर इसके बाद कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट YB plus three तक भी वो आराम से जा सकते हैं, क्योंकि कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट तक तो सब लोग जाएंगे, कॉमन है सब लोग जाएंगे मेरे भाई। अच्छा, अगर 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 वाई बी टू प्लस खुद को लेकर के प्लस थ्री में जा रहा है, इसका मतलब खुद को रिड्यूस कर रहा है, तो सामने वाले को क्या करेगा? गड़बड़ कर दिया क्या हमने? खुद को ऑक्सीडाइज, सॉरी खुद को ऑक्सीडाइज कर रहा है। अगर ये खुद को ऑक्सीडाइज कर रहा है तो दूसरे को रिड्यूस करेगा, इसका मतलब वाईबी भी एक रिड्यूसिंग एजेंट होगा। क्या बात करते हो भैया, कैसे मान ले हम? अरे यार यहां पे देखो ना, अरे पहले प्लस टू में बनना पसंद हुआ, प्लस टू में बहुत ज्यादा लोग नहीं आ पाते, ध्यान रखना, प्लस टू में बहुत ज्यादा लोग नहीं आ पाते, वही लोग आ पाते हैं जो प्लस टू में क्या बनाए, हाफ फील्ड या फुली फील्ड। अब सबको कॉमन स्टेट तक जाना है, सबका लिए एक एक समझो कॉमन रूम है प्लस थ्री, वहां सबको जाना ही जाना है, तो ये भी जाएंगी, तो खुद को ये ऑक्सीडाइज कराएंगे तो दूसरे को रिड्यूस, इसलिए ये रिडक्टेंट बोले जाएंगे या रिड्यूसिंग एजेंट बोले जाएंगे, रिडक्टेंट या रिड्यूसिंग एजेंट बोले जाएंगे। इसी तरीके से अगला देखो टीबी प्लस फोर, ये जाके चेक करना, टीबी को चेक करना, टीबी प्लस फोर जब निकालोगे ना तो टीबी प्लस फोर में आप देखोगे कि ये हो जाता है मेरे भैया half filled, plus four half filled, four ठीक है, टीबी प्लस फोर हाफ फील्ड, इसका मतलब प्लस फोर इसका एग्जिस्ट आराम से कर सकता है। एग्जिस्ट करने की बात है तो देखो आराम से कर सकता है। अब अब एक बात आपको भी पता है कि प्लस फोर तुम पहुंच भले गए, लेकिन बेटा तुम्हें वापस भी आना पड़ेगा। क्यों वापस क्यों आना पड़ेगा? क्योंकि हमें कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट बनाना पड़ता है। तो टीबी थ्री प्लस बनेगा, क्या बनेगा? टीबी थ्री प्लस वो खुद से बनाएगा, वो कह रहा है खुद से बनाएगा, क्यों? क्योंकि ये कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो ये कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट में खुद से आएगा। ध्यान से सुनना, अब की बार वो खुद को रिड्यूस कर रहा है तो सामने वाले को ऑक्सीडाइज करेगा, इसका मतलब वो ऑक्सीडेंट होगा, वो ऑक्सीडेंट होगा। समझ आया? वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करेगा। तो टीबी प्लस फोर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करेगा, लेकिन YB एंड EU जो होते हैं ये रिड्यूसिंग एजेंट का काम करते हैं। ये सबको समझ आए, ये इंपॉसिबल है। तुम्हें समझ आया तो बहुत बड़ी मुबारकबाद है। ठीक है जी, एक चीज ये पढ़ लेना ध्यान से, इत्मीनान, ठीक, आगे बढ़ जाते। ये खुद करो, छोड़ रहा हूँ मैं, इतना टाइम नहीं देना मुझे। जैसे इससे बता देता हूँ, समेरियम यहाँ का जवाब आएगा, क्यों? यहाँ पे पूछा सो कलर, तो यहाँ पे आएगा, आप चेक करना, यहाँ पे एफ सेवन आएगा, एफ सेवन, यहाँ पे एफ में जीरो इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे फोर्टीन इलेक्ट्रॉन, ठीक। तो सेवन और इनमें नहीं आ, कोई भी ट्रांजिशन आराम से पॉसिबल हो पाता, यहाँ पे क्या हो जाता, आराम से पॉसिबल हो पाता, इसलिए हो जाता है ये। फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ लैंथेनाइड बहुत ही आसान है। बेसिसिटी ऑफ लैंथेनाइड, आप जैसे जैसे क्या करते हो, साइज क्या करते हो, बढ़ाते हो, एक बार पीरियड डिक्रीजेस द बेसिसिटी डिक्रीजेस, बता देता हूँ। देखो L A O H size बनता है, अगर वो L U O H size तक जाता है, मतलब लैंथेनम से लेकर ल्यूटेशियम तक की बात चल रही है, तो आप क्या देखते हो, एल ए से एल यू तक जाने में आपको क्या लग रहा है, प्लस थ्री तक जाने में क्या हो रहा है, साइज क्या हो रहा है मेरे भाई, अरे लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन की वजह से साइज घट रही है, साइज क्या हो रही है, घट रही है, एकदम सही बात लिखी है। साइज अगर घटेगी तो होगा क्या, ध्यान से सुनना, साइज अगर घटेगी तो होगा क्या, मान लो ल्यूटेशियम प्लस थ्री है, बहुत छोटा हो गया, बहुत छोटा हो गया, सामने क्या था ओ एच नेगेटिव, सामने था ओ एच नेगेटिव, तो ये बहुत छोटा कैटायन इसको अपने इलेक्ट्रॉन इधर खींचेगा, अगर इनको इलेक्ट्रॉन इधर खींचेगा तो ज़्यादा पोलराइजेशन होगा, तो इसके अंदर कोवलेंट करेक्टर ज़्यादा आ जाएगा, इसके अंदर फजान रूल से कोवलेंट करेक्टर ज़्यादा हो जाएगा। अगर ये कोवलेंट करेक्टर ज़्यादा होगा तो ये पानी के अंदर डिजॉल्व आराम से नहीं होगा, क्योंकि आयनिक करेक्टर वाले लोग पानी के अंदर डिजॉल्व होते हैं, है ना। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे समझा देता हूँ, यहाँ पे समझा देता हूँ, देखो वो वाली बात वहाँ समझना, यहाँ पे देखो उल्टा पार्ट यहाँ लिखता हूँ, जो एल ए थ्री प्लस वो साइज में बड़ा है, साइज में बड़ा है, सामने से ओ एच नेगेटिव आया, वहां पे क्या हुआ, अच्छा क्या बोलोगे, यहाँ पर कोवलेंट नेचर कम होगा, क्यों, क्योंकि साइज बड़ी होगी किसकी, कैटायन की, तो यहाँ पर बोला जाएगा आयनिक करेक्टर ज़्यादा होगा, और अगर आयनिक करेक्टर ज़्यादा होगा तो ये आराम से, सच बताऊँ तो पानी में आराम से डिजॉल्व ही नहीं होता with respect to this one अगर देखा जाए। अरे सॉरी सॉरी एक मिनट, यहाँ पे क्या बोला गया, आयनिक करेक्टर ज़्यादा है, जितना ज़्यादा आयनिक करेक्टर है पानी के अंदर उतना आसानी से डिजॉल्व हुआ, क्यों, लाइक डिजॉल्व लाइक, पानी कैसा पोलर, और ये भैया साहब भी पोलर ही हैं, ये भैया भी पोलर हैं हमारे, ठीक है जी।
ओके, बेसिसिटी क्या हो जाएगी फिर, यहां से यहां चलने पे घट जाएगी। समझाया गया, समझ आता है तो अच्छी बात है, नहीं आता है तो मुबारकबाद, आप कुछ नहीं कर सकते। अगला क्या है, मिस मेटल। ये बहुत पूछा जा रहा है, पता नहीं इन लोगों को कुछ चीजें ना बहुत प्यार से, बहुत प्यार से उसको पूछते रहते हैं, हर दूसरे पेपर में इनको पूछना ही पूछना रहता है। इनकी स्पेलिंग थोड़ी अलग है, देख लो भैया, है ना। ये एक एलॉय का नाम है, ये एक एलॉय का नाम है जिसमें जो लैंथेनाइड है, एल एन लिख रहा हूँ, लैंथेनाइड 95% होती है करीब करीब, और करीब करीब 5% होती है आयरन। आयरन कितना होता है, करीब करीब 5%, बाकी चीज़ें भी होती हैं लेकिन करीब करीब ये रहता है, है ना। मिस मेटल में देख लेना पढ़ करके इसको। ये क्या होता है, लैंथेनाइड, ये एलॉय ऐसे बनाए जाते हैं जो कि पढ़ना यहाँ पे steels for the plate and pipes, plate and pipes के, अ, स्टील्स को बनाने के काम आता है, ऐसा एलॉय रहता है ये, ठीक है, पढ़ लेना इसके बाद। और ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा मिस मेटल जहां पे मैग्नीशियम है, ऐसा मिस मेटल जहां पे मैग्नीशियम है, वो बुलेट्स बनाने के, सेल बनाने के, और लाइटर फ्लिंट, लाइटर फ्लिंट होता है ना जिससे जलता है वो, अरे भाई कभी क्या पता यूज किया हो आपने भी, है ना, क्या नहीं तो देखा होगा। तो लाइटर फ्लिंट बनाने या बुलेट्स बनाने में यूज किया जाता है अगर इस आयरन की जगह पे मैग्नीशियम यूज कर दिया जाए तो। समझ गए क्या? यस, आई होप आपको आनंद आया होगा, भरोसा रख सकता हूं। इंपॉर्टेंट लाइन, ज्वाला ओपी लिखो भाई, ज्वाला ओपी लिखो। ये लाइन पहली बार शायद आप सुन रहे हो। ये क्या है, ज्वाला। देखो भैया क्या लिखा है, फॉस्फोरस नहीं है ये, पहली बार पढ़ोगे तो फॉस्फोरस नजर आएगा, ये फॉस्फोरस लिखा है। फॉस्फोरस का मतलब होता है ऐसे लोग जो ल्यूमिनेसेंस शो करते हैं, मतलब कि आपने उसके ऊपर लाइट डाली थोड़ी देर के लिए, लाइट हटा ली, बाद में ये चमकने लगे, तो उन कंपाउंड्स को फॉस्फोरस बोला जाता है। और ये करेक्टर कहाँ पाया जाता है, लैंथेनाइड के ऑक्साइड्स में। लिखा होगा कि some individual lanthanide oxides are used as phosphors, वो अपने आप से चमकते हैं। कौन से? कुछ ऑक्साइड्स ऑफ लैंथेनाइड्स। क्लियर है? अच्छा, तो बाकी पढ़ लीजिएगा। हाँ, एक चीज, लैंथेनाइड के कुछ मिक्स्ड ऑक्साइड होते हैं जो कि पेट्रोलियम में क्रैकिंग के काम आते हैं, मतलब बहुत बड़े-बड़े हाइड्रोकार्बन्स निकलते हैं, बहुत बड़ी-बड़ी चेन वाले, उसको तोड़ने का काम कौन करता है, कुछ लैंथेनाइड ऑक्साइड्स करते हैं। अब ये आपके पढ़ने के लिए दिया गया है, एक बार आप देखेंगे तो मजा आएगा। हाँ, एक बात मैं समझा देता हूँ, ये सेकंड लाइन आप शायद फंसेंगे इसमें। लिखा है in presence of H C L permanganate. Permanganate क्या होता है भैया? पर मैग्नेट पोटेशियम, लेकिन उन्होंने पोटेशियम नहीं लिखा था, मैंने एक्स्ट्रा पोटेशियम लिख दिया तो ये हटाना पड़ेगा। यहाँ पे लिखा है पर मैग्नेट आयन लिखा, अगर आपने एच सी एल डाला तो कह रहा है टाइट्रेशन अच्छा चलेगा। वैसे आपको ये पता है सेल्फ टाइट्रेशन, सेल्फ टाइट्रेशन होता है, करता है ये सेल्फ इंडिकेटर।
ये खुद एक सेल्फ इंडिकेटर का काम करता है। क्यों? क्योंकि जो KMnO4 है वो खुद पर्पल कलर का होता है, और जब, जब आपके टाइट्रेशन के दौरान ये एम एन प्लस टू बना लेता है तो अपना कलर ये खो देता है। इसका मतलब जब रिएक्शन होगी तो अपने आप पता चल जाएगा कि हमारे प्लस सेवन को क्या किया गया है, प्लस टू बना दिया गया है। तो इसलिए इसको क्या कहते हैं, सेल्फ इंडिकेटर भी कहते हैं। इसलिए इसको सेल्फ इंडिकेटर कहते हैं क्योंकि रिएक्शन के दौरान ये बता सकता है कि आपकी रिएक्शन खत्म हो चुकी है या कंप्लीट की जा चुकी है। अगर मजा आया हो तो बताइएगा, ज्वाला ओपी कॉन्सेप्ट लिखेगा। यहां पर क्या होगा, HCl में क्या Cl नेगेटिव, तो यहां से Cl2 गैस बाहर आ जाती है। तो भैया HCl अगर प्रेजेंट है तो आपका जो KMnO4 है या MnO4 नेगेटिव है वो एक अच्छा टाइट्रेटिंग एजेंट नहीं रहा, क्योंकि वो खुद रिएक्शन में दूसरे रिएक्शन में इन्वॉल्व हो जाएगा। समझ रहे हो ना भाई? यस। तो ये मिस दे पढ़ लेना भैया, ये वही वाला क्वेश्चन पूछ लिया गया है। लेंथ एक्टिनाइड्स ये यार बता दिया मैंने। सी पहले ये देखो तुम्हें आता है सीने पर नदियां वाली। नीचे क्या है, थॉर के पापा ने यूं बोला नेपाल में पुराने आम कम बिकेंगे, कैफे में जाना ऐसे फरमाना मैडम नूडल्स लाओ रे। ये सब के सब कैसे हैं, ये सब के सब भैया सिल्वरी वाइट मेटल्स होते हैं। और आपको पता है कि जितने भी एक्टिनाइड्स हैं वो सारे के सारे रेडियो एक्टिव हैं, और पूरे लैंथेनाइड में सिर्फ प्रेम ही ऐसा है जो कि रेडियो एक्टिव। पुरानी बातें हैं, मैंने दोहरा दी हैं। एक्टिनाइड्स का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको लिख के दिया जा रहा है, या आप एक बार घर पे इत्मीनान से देखेंगे, है ना। जिसका इंपॉर्टेंट है मैं उसको मार्क कर देता हूं। सबसे इंपॉर्टेंट तो इसमें यूरोपियन, इसका यूरेनियम का है, यूरेनियम एनपी और लास्ट वाला, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है, ठीक है जी। तो इनकी शकल सूरतें एक बार देख लेना। खत्म हो चुका है, खत्म हो चुका है मेरे भाई। जैसे आप ये कहते हो कि यार लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन होता है, उसी तरीके से एक्टिनाइड का भी कॉन्ट्रैक्शन होता है। सेम तरीके से एक्टिनाइड का कॉन्ट्रैक्शन देख लीजिए, देख लो भैया, एसी क्या है, धीरे धीरे रेडियस क्या कर रहा है, घटा रहा है एल आर, एल आर की तरफ जब जा रहे हैं। और एक बात और बताऊं, जो एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन है ना, जो आपका एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन है, एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन है, वो थोड़ा, बल्कि इसको लिखा हुआ है, मैंने लिखा हुआ है, यहाँ पे देख लेना, ये लाइन पढ़ो, लाइन पढ़ो, यहां समझ में आएगा। Why radii contraction is more for actinides than lanthanides. मतलब होता क्या है कि देखो लैंथेनाइड में फोर एफ के अंदर इलेक्ट्रॉन्स जाती हैं, लेकिन एक्टिनाइड्स के अंदर फाइव एफ के अंदर इलेक्ट्रॉन्स जाते हैं, क्योंकि उसी के नीचे होते हैं ना, अगले वाले पीरियड में होते हैं, तो एक्टिनाइड्स के अंदर जाते हैं। अब सोच के देखो, मैं आपसे पूछता हूं, सील्डिंग पावर किसकी अच्छी होगी? वैसे तो दोनों की घटिया है, लेकिन सील्डिंग पावर किसकी ज्यादा होगी, कौन ज्यादा रोक पाएगा? जो साइज में छोटा होगा, साइज में छोटा होगा, न्यूक्लियस के करीब होगा, तो उसकी पावर ज्यादा होगी। लेकिन फाइव एफ की पावर तो बहुत ही घटिया है, वो न्यूक्लियस से बहुत दूर है, वो कभी भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को रोक ही नहीं सकता। जब रोक नहीं सकता तो न्यूक्लियस वहां पे फोर एफ, फाइव एफ के केस में बहुत पावरफुल है, एक्टिनाइड्स के केस में न्यूक्लियस बहुत पावरफुल है, तो बाहर के इलेक्ट्रॉन को अंदर खींचना उसके लिए आसान हो जाएगा। समझ गए ना? यस सर। ये लाइन भी पढ़ लीजिएगा, आनंद लीजिए। अगला है, हाँ ये पेपर में आता है। अगले हमें दे दीजिए केवल और केवल दो मिनट। देखिए भैया, यहाँ पे आपको खोपड़ी में क्या उतारना है वो मैं याद कराना चाहता हूँ। यहाँ पे देखो, हमेशा इसको ऐसे याद रखेंगे कि देखो शुरुआत थी एसी से, तो थ्री फोर फोर फाइव सिक्स और सेवन, हाईएस्ट आपको इनका पता होना चाहिए, पहले तो ये पता हो, बाकी पी यू का आपको ये पता, देख लो सेवन होता है, ये बात पता हो, इतना आना चाहिए। क्या आना चाहिए, ज्यादा नहीं आना चाहिए। एसी का थ्री हमेशा एक्टिनियम प्लस थ्री में रहना पसंद करता है, थोरियम हम आपको प्लस फोर में मिलेगा, तो ये दोनों बात दिमाग में रखना। एसी प्लस फोर में रहना पसंद करता है, थोरियम प्लस फोर में रहना पसंद करता है। बाकी की देख लो, बाकी लोग क्या है, वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट देख लो, बाकी लोग शो कर पा रहे हैं। लेकिन हाईएस्ट कहां देखने को मिलता है, एनपी और एलयू में। तो ये पेपर में अक्सर पूछा जा रहा है, पता नहीं इतनी मोहब्बत है उनको कि क्या ही बताया जाए। एलयू का सेवन, एनपी का सेवन, यूरेनियम का प्लस सिक्स, यूरेनियम का प्लस सिक्स, तीन चीजें आनी चाहिए मेनली, यूरेनियम का प्लस सिक्स, एनपी का प्लस सेवन, पीयू का प्लस सेवन, ठीक, और शुरू के जो दोनों हैं थ्री फोर, है ना, ये आना चाहिए, ठीक। आइए देखते हैं, आइए देखते हैं मेरे भाई, इतना समझ में। अच्छा एक बात बताओ, कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट आपको क्या नजर आ रहा है? दिख रहा है ना, सब में प्लस थ्री है। कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट, सबसे बड़ी बात यही है कि भैया दोनों में, किसमें, लैंथेनाइड एंड एक्टिनाइड, दोनों में प्लस थ्री ही कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट होता है। कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री होता है। आपसे ये पूछा जाएगा कि बताओ कौन सा ऐसा है जहां पे नहीं पाया जाता, क्या जहां पे नहीं पाया जाता प्लस थ्री, तो बताना थोरियम, तो बताना थोरियम, ठीक है जी। कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी को तो नहीं है? Okay. The highest possible oxidation state, क्यों मजाक करें, यूरोपियम, ये यूरेनियम का सिक्स है ना, प्लूटोनियम का प्लस सेवन अभी बताया, प्लस सिक्स प्लस सेवन अभी याद कराया, ये पेपर में आएगा भाई, मैं पहले बता रहा हूँ, ये भी वही चीज लिखा गया है, ठीक है जी। देखिए यहाँ पर होता है समाप्त, मिलते हैं हम आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आबाद रहिए, जिंदाबाद रहिए। कोई सवाल, कोई प्रश्न, कोई इच्छा है तो जरूर प्रकट करिए, मैं वक्त दे सकता हूँ आपको यहाँ पे। चलिए आप सभी लोग अच्छे तरीके से तैयारी करिए, तेरह सौ लोग के आसपास आप लाइव हैं, अच्छी बात है, मुबारकबाद। यहाँ तक जो लोग पहुँचे होंगे निश्चित रूप से उनका d and f block समझ आया होगा। मैं ये नहीं कहता रटवाया है मैंने, ये बहुत ही कॉन्सेप्चुअल अप्रोच देता हूँ मैं। मेरी कोशिश होती है इनऑर्गेनिक को आप फील कर पाएँ, रटें कम, सीखें ज़्यादा, ठीक है। और उसी तरीके से आप अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे कमांड बना सकते हैं। बताइएगा भाई, मामला समझ आया क्या? Okay, love you all, love you all. आप मोटिवेशन की कोई खास ज़रूरत अब नहीं है, क्योंकि आपको ना खुद ही अब मुझे लगता है आपके अंदर ज्वाला जग चुकी है ना, चुन चुन कर चिंगारियों को ज्वाला हमने बना लिया, ठीक है जी। अपने आप में मोटिवेशन है कि अब हमें डर लग रहा होता है तो अपने आप जो एग्ज़ाम फियर है ना, एक्चुअली मैं ऐसा मानता हूँ जो एग्ज़ाम फियर है ना बहुत पॉजिटिव चीज़ है।
अगर वो ना हो तो आप सोच के देखो कि इतने कम टाइम में जो आज आप सीखते हो, क्या दो साल पहले सीख पाते थे? नहीं सीखते थे। आज आप ज़्यादा सीख पाते हो, आप आप ज़्यादा कंसंट्रेट कर पाते हो। अब तुम्हारे दिमाग में ख्याली पुलाव कम पकते हैं, है ना, उसका ख्याल कम आता है, पहले बहुत आता था जादू। और जिस नालायक को आज भी आ रहा होगा ना, उसका तो भाई कुछ नहीं कर सकते, उसका तो हम सुधार भी नहीं सकते, क्योंकि हम उनकी निजी ज़िंदगी को जानते नहीं, हम उसको समझा भी नहीं पाएंगे उस तरीके से। तो सिर्फ एक लाइन बोली जा सकती है कि भैया आपको क्या करना है, जितनी चिंगारियां थीं उसको इकट्ठा करिए, अपने अंदर ज्वाला जलाइए, है ना, लगातार अपने आप को बैठ करके पढ़ने को मजबूर करिए। कि कोई खेल खिलौना नहीं, पढ़ने में किसी को आनंद नहीं आता, सबको करना पड़ता है, करते करते प्रोसेस में मज़ा आता है। चलिए जी, bye bye, take care, love you all, bye bye.